जुड़ रहे हैं पुराने साथी।
एक बार मेरे को ये पूछना था कि संविधान कैसे में क्यों खतरे में है, इसका कारण क्या है?
जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
जी
Yes sir.
Ravi Ambedkar ji, संविधान खतरे में कैसे है, ये तो थोड़ा सा छोटा सा और उल्टा क्वेश्चन है। पहले मैं इसका जवाब दे दूं क्योंकि आपका सवाल बनना अधूरा रह जाएगा। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, जब हम प्रियम्बल रोज पढ़ते हैं, आज पढ़ा नहीं गया, उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता कि नहीं पढ़ा गया, हमको समझ आना चाहिए। तो प्रियम्बल कहता है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलना चाहिए WE the people, यानी हम भारत के लोग को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। तो आप ये देखें कि भारत के लोगों को क्या सामाजिक न्याय मिल रहा है, समाज में न्याय सबको बराबर हो रहा है। फिर आप देखें क्या आर्थिक आधार पे क्या सारे लोग बराबर हैं, बहुत ज्यादा गरीबी अमीरी तो नहीं है। फिर आप देखें कि राजनीतिक स्तर पर क्या सबको राजनीतिक मौके बराबर मिल रहे हैं। आप देखें कि क्या कोई आदमी अगर गरीब है और वो चुनाव लड़ना चाहता है तो क्या लड़ पा रहा है, या कोई आदमी सक्षम है लड़ना चाहता है तो क्या लड़ सकता है। ये उसकी पहली लाइन है। दूसरी लाइन है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, यानी कि आपके पास में स्वतंत्रता होनी चाहिए। जब आप कहीं कोई विचार दें, चाहे टीवी पे, चाहे अखबार में, चाहे कहीं बोलकर या कहीं खुलेआम बोलें, आप दहाड़ दहाड़ के बोलें, अभिव्यक्त करें अपने आप को, जो आपके अंदर है वो कहें, कुछ भी है, चाहे वो चाहे वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में है, चाहे वो किसी व्यक्ति के अगेंस्ट में है या नहीं है, अगर उसकी पर्सनल कोई हर्ट नहीं हो रहा है तो। विश्वास, जो आपका विश्वास है उसको कोई हिला तो नहीं रहा है। जो विश्वास आप करते हैं, कोई जबरदस्ती तो नहीं कह रहा है आपसे कि आपका ये विश्वास ये ठीक नहीं है, आप मेरा विश्वास मानो, मेरी बात मानो। जो धर्म है या पंथ जिसको बोला जाता है, वो आप दिन में दस बार बदलने के लिए फ्री हैं। यानी कि आप दो बज के दो बजे दिन के एक धर्म में जा सकते हैं, फिर दो बज के दस मिनट में दूसरा धर्म अपना सकते हैं, दो बज के बीस मिनट पे तीसरा धर्म अपना सकते हैं, दो बज के चालीस मिनट पे चौथा, और दो बज के पचास मिनट पे पांचवा, और फिर दो तीन बजे छठा, और फिर दोबारा से वही रिपीट कर सकते हैं। यानी एक दिन में आप दसियों बार धर्म बदल सकते हैं। ये उसमें स्वतंत्रता है। और उपासना की, आप कोई भी उपास्य आपका कोई भी हो सकता है, कोई भी आपका आराध्य हो सकता है, उसकी उपासना कर सकते हैं। क्या इसकी स्वतंत्रता पूरे भारत में सब WE the people को है? इसके बारे में आप देखें कि उसका जवाब हाँ में आता है या ना में आता है।
फिर आता है कि जो प्रतिष्ठा है व्यक्ति की और जो अवसर है, यानी जो मौका है और जो उसका मान सम्मान प्रतिष्ठा है, वो WE the people की सभी लोगों के लिए बराबर है या नहीं है। तो देखें कि आप समता में है नहीं है, इक्वलिटी है नहीं है। और फिर देखें कि व्यक्ति की गरिमा बंधुता में है या नहीं है, यानी वो गरिमा उसको मिलती है नहीं मिलती है। तो आप देखेंगे सड़क पे पड़े हुए लोग हैं, उनको तो बेचारों को ये नहीं पता कि व्यक्ति क्या होता है, गरिमा की तो बात बहुत दूर है। अगर इन सारे सवालों का जवाब हाँ है तो संविधान ठीक है, काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर इनमें से किसी एक का भी जवाब ना है तो फिर दिक्कत है। फिर आप ये कह सकते हैं कि संविधान खतरे में, ऐसा प्रचारित किया जाता है कि संविधान खतरे में है, दरअसल संविधान खतरे में नहीं है, खतरे में तो WE the people है। लोग हमारे जो प्रचारक हैं और जो बताने वाले हैं ना, वो उल्टा करके बताते हैं। अभी यहाँ बात चली थी, जो सारथी जी एक इंटरव्यू ले रहे थे और बातचीत कर रहे थे, तो उसमें कह रहे थे कि संविधान पावर हाउस है, पावर हाउस। तो हमारे यहाँ बड़े सारे पावर हाउस होते हैं, बिजली के घर होते हैं। तो हमारे पुराने जहाँ हम रहते थे वहाँ पर बिजली चली जाया करती थी। अभी दिल्ली में तो नहीं जाती, दिल्ली में तो मौज है, चौबीस घंटे आती है। तो जहाँ पहले रहते थे वहाँ बिजली चली जाती, तो कहते थे पावर हाउस से बिजली चली गई। तो भाई पावर हाउस से बिजली कैसे चली गई? पावर हाउस में क्या बिजली बनती है? क्या पावर हाउस बिजली बनाता है? क्या वहाँ बिजली जनरेट होती है? अगर पावर हाउस में बिजली घर में बिजली बनती होती तो जाती क्यों? फिर तो वहीं रहती, वहीं बनती, मिल जाती। इसलिए संविधान को जो कहते हैं वो पावर हाउस है, वो दरअसल पावर का रेगुलेटरी सिस्टम है, उसकी अपनी कोई पावर नहीं है। वो कहीं से पावर ले रहा है और बिजली घर की तरह हमें दे रहा है। अगर उसकी पावर पीछे से कट हो गई और नहीं आई तो दुनिया का कोई भी संविधान हो आपको कुछ नहीं दे सकता, बेकार है वो। इसलिए पावर हाउस संविधान नहीं होता है। इसको दिमाग से निकाल दें कि संविधान खतरे में है या संविधान पावर हाउस है। ना तो संविधान खतरे में है और ना संविधान पावर हाउस है। हम WE the people खतरे में हैं और हम ही उसको बिजली देते हैं, हम ही उसको पावर देते हैं। जब हम ही खतरे में हैं तो उसको पावर हाउस को बिजली देगा कौन, संविधान को ताकत देगा कौन? और जब ताकत नहीं देगा तो संविधान कुछ नहीं कर सकता। संविधान तो हमारी ताकत को हमें ही देता है डिस्ट्रीब्यूट करके। इसलिए तो कहते हैं कि we the people of India है, we the constitution of India नहीं बोलते उसको। हम संविधान के लोग नहीं बोलते, हम भारत के लोग बोलते हैं। इस बात को सभी लोगों को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए और इस शब्द को बदल देना चाहिए। ये जो बार बार हमको रटवाया जा रहा है, दरअसल हमारे तो विचारक और प्रचारक सोचते नहीं है, ऐसा ऐसा शब्द गढ़ते हैं जिसका ना ऊपर कहीं कुछ है ना नीचे कुछ और है। सीधे सीधे बोलो कि WE the people खतरे में है, हम खतरे में हैं। जब सीधा सीधा हम खतरे में हैं और बोलेंगे तब ये बात क्लियर होगी कि हम खतरे में हैं, और अगर हम खतरे में हैं तो फिर हमें कैसे बचना है।
हम बचेंगे, WE the people बचेंगे तो संविधान तो ऑटोमेटिक बचेगा, और जब WE the people ही खत्म हो जाएंगे तो संविधान कहाँ बचेगा? ये ठीक ऐसे है कि कोई व्यक्ति ये कहता हो कि मैं अपने अपने शरीर को बचाऊंगा तो तो बचूंगा, और शरीर को नहीं बचाऊंगा और कहता रहे कि मैं बचूंगा बचूंगा, अरे जब शरीर ही खत्म हो जाएगा तो मैं बचूंगा कहाँ से? ये बात बिल्कुल अच्छी तरह से समझ लें और इसको अच्छी तरह से जान लें तो बेहतर होगा, और अगर नहीं जानेंगे तो दिक्कत आएगी। ये बात बार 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 बताई जाती है। तो इसलिए इसलिए जो WE the people इसका नाम है और जो हम काम कर रहे हैं वो सही मायने में सारे लोग मिलके हम वो काम कर रहे हैं जिसके लिए दुनिया में शोर मच रहा है और लोग लगातार लगातार प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि संविधान बचाना है, संविधान बचाना है। उनको अपने शब्द बदल देने चाहिए, उनको ये कहना चाहिए कि हमें अपने आप को बचाना है, हमें अपने बच्चों को बचाना है, हम बचेंगे, बच्चे बचेंगे तो देश बचेगा। किसी देश में से अगर सारे लोग खत्म हो जाए तो वो देश खत्म हो जाता है। देश तो लोग होते हैं, जमीन को देश थोड़ी बोलते हैं, फैक्ट्रियों को देश थोड़ी बोलते हैं। किसी देश की सड़क बहुत ज्यादा अच्छी हो तो वो देश थोड़ी होता है, देश तो वहां के लोग होते हैं। हम रिसोर्सेस और जो ह्यूमन रिसोर्सेस है, जो मानव के संसाधन है, वही देश होते हैं, वही स्टेट होते हैं, वही राज्य होते हैं। इसीलिए संविधान में कहा गया है WE the people. संविधान में कहाँ कहा गया है कि we the we the road या we the building या we the factory या we the money या we the treasure, कहाँ कहा गया है? वो संविधान कहता है, देश कहता है, हम ही तो है खजाना। हाँ, और जब हम ही खत्म हो जाएंगे, हम ही मर जाएंगे, जब WE the people ही खत्म हो जाएंगे, तब संविधान खत्म होगा। हालांकि हम खत्म होने के बाद में रोने के लिए जीवित होंगे नहीं, क्योंकि हम तो मर जाएंगे। तो इस सेंटेंस को बदल के हमें कहना है कि हमें आपस में एक दूसरे को बचाना है और बचना है। तो बचने का तरीका उस पावर हाउस में है, यानी कि संविधान में है, रेगुलेटरी है। कैसे है? संविधान ये कहता है कि आप लोगों ने एक व्यवस्था बनाई है, यानी हम WE the people ने एक व्यवस्था बनाई है और वो हमने पास की है। वो हमने ये पास की है कि जिसकी जितनी संख्या ज्यादा होगी और फिफ्टी परसेंट से ज्यादा होगी, मैं एम पी एम एल ए की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। दरअसल टोटल जनसंख्या की बात हो रही है भारत में। संविधान WE the people से चलता है, संविधान एम एल ए एम पी से नहीं चलता। तो अगर पचास परसेंट से ज्यादा यानी इक्यावन परसेंट अगर लोग हो जाते हैं देश में एक तरफ, और वो ये कहते हैं कि आज से ये काम होगा, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो भारत में उस काम को होने से रोक दे। वो रुक नहीं सकता, क्योंकि इक्यावन परसेंट लोग हैं और संविधान कहता है कि मैं बहुमत से चलता हूं और बहुमत एक परसेंट का भी भारी होता है। इसलिए हमको उस संख्या बल को इकट्ठा करना है।
और आज जो लड़ाइयाँ होती हैं वो तलवारों से, तीरों से, बंदूक से नहीं होती। आज की लड़ाइयाँ जो होती हैं वो जनसंख्या बल से होती हैं, जहां संविधान लागू होता है। संविधान ही खत्म हो जाए और इसकी लागू होने की मान्यता खत्म हो जाए और ये डिक्लेयर हो जाए कि अब संविधान की मान्यता लागू नहीं है, तब आप पूरी तरह से खतरे में आ जाएंगे। क्योंकि आपकी अगर जनसंख्या भी ज्यादा है, आप इक्यावन परसेंट, बावन परसेंट, पचपन परसेंट आ भी गए, तो फिर आप करोगे क्या? क्योंकि अब तो बहुजन का कोई फायदा है नहीं, बहुमत का कोई फायदा है नहीं, अब तो सवर्ण होने का फायदा है नहीं। फिर आपको सड़कों पर आना पड़ेगा, एजिटेशन करना पड़ेगा, फिर नारे लगाने पड़ेंगे जैसे आपने लगाए थे उस समय, अंग्रेजों भारत छोड़ो, go back go back, British go back, ये सब आपको करना पड़ेगा। असहयोग आंदोलन करना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें निकलेंगी, रैली निकलेंगी, पूरा देश रुक जाएगा, स्टक हो जाएगा। फिर आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और हो सकता है वो हो भी या ना हो, क्योंकि अंग्रेज तो बाहर के चले गए, मगर अभी जो लोग हैं उनमें फिर तिकड़म होगी, क्योंकि हम लोग तो बहुत सारी संगठनों में बटे हुए हैं और बहुत सारे जाति के सिस्टम में बटे हुए हैं। और इससे भी बढ़कर एक चीज है जो हमें बांट रही है और वो है हमारा ईगो और अहम। हमारा ईगो और अहम इतना ज्यादा है कि अभी हम जरा सी बात, अभी यहीं मैं फोन यहीं बात करते करते किसी को नाम के पीछे जी ना लगाऊं या किसी को बीच में रोक दूं या गलती से कोई बात ऐसी निकल जाए, बस उसका ईगो हर्ट हो गया, फिर भाड़ में गया संविधान खतरा और तेल की, की आजादी और क्रांति, वो सब बेकार की बात है भाई। पहले तो मेरा और, और मेरे को पाठ और पढ़ा जाएगा कि अभी अभी आपने कहा नहीं था व्यक्ति की गरिमा, तो व्यक्ति की गरिमा कोई चीज नहीं होती। आप बता, बता रहे थे आपने मेरी गरिमा का हनन कर दिया, अब मुझे नहीं चाहिए संविधान, अब मुझे नहीं चाहिए आजादी, अब नहीं चाहिए मुझे स्वतंत्रता, अब नहीं चाहिए मुझे मान सम्मान, चला जाएगा और पचास जगह जाके प्रचार करेगा कि WE THE PEOPLE में तो हमको ऐसा कह दिया। यहाँ हम जब कहते हैं किसी संगठन को कि भाई इतने सारे संगठन हो गए, तुम्हारा काम अब खत्म हो गया, अब सब इकट्ठे हो जाओ तो फिर बात बनेगी, तो उनकी गरिमा हनन हो जाती है, उनका मान सम्मान ठेस हो जाता है, उनकी बेइज्जती हो जाती है, उनकी इज्जत खत्म हो जाती है। वो मरने को तैयार है मगर अहम छोड़ने को तैयार नहीं है। यहाँ लोग आते हैं और अहम लेके आते हैं और चले जाते हैं, उनको खतरा ही नहीं लगता। बात करेंगे संविधान खतरे में है, सब चीज खतरे में है, मगर उसको लागू नहीं करेंगे, उसको समझेंगे नहीं। तो ऐसे नासमझ लोगों की वजह से हमारी तो पूरी की पूरी नस्ल ही खतरे में आ गई। क्योंकि दिक्कत हमारी ये है कि जब तक जनसंख्या बल इकट्ठा नहीं होगा संविधान हमें बचाएगा नहीं, और जनसंख्या बल तब इकट्ठा होगा जब लोग इकट्ठे होंगे, और लोग तब इकट्ठे होंगे जब उनको कोई यहाँ पर आकर बताए कि भाई हम इकट्ठे होंगे तो बचेंगे। और जो बताए वो बार बार बताए, बार बार बताए, मगर जिनको बताए वो झाड़ पे चढ़ जाएं, वो चने के झाड़ पे चढ़ जाएं, उनके अहम ऊपर चढ़ जाएं, उनके दिमाग खराब हो जाए और वो लगे कि अरे ये है तो सही, यहाँ भौंकने के लिए इतने सारे लोग तो हैं, हम नहीं सुनते, इनकी भाड़ में जाए, हमारा तो अहम ऊंचा है।
जो बाबा साहब ने बताई है कि हम ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहे हैं, और ऑर्गेनाइज होने के लिए हमको हर तरह से मेहनत करनी है और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस अपना अहम छोड़ना है, अपना ईगो छोड़ना है और अपनी छोटी समझ को घर छोड़ के संविधान की समझ को अडॉप्ट कर लेना है। कुछ समय के लिए अपने छोटे मोटे इशू को छोड़ दो, छोटी छोटी बातें छोड़ दो, लोगों पे अपना विद्वत्ता झाड़नी छोड़ दो, बहुत बड़ी जानकारी, बहुत बड़े तर्क वितर्क छोड़ दो, इनमें कुछ नहीं रखा हुआ है। अगर आप इकट्ठे हो जाओगे और जिंदा रहोगे तो खूब तर्क वितर्क करना, आप इकट्ठे हो जाओगे और जिंदा रहोगे तो खूब आप एक दूसरे को अहम दिखाना, आप इकट्ठे हो जाओगे बच जाओगे तो अपनी कार कोठी बंगला खूब दिखाना, आप इकट्ठे हो जाओगे बच जाओगे तो खूब अपनी बुद्धिमानी दिखाना कि आप कितने विद्वान हो, कितने प्रोफेसर हो, कितने डॉक्टर हो, कितने इंजीनियर हो, कितने आप पैसे वाले हो, सब दिखाना। और जब आप जिंदे नहीं रहोगे और इकट्ठे नहीं होगे तो दिखाओगे किसको? आप तो मारे जाओगे। अब नहीं मारे जाओगे, दस साल में मारे जाओगे, कोई बीस साल में मारे जाएगा, तीस साल में तो सब खत्म हो जाएगा। वैसे भी बहुत सारी चीजें आने वाली है, एक तो मशीनें आने वाली हैं, ऊपर से महंगाई बढ़ गई है और काम रोजगार धंधा आपके पास है नहीं, तो बहुत तरह से मार पड़ने वाली है। और बचने का एक ही रास्ता है, अब मान लो या मरने के बाद मान लो, या मरते मरते कह जाना कि भाई ये रास्ता तो हमें बताया था मगर हमने माना नहीं। सारे बुजुर्ग यही चिल्लाते हैं, सारे संत यही चिल्लाते हैं, बाबा साहब यही चिल्लाते चिल्लाते चले गए। बुद्ध ने तो करके दिखाया, बाकायदा बचा के दिखाया, एक्सपेरिमेंट करके दिखाया, और आपने भी एक्सपेरिमेंट कर लिया। दो अप्रैल अट्ठारह को जब आपका संविधान एक पेज निकाल के फाड़ के फेंक दिया गया तो वो वापस इतनी आसानी से नहीं आया। आप चाहे कोर्ट में जाओ या कहीं जाओ, वो नहीं आया वापस। चाहे आप किसी नेता के दरबार में जाओ, नहीं आया वापस। आप कहीं कितने बड़े मिनिस्टर अफसर होंगे, नहीं आया वापस। आप कितने बड़े विद्वान होंगे, नहीं आया वापस। आप कितनी बड़ी आपकी पहुंच होगी, आप कितने बड़े तर्क वितर्क करने वाले होंगे, कितना बड़ा अहम होगा, नहीं आया वापस। वो जब आया जब आप सड़क पे आके इकट्ठे हो गए, जब संविधान को आपने ये कह दिया कि सुनो संविधान अब हम इकट्ठे हैं, तो संविधान ने आपके आगे मत्था झुकाया, नतमस्तक हुए, और उन्होंने संविधान ने कहा जैसा हुक्म मेरे आका, और आपका वो पन्ना संविधान में लग गया। आपके जितने पन्ने फटे हैं वो सारे के सारे लग जाएंगे अगर आप इकट्ठे हो जाओगे, और जो अभी तक नहीं लिखे गए हैं, नहीं लगे हैं, वो भी लग जाएंगे अगर आप इकट्ठे हो जाओगे। इसमें ज्यादा मत्था नहीं मारना है, ज्यादा बात नहीं करनी है, ज्यादा इसमें फिलॉसफी नहीं गढ़नी है। ये बहुत छोटी सी बात है। इसमें बेसिकली अब करने का समय है, इसका जिक्र करने की जरूरत नहीं है। इसको बार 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 लोगों को ये कहने की जरूरत नहीं है कि मैं इतना बुद्धिमान हूँ, या संविधान ऐसे कहता है, या आर्टिकल ऐसे कहता है, या ये वाला अनुच्छेद ये कहता है, या मैंने इतना संविधान पढ़ लिया। भाई जब जिंदे रहोगे तब संविधान पढ़ाते रहना, जब जिंदे रहोगे तो संविधान की कॉपियां बांटते रहना। अभी तो अस्तित्व की लड़ाई है, जिंदे रहने की लड़ाई है। जिंदे रहोगे तो सारे काम कर लेना, आपस में अपने भाइयों को खूब काटना, पर जिंदे रहने का तो काम कर लो।
तो ज़िद्द अगर जिंदे रहने की नहीं है तो फिर मरने की तैयारी कर लो, फिर बच्चों को अपने हाथों से दफन करने की तैयारी कर लो, फिर उनके बच्चे तो शायद पैदा भी ना हो क्योंकि जो बच्चे दफन हो जाएंगे। तो दोनों में से एक काम के लिए तैयार रहो। और ये सच है, ये झूठ नहीं है, ये सच है, क्योंकि जिन लोगों के पास काम नहीं होता, जिनके पास रोजगार नहीं होता, जिनके पास एजुकेशन नहीं होती, जिनके पास में समाज नहीं होता, जो इकट्ठे नहीं होते, जो एक डिसीजन पे नहीं चलते, जो एक बात नहीं मानते और जो अपनी बुद्धि तक लड़ाते हैं, जो चारों दिशाओं में भागते हैं, जितने ज्यादा विद्वान उतनी ज्यादा दिशाएं, उतने ज्यादा विचार होते हैं, उनका सर्वनाश होना निश्चित है, निश्चित, उसको रोक नहीं सकता कोई अटल नहीं। तो अभी अपने तर्क वितर्क, अपनी विद्वता को, अपने पैसे को, अपने अहंकार को साइड में रखो। और जिन जिन संगठनों में काम करते हुए या जो जो संगठन वाले आते हैं, अभी एक बाढ़ सी आ गई है, नई बाढ़ आ गई है। आप फेसबुक व्हाट्सएप उठाइए, हर आदमी लगा हुआ है, जोड़ो जोड़ो जोड़ो, क्योंकि WE the people हल्ला मचाता है ना कि भाई जुड़ना है जोड़ना है, तो WE the people तो कहता है जुड़ना भी है और जोड़ना भी है, मगर उन्होंने एक शब्द उठा लिया है, जोड़ो जोड़ो, मतलब वो सारे के सारे लोगों को जोड़ने निकल गए, संगठनों को जोड़ने निकल गए, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनका धंधा चलता है, उनका यहाँ चंदा चलता है, उनके बच्चे से पलते हैं। भाई वो बच्चे भी नहीं बचेंगे। ये जो लोग अगर पैसे ले लेके अपना काम चला रहे हैं या संगठन चला रहे हैं, ये संगठन भी नहीं बचेंगे, क्योंकि जब आंधी आएगी और तूफान आएगी तो सारे मारे जाएंगे। जब इकट्ठे नहीं होंगे तो उसको लड़ेगा कौन, उससे बचेगा कौन? आज के समय में संविधान जब तक है, जब तक बहुजन जनसंख्या वाला आपके पास होगा, तब तक तो बचने की गारंटी है। आप इकट्ठे नहीं होगे, आपका जनबल ज्यादा नहीं होगा तो संविधान आपको बचाएगा नहीं, तो आपके मरने की गारंटी है। जैसे अब तक हम मरते आए हैं, सत्तर साल में हमारे पास में सबसे ज्यादा संख्या है, हम बहुजन हैं, हम समण हैं, मगर बहुजन और समण होते हुए बाद भी हमारे सारे अधिकार चले गए, क्योंकि हम बहुजन और समण सिर्फ दिखावे के लिए हैं। हम चिल्लाते हैं कि हमारा बहुजन समाज है, हम बहुजन हैं, हम मूल निवासी हैं, मगर स्थिति यह है कि मूल निवासियों के हजार टुकड़े हैं और बहुजनों के लाखों टुकड़े हैं। तो कहने के लिए कागजों में या भाषणों में या बड़े बड़े जोर जोर से कहने को बहुजन है, मगर बहुजन का या मूल निवासी का या इकट्ठे होने का कोई काम नहीं किया किसी ने भी। बस नाम लिया है, नाम बड़ा अच्छा है, मगर नाम के पीछे काम करने के लिए कोई नहीं आया। अगर काम करने आते और हम बहुजन हो जाते तो भी ये स्थिति नहीं आती, तो शायद WE the people की सोच की जरूरत भी नहीं पड़ती, काम वैसे ही बन जाता। मगर अब तो सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। अब हमारे पास में कोई और ऑप्शन नहीं है। हम बहलाने के लिए पचास बातें कर सकते हैं, अपना दिल बहलाने के लिए, अपनी बात बहलाने के लिए, अपनी बुद्धि दिखाने के लिए, लोगों को आतंकित करने के लिए, लोगों को ये दिखाने के लिए कि मैं कितना जानकार हूं, बड़ी बड़ी बातें कर सकते हैं, बड़े बड़े किताबें, बड़े बड़े फिलोसफर रट सकते हैं। मगर सच बात यह है कि हमें तो एक ही चीज से काम चल जाएगा, जो बाबा साहब ने कहा संगठित रहो, उसी से हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। हमें दूसरी चीज की जरूरत ही नहीं है। आप शिक्षित नहीं है कोई बात नहीं, आपके पास डिग्री है नहीं है, आपके पास इतनी समझ है, वही शिक्षा काफी है कि आपको जुड़ना है।
आपको कोई एजिटेशन भी नहीं करना है, कहीं तलवार लेके तीर लेके नहीं जाना है। बस एजिटेशन वही होता है कि जनसंख्या बल एक साथ इकट्ठा हो गया, वो अपने आप एजिटेशन हो जाता है, अपने आप संविधान आपके आगे झुक जाता है, वो आपके अधिकार आपको निकाल के दे देगा। सिर्फ उसको दिखाना होता है कि हम इकट्ठे हैं। भारत में जो लोग इकट्ठे हैं, संविधान उनके दरवाजे पर जाता है। उनका बच्चा मर जाता है तो पचास लाख मिलते हैं। जो लोग इकट्ठे नहीं है उनका बच्चा मरता है तो पांच हजार नहीं मिलता, कोई पूछता नहीं, उसकी लाश के लिए कफन नहीं मिलता, क्योंकि इकट्ठे नहीं है। जो लोग इकट्ठे हैं उनके दरवाजे पर संविधान जाता है और कहता है बताओ क्या चाहिए, तो उनके घर बैठे संविधान पहुंच के उनको सुरक्षा देता है। और हम संविधान संविधान चिल्लाते रहते हैं और हम एजिटेशन करते रहते हैं, लोगों को इकट्ठा करते रहते हैं, संविधान हमारी सुनता नहीं। क्योंकि संविधान तो साफ साफ कहता है, संविधान के अंदर भेदभाव नहीं है, संविधान समानता पर आधारित है, सम पर आधारित है। वो तो चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि भाई मैंने कब मना किया है, तुम्हारे कौन से अधिकार मैंने मार लिए हैं, जनसंख्या बल तो दिखाओ मुझे, इकट्ठे होके तो दिखाओ मुझे, परमानेंट इकट्ठा होने का एक मेरे पास सर्टिफिकेट तो भेजो, फिर देखो मैं तुम्हारी सेवा कैसे करता हूँ कैसे नहीं करता हूँ। मैंने अब तक तुम्हारी सेवा नहीं की है, मगर मैं सारी सेवा पूरी कर दूंगा, इकट्ठे होके जब तक नहीं आओगे। इसलिए WE THE PEOPLE बार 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 कहता है कि सारे तालों की चाबी एक ही है, इकट्ठा होना है। मगर बहुत सारे जो बहुत शातिर दिमाग के लोग हैं वो बड़े बड़े क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि दिमाग में कीड़ा है ना, दिमाग खराब हुए पड़े हैं उनके, उनको बचना बचना तो है नहीं, खुद भी मरेंगे हमें मरवा देंगे। नेता कौन है? अरे भैया संघ का नेता संघ ही होता है। अगर तुम पढ़ते नहीं हो, लिखते नहीं हो, समझते नहीं हो, तो कितनी बार तो बताया, फिर बता रहे हैं। संघ का नेता संघ होता है। बुद्ध ने संघ के नियम बनाए, वो भी नेता नहीं थे संघ के, वो भी संघ नायक नहीं थे, वो भी संघ के ही थे। जैसे बाकी लोगों को भंते बोला जाता था, वैसे बुद्ध को भी भंते बोला जा बोला जाता था। किसी का काम अलग, किसी का काम अलग, किसी का काम, सबके काम अलग अलग थे, मगर सब बराबर थे। फिर पूछते संघ का उद्देश्य क्या है? ऐसी बीमारी दिमाग में घुसी हुई है कि जब तक उनको ये ना बता दो कि ये काम क्या करेगा, संघ का क्या इसके लिए इकट्ठा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, तब तक उनको चैन नहीं आता और सोचेंगे नहीं एक मिनट भी। अरे भाई दो तरह के काम होते हैं। एक व्यक्ति होता है कि पहले एक उद्देश्य निर्धारित करता है, उसके लिए काम करता है, और एक होता है कि इकट्ठा होना ही काम है। जो लोग इकट्ठा करते हैं उद्देश्य के लिए, वो लोग मतलबी होते हैं, स्वार्थी होते हैं। पहले वो एक स्वार्थ रखते हैं, पहले एक उद्देश्य रखते हैं जिसको वो ऑब्जेक्ट बोलते हैं, और फिर कहते हैं इसके लिए हम इकट्ठा कर रहे हैं। और दुनिया में एक उद्देश्य और भी है कि संघे शक्ति, यानी कि इकट्ठा होना ही शक्ति है। तो इकट्ठा होना सबसे बड़ा उद्देश्य है। इसको उद्देश्य नहीं मानते क्योंकि किसी ने बताया नहीं। और जिन लोगों को पता है कि इकट्ठा होने का ही उद्देश्य है, सब हो जाएंगे, उन लोगों ने तो बाजी मार ली। वो लोग बिना किसी मतलब के सिर्फ इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा इकट्ठा होना ही हमारा उद्देश्य है, संघे शक्ति है, और वो इकट्ठे हो गए और बाजी मार के ले गए। आज वो लोग पूरा मजा कर रहे हैं। हमारे बच्चे पानी पानी के लिए परेशान हैं और उनके बच्चे पानियों में तैर रहे हैं।
सिर्फ इसलिए कि उन्होंने उस उद्देश्य को समझा कि इकट्ठे होना, और वो है भी बड़ी संख्या में कम, हम तो संख्या में बहुत ज्यादा हैं। इसलिए जो लोग इफ और बट लगाते हैं, जो प्रश्न पूछते हैं, जो यहाँ विद्वता झाड़ने आते हैं, जो झाड़ते हैं, अच्छी बात है, अपने दिमाग को पैना करें, खूब करें, खूब विद्वता दिखाएं, मगर काम करें, काम। खाली तर्क वितर्क करने से, खाली सीखने से, खाली समझने से बेड़ा पार नहीं होता। बेड़ा पार होता है कम करने से, कम काय कम करने से, कार्यक्रम करने से, लोगों को बताने से, लोगों को जगाने से। यहाँ संख्या एक सौ तेईस है, कभी यहाँ संख्या एक सौ पैंसठ और दो सौ और दो सौ पैंसठ तीन सौ भी होती थी, क्योंकि कार्यक्रम में लोग समझ समझ के जा रहे हैं, मगर समझ के वो संतुष्ट हो रहे हैं। वो कह रहे हैं बहुत बढ़िया बताया, देखो यही रास्ता है, और मैं इसके बारे में और भी अच्छा बताता हूँ। भाई Sudhir Raj Singh क्या बताता है, ये सत्य प्रकाश परिहार क्या बताता है, ये जो छोटालाल जाटव ये क्या बताता है, मैं तो इससे अच्छा बता सकता हूँ। मगर बताने से तो बात नहीं बनती है। हम तो इसलिए बताते हैं क्योंकि हम काम भी कर रहे हैं, लोगों को जोड़ भी रहे हैं, मगर ये काम अगर दस लोग करते रहेंगे तो दस हजार साल में पूरा नहीं होगा। ये तो सबको करना है, क्योंकि इकट्ठा तो सबको होना है। अगर थोड़े बहुत लोगों को इकट्ठा करके काम चल जाता, फिर तो यहाँ पे इतना ज्यादा दिमाग लगाने का या इतना ज्यादा बोलने का, इतनी मेहनत करने की आवश्यकता नहीं थी। इसलिए जो लोग ना समझ हैं वो भी इकट्ठे करने हैं, जो समझदार हैं वो भी इकट्ठे करने हैं। समझदारों को समझना है और समझ के समझाना है, और समझाकर फिर आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है अगर जिंदा रहना है तो। और अगर भाई मरना है और ये सोच ही लिया है कि दुनिया में आए हैं तो मरना ही है, तो भाई बाबा साहब से पहले भी मरे हुए थे, बाबा साहब ने बड़ी मुश्किल से जिंदा किया, अब फिर दिन आगे मरने के, तो फिर सौ दो सौ पाँच साल फिर मरो, फिर बच्चों को मरो। इस बार शायद जिंदा करने के लिए बाबा साहब या कोई बुद्ध जैसे व्यक्ति या फूले जैसे व्यक्ति नहीं आने वाले हैं। इस बार तो बस बाबा साहब ने कह दिया कि तुम्हारा रास्ता ये किताबें हैं, बुद्ध ने भी कह दिया कि धर्म तुम्हारा रास्ता है, महापुरुषों ने कह दिया कि यही रास्ता है, इस पर चलो, इकट्ठे हो जाओ, संगे शक्ति है, इकट्ठे हो जाओगे तो बचे रहोगे, सब चीज आ जाती है। जाट कितने थे? जाट को कुजात बोलते थे हरियाणा और पंजाब के अंदर, पाकिस्तान में भी जाट हैं, उनके पास कुछ नहीं था, जमीनें भी नहीं थी जो आज की समय है। एक जो सर छोटू राम, छोटू राम सर तो बाद में उपाधि मिली है, छोटू राम जैसा एक व्यक्ति जो पढ़ा लिखा था उसको ये समझ में आ गया कि भाई इकट्ठे अगर नहीं होंगे तो सब मर जाएंगे। बस वो यही कहता था हर चौपाल में जाकर, अरे इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे, अरे इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे। वो जो कुजात और जिनको कहते हैं कि जाट में अकल नहीं होती या कम होती है, कहते हैं जाट रे जाट तेरे सर पे खाट, तो वो कहता तेरे सर पे कोलू, ऐसी ऐसी कहावत बना रखी है। वो इतना समझदार, इतना समझदार, इतना समझदार था कि उस व्यक्ति की बात समझ में आ गई कि इकट्ठा होना है। आज सत्ता किसी की भी आए, इंडस्ट्री किसी की आए, फैक्ट्री किसी की भी आए, जाटों का हिस्सा नहीं जाता कहीं से भी, वो पूरे पावर में रहते हैं, चाहे पंजाब के हैं, चाहे पाकिस्तान के हैं और चाहे हरियाणा के हैं।
तो हमारी संख्या तो बहुत ज्यादा है। एक बार इकट्ठा तो होके देखो, पहले भी इकट्ठे हुए हो तो जीते हो, अभी भी इकट्ठा होगे तो जीतोगे। जहां जहां इकट्ठा होगे वहां वहां जीतोगे, जब जब इकट्ठा होगे तब तब जीतोगे, जैसे जैसे इकट्ठा होगे वैसे वैसे जीतोगे, और जितने जितने इकट्ठे होंगे उतने उतने जीतेंगे। तो जिद्द है जीतने की और जिद्द है इकट्ठा होने की। जुड़ेंगे जीतेंगे, जुड़ेंगे जिंदा रहेंगे, जुड़ेंगे बचेंगे, और जिद्द है जुड़े रहने की। इस जिद्द को अपने खून में शामिल कर लीजिए, क्योंकि ये पुरानी जिद्द है। हम मारे जाएंगे, हम सब मारे जाएंगे। कोई व्यक्ति ये सोचता हो कि मैं बहुत बड़ा अफसर, बहुत बड़ा पैसे वाला, बहुत मेरा किराया आता है, बहुत मेरी खेती है, बहुत मेरा विदेश में पैसा है, बहुत बड़ा मेरा देश में पैसा है, बहुत मेरा लगान है, बहुत मेरी दुकान है, बहुत इंडस्ट्री है, सब खत्म हो जाएगा जब क्रांति आती है। जिसका समाज खत्म हो जाता है वो सबसे बाद में खत्म होंगे, वो अलग बात है, मगर खत्म होंगे, हंड्रेड परसेंट खत्म होंगे। क्योंकि जिसका समाज खत्म होता है वो जीव को कहते हैं कि ये लुप्त प्राय जाति है। ऐसे बहुत सारे कबीले खत्म हो गए जो बिखर गए, उनके नामों निशान तक नहीं है। और जानवर तो बहुत सारे ऐसे चले गए जो झुंड में नहीं रहते थे और अलग अलग रहते थे, वो सारे मारे गए। उनकी जातियां, उनकी प्रजातियां विलुप्त हो गई। उनको बचाने के लिए सरकारों को प्रोजेक्ट चलाने पड़ते हैं कि ये विलुप्त जातियां हैं। ऐसे ही विलुप्त हो जाएंगे शेड्यूल cast सारे के सारे और ये सवर्ण समाज सारे सारे, नामो निशान नहीं बचेगा, अलग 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 रहेंगे। और अगर एक साथ आ गए तो उनका नामो निशान नहीं रहेगा जो उनको मिटाने के लिए आते हैं, वो खत्म हो जाएंगे। तो लड़ाई है जिंदा रहने की और लड़ाई है बचने की। और लड़ाई का मंत्र है कि जो इकट्ठा रहेगा वो बचेगा और जो इकट्ठा रहेगा वो जीतेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा है या नहीं है, चाहे वो अमीर है, चाहे अनपढ़ है, चाहे गरीब है, चाहे बेवकूफ है, चाहे अकलमंद है, चाहे अफसर है, चाहे चपरासी है, चाहे किसान है, चाहे मजदूर है, चाहे सड़क पे पागल घूम रहा है, चाहे कहीं अफसर बैठा हुआ कहीं जज जजमेंट दे रखा है, इकट्ठा सबको होना पड़ेगा। धन्यवाद।
Thank you.
खोलिए परिहार साहब, खोलिए खोलिए खोलिए, अब माइक खोलिए अपना।
बहुत बहुत सुधीर भाई,
परिहार साहब माइक खोलिए अपना। परिहार साहब माइक।
खोल लिया खोल लिया। Thank you thank you Sudhir ji,
हाँ बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद। और डॉक्टर आर एस स्वामी और एडवोकेट रामचंद्र जी अब थोड़ा मंच पे संचालन करें, नए काफी जुड़े होंगे तो थोड़ा देखो उन पे हैंड रेज कर लें अपना, जिनको इंट्रोडक्शन।
जय भीम सर, जय भीम, साधुवाद सर। हाँ। सबसे पहले सुधीर राज जी ने बहुत बढ़िया कंसेप्ट क्लियर किया सर, और जुड़ने जोड़ने की बात कही है कि एम्पावरमेंट उसी से आएगा, जितना ज्यादा जुड़ेंगे हम, जितना जोड़ेंगे और एम्पावरमेंट उसी से आना है। इसलिए हम जुड़ें और अप, अपने अधिकारों को समझें, शिक्षा पे जोर दें, जो हमारा संविधान है उसको हम रखें, उसमें बहुत सारी चीजें दी हैं एम्पावरमेंट की, वो जानकारी आज तब होंगी जब हमारे पास बुक्स होंगी। लेकिन जो सबसे बड़ी बात कही है सुधीर राज जी ने कि हम जुड़े, पहले जुड़ना बहुत जरूरी है, जुड़े जुड़े रहेंगे, इकट्ठा रहेंगे तो ताकत अपने आप बनेगी। और
ठीक है सर, वो मैं डॉक्टर आर्य स्वामी लखनऊ से आ, सभी साथियों को जय भीम नमो बुद्धाय। जो भी साथी हमारे WE THE PEOPLE संघ में जूम मीटिंग पे उपस्थित हैं वो कृपया अपना हैंड रेज करते हैं ताकि हम लोग बारी बारी से सब साथियों को बुला सकें।
बात तो आप
और अभी कोई हैंड रेज नहीं दिख रहा है तो मैं सभी साथियों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो साथी पहली बार WE THE PEOPLE संघ के मंच से जुड़े हैं वो कृपया आए और अपना परिचय दें।
हमारी बात वैसे सुन।
जो भाई बहन पहली बार आए कृपया उनसे अनुरोध है कि अपना हाथ हाथ उठाएं।
जो साथी नए हैं, आज पहली बार जुड़े हैं, या जो भी साथी अपना परिचय देना चाहता है वो कृपया आए और अपना परिचय दें।
सर ये हेमलता जी ग्वालियर से जुड़ी है मैम।
हाँ, हेमलता मैम प्लीज आप आइए, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए मैम।
मैं बोल देता हूँ एक बार डॉक्टर साहब, एक बार मैं कुछ लग रहा है मुझे, मैं एक मिनट बोल देता हूँ।
हेमलता मैम ग्वालियर से। जी बोलिए।
एक बीजान हजरा है, वो अपना परिचय दे जाए, शायद फर्स्ट टाइम हो। B I J A N Bijan Hazra. और भूप सिंह रावत जी का भी बीच में रह गया था। एक राहुल है और उसके बाद है मार्कंडे राय है, वीबी कौशल है, और उसके बाद आलम राम सीतारंग सितारगंज, ये तो पहले हैं शायद, लेकिन चलो इंट्रोडक्शन दे दे। एस के गोलिया है, वैद वैद है, वैद। तो ये इतने साथी हैं, मुझे लग रहा है नए हैं सब, हैंड रेज करके अपना दे प्लीज। और एक दीपा भारती भी है, देखें एक बार वो भी
ये दीपा भारती मैम, अगर आप लोगों की आवाज आपको सुनाई दे रही है तो आप कृपया आए अपना परिचय दें। दीपा भारती मैम, दीपा भारती मैम, क्या आप आवाज सुन पा रही हैं? दीपा भारती मैम आप जुड़ी हुई हैं, अपना माइक अनम्यूट करें।
आ गया आ गया, हाँ जी दीपा जी।
हेलो,
जी जी बोलिए बोलिए।
जय भीम, नमो बुद्धाय आप सभी जनों को।
जय भीम नमो बुद्धाय मैम।
जी, मेरा नाम दीपा भारती है, मैं मुरादाबाद से Moradabad से हूँ।
जी welcome ma'am,
और WE THE PEOPLE की मीटिंग में मैं तेरह मई से जुड़ रही हूँ। जब भी टाइम मिलता है जुड़ जाती हूँ और लोगों को भी जोड़ने के लिए रिक्वेस्ट करती हूँ।
thank you.
और बहुत अच्छा लगता है कि अपने समाज के लोगों से तो हम घर बैठे सुन पाते हैं।
और उनसे कुछ सीखने को मिलता है, कुछ अनुभव मिलते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है।
जी जी जी
समाज की बात जहाँ भी होती है हम वहाँ पहुँच जाते हैं। अभी जो संगति हुई थी दिल्ली में, तो मैं उसमें भी मेरा पूरा प्लान था जाने का, लेकिन मैं आ नहीं पाई <laughs> क्योंकि मुझे स्थान का सही वो पता नहीं चला।
जी।
और अगली बार जब भी होगी तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मतलब हम वहाँ उसमें शामिल हो जाएं अपने समाज के साथ में।
स्वामी जी,
दीपा भारती मैम,
जी
स्वामी जी,
भारती मैम
जी
जी, आप मेरी आवाज़ सुन पा रही हैं?
हाँ जी, हाँ जी, सुन पा रही हूँ
मैम आप, आपसे एक मैं सवाल कर रहा हूँ, आप इसको अदरवाइज ना लीजिएगा।
जी।
आप चूंकि मई से जुड़ी हुई हैं WE THE PEOPLE से, तो हाँ, तो हम लोगों को अभी भी संगठन से जुड़े रहना चाहिए या संघ में जुड़ जाना चाहिए?
जी, तेरह मई से। देखिए, संघ में जुड़ जाना चाहिए। जैसे सुधीर सर जी इतनी मेहनत कर रहे हैं, बार बार कहते हैं, हम तो सुधीर सर जी को फॉलो करते करते यहाँ पर आ गए और हर जगह पहुंच जाते हैं। तो संघ में होना चाहिए, संगठन में नहीं होना चाहिए, क्योंकि संगठन तो हजारों लाखों बने हुए हैं अपने समाज के और टुकड़े हैं, और उसी उसी की उसी वजह से हम इतना दुखी हैं कि मतलब बिल्कुल तीन तेरह होके बैठे हैं। इंसान जाए तो जाए कहाँ, पागल हो गए हैं लोग, हम कहाँ जाएं कुछ समझ में नहीं आता। इतनी बुरी तरीके से बटे हुए हैं और इकट्ठे होने की कोई हालात ही समझ में नहीं आ रहे हैं। तो मेरी तो सुधीर सर जी से भी यही रिक्वेस्ट है कि जितने भी ये संगठन के पदाधिकारी हैं, मेन जो संगठन के कहना चाहिए कि मतलब जो निर्माण करता है, उनसे बात करनी चाहिए, उन्हें एक लेवल पे लाना चाहिए। हम बाकी आप और मतलब हमारे जैसे लोग तो पीछे पीछे आ ही जाएंगे।
जी मैम, thank you ma'am, बहुत बहुत साधुवाद मैम। जितने भी संगठन है उन संगठनों से हम लोगों को अपने लेवल से रिक्वेस्ट करना है
स्वामी जी, स्वामी जी,
जी
कि हम लोग जो है संघ की तरफ आए, अपना अपने साथियों को संघ से जोड़ें। ठीक है मैम, बहुत बहुत साधुवाद, thank you.
परियार
Thank you, धन्यवाद सर।
स्वामी जी,
साहब, डॉक्टर साहब,
जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ जी,
डॉक्टर स्वामी जी एक मिनट है, मैं एक मिनट थोड़ा ले लूंगा आपकी परमिशन हो तो।
परियार जी,
जी सर बोलिए।
हाँ एक मिनट डॉक्टर साहब, लाल सिंह जी अभी अभी आपको भी बुलाता हूँ, बुलाते हैं
नहीं वो
हाँ जी सर।
ये।
राजकुमार मल्होत्रा जी हैं।
मैं ये बताना चाह रहा था, आज का जो टॉपिक था वो power of constitution is from the people of India, तो इसी पे बात करनी थी, वही चल रहा था।
ji
वैसे थोड़ा सा इसमें शायद समझने में अभी कुछ कमी थी कि हमारे लोगों से ही है कॉन्स्टिट्यूशन की पावर, तो उसी पे बात करनी थी, यस नो या जो भी कोई बोलना चाह रहा था, और बहुत अच्छा रहा वो उसकी बात।
अच्छा ठीक सर, ठीक है। अच्छा ठीक सर, ठीक सर।
तो इस पे अगर कोई और कोई बोलना भी चाहे बाद में पांच मिनट चार मिनट दे देना।
हाँ, राजकुमार राजकुमार मल्होत्रा जी हैं प्रेस से जी।
और जो है कंसेप्ट में भी अगर कोई और बोलना चाहे तो शायद हो गया लगभग, नहीं तो कटके साहब और मैंने आशा गौतम जी से रिक्वेस्ट करी थी।
परियार जी, वो डॉक्टर लाल सिंह कुछ बोल रहे हैं, सुन लो।
हाँ हाँ एक मिनट, और उसके बाद अब लाल सिंह को ले लो, मैं दो मिनट थोड़ा सा देखता हूँ, ठीक है,
हाँ लाल सिंह सर बोलिए सर।
उसके बाद ले लो नए साथी का।
नहीं, वो राजकुमार मल्होत्रा जी हैं प्रेस से।
राजकुमार मल्होत्रा जी को इनवाइट कर लें, प्रेस से हैं वो।
हाँ, राजकुमार मल्होत्रा सर, अगर आप हम लोगों की आवाज सुन पा रहे हैं तो कृपया अपना परिचय दें।
हाँ, राजकुमार
हाँ, सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय। आवाज आ रही है मेरी?
हाँ, जय भीम नमो बुद्धाय सर।
हाँ, मैं राजकुमार मल्होत्रा, जयपुर राजस्थान से,
डॉक्टर साहब अपना अपने वाला एक म्यूट कर दो, उनकी आवाज इको कर रही है। एक एक माइक बंद करो अपना।
ठीक है जी, बोलिए।
और मैं भी डॉक्टर साहब से मिलने आया था, इन्हीं के घर पर हूँ मैं। और ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, सुधीर राज जी हमारे पुराने मित्र है, बहुत अच्छा काम है और हम इसमें कामयाब होंगे।
प्रेस के माध्यम से उठाएं,
और प्रेस के माध्यम से भी हम बारी बारी से इसके मुद्दे को उठाते रहते हैं और एक दिन हमको सफलता मिलेगी।
अखबार का नाम बताइए।
प्रभात पोस्ट जो हमारा अखबार है उसमें ऊपर ही ऊपर ये संविधान का प्रेम जो है ये हम हमेशा छापते हैं। बहुत बहुत साधुवाद आप सभी लोगों को, इतनी मेहनत कर रहे हैं और पूरे भारत में इसका नाम जा रहा है WE THE PEOPLE. अभी उनतीस अगस्त को जयपुर में एक प्रोग्राम हुआ था, उसमें माननीय राजेंद्र पाल जी गौतम गए थे, तो वहाँ भी WE THE PEOPLE के कुछ लोगों ने उनका स्वागत किया था। हमने हमारे अखबार में भी छापा उस चीज को। सुधीर जी सुधीर जी की पूरी टीम को बहुत बहुत साधुवाद। जय भीम।
डॉक्टर साहब के
मल्होत्रा जी आप ना WE THE PEOPLE का एक कॉलम लगाइए डेली।
बिल्कुल बिल्कुल।
और WE THE PEOPLE, क्योंकि जो राजेंद्र पाल गौतम है ना वो भी तो WE THE PEOPLE ही है दरअसल। उनका स्वागत अगर किसी ने किया तो गलत किया है, क्योंकि we the people we the people का कहाँ, हमारे तो मंचमाला सब बंद कर रखी है हमने तो।
नहीं, WE THE PEOPLE के आपके कुछ लोग गए थे, उन्होंने नाम,
नहीं, राजेंद्र पाल एडवोकेट भी WE THE PEOPLE है।
हाँ हाँ मेरी बात हुई थी उनसे, राजेंद्र जी से, तो मैंने बात की तो भाई WE THE PEOPLE है तो हम भी उसी से जुड़े हुए हैं।
हाँ, आप एक कॉलम स्टार्ट करिए राजस्थान के लिए, खास तौर से अच्छा रहेगा वो।
बिल्कुल बिल्कुल
डॉक्टर साहब इनको बोलिए एक WE THE PEOPLE का कॉलम लगाएंगे लोगों के साथ।
हाँ, सभी साथी जो WE THE PEOPLE से आप जुड़े हुए हैं वो सभी लोग अपने घर पे, अपने गाड़ी पे और अपने जहाँ भी आप मीटिंग करते हैं, कृपया सभी लोग WE THE PEOPLE का लोगो लगाएं ताकि WE THE PEOPLE की पहचान पूरे देश में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पे हो सके। ये राजकुमार मल्होत्रा सर, थोड़ा सा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आज चूंकि संविधान विशेष का दिन है तो आज हमारे पास यानी सवर्ण बहुजन समाज के पास लाखों की संख्या में संगठन चल रहे हैं, यहाँ तक कि पार्लियामेंट और विधानसभा में अब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा सांसद और विधायक हैं, फिर भी आज हमारा संविधान खतरे में है।
जी।
आ, आपको इसके संदर्भ में कुछ कहना है?
अगर है तो क्यों खतरे में है?
ऐसा है, सुधीर जी ने सारी बात का निचोड़ कह दिया है, एक ही बात को बार बार रिपीट करना सही नहीं है। कहने को हम बहुत कह चुके हैं, अब तो सिर्फ हमें काम करना है। हमने पचहत्तर साल सिर्फ एक दूसरे की टांग खिंचाई की है।
Thank you,
जो बाबा साहब, भगवान बुद्ध, कबीर, रैदास कह गए, उन्हीं चीज को अपने आचरण में अपनाना है और उनको एक साथ इकट्ठे होना है। यही काम करना बाकी बस।
okay, thank you very much sir.
जय भीम।
जय भीम सर। ये हमारे आ, सामने जो है ये जीडी भारती साहब हैं। जीडी भारती साहब, आपका हैंड रेज है, अगर आप आवाज सुन रहे हैं तो कृपया अपना परिचय दें।
जी सर जी जी सर जी, सभी को जय भीम नमो जी। सर जी आवाज आ रही है मेरी? जय भीम नमो जी जी मैं सर जी सभी को जय भीम नमो सर जी।
जी आ रही है मैम। जय भीम उदय मैम।
मैं एक महीने से जुड़ रही हूँ सर जी, एक महीने से जुड़ रही हूँ सर जी।
जी कैसा लग रहा है मैम आपको WE the people में आकर?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। और आज सर जी ने समझाया है कि मतलब संविधान खतरे में है, तो उसके बारे में बहुत अच्छा मतलब समझाया कि सब लोग संविधान खतरे में है, लेकिन सोचते हैं कि हम खतरे में हैं। आज समझ में आया है, बहुत अच्छे से समझाया सर जी ने, मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं एक महीने से जुड़ रही हूँ और सभी को मतलब जोड़ने की भी कोशिश करती हूँ महिलाओं को। जी sir ji,
Thank you ma'am, thank you, आप जुड़े रहिए।
Thank you sir जी आपके लिए, के लिए।
डॉक्टर साहब ये कहाँ से है, थोड़ा बताना,
जी बोलिए सर,
जी जी सर जी,
इनसे पूछना एक बार कहाँ से है।
आप कहाँ से हैं मैम?
मैं मैं सागर मध्य प्रदेश से हूँ, सागर एम पी से जी।
मध्य प्रदेश। हाँ मैम, अगर आप आपने अपना नंबर चैट बॉक्स में ना डाला हो तो कृपया डाल दें।
ए, सर जी मेरा तो वैसे ग्रुप में नाम है, मैं वैसे नंबर भी डाल दी,
अच्छा, वो okay ma'am, thank you thank you thank you
group में हूँ हूँ मैं इसमें।
thank you ma'am, बहुत बहुत साधुवाद।
मुझे मतलब वो रमन बामने जी है ना सर जी, उन्होंने जोड़ा है मुझे ग्रुप में।
Okay, thank you ma'am,
जो वो मैडम है जबलपुर से, जबलपुर से मैडम, उनका नाम याद नहीं रहा, उन्होंने जोड़ा है, राज राजकुमारी बंसल
okay, thank you ma'am, बहुत बहुत साधुवाद।
Rajkumari Bansal ji.
जी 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 उन्होंने जोड़ा था मुझे, ऐड किया था ग्रुप में। मैं ग्रुप में ऐड हूँ, नंबर भी
ये
डॉक्टर साहब पांच लोग पांच लोग के हैंड रेज हैं,
मैं डाल दूंगी।
हाँ, ये आ, हमारे साथ ही एक रियलमी फाइव एस करके जुड़े हुए हैं, रियलमी फाइव एस करके हैंड रेज है।
पांच लोग के हैंड रेज डॉक्टर साहब पहले ले लीजिए।
कृपया अगर आप आ, मेरी आवाज सुन रहे हैं तो आए परिचय दें। Realme five S.
आप अपना माइक अनम्यूट करें sir. Realme five S.
लगता है सर वो फोन लगाकर कहीं गुम हो गए हैं या हेडफोन लगा छूट गया है, वो सुन नहीं पा रहे हैं हमारी आपकी आवाज।
अच्छा, ये आ, मोतीलाल अकरनिया, मोतीलाल अकरनिया सर, अगर आप हम लोग की आवाज सुन पा रहे हैं तो कृपया अपना परिचय दें।
हाँ जी सर, आ रही है आपकी आवाज़ आ रही है।
हाँ बोलिए सर, welcome. जय भीम नमो बुद्धाय sir.
मैं सर Motilal अकरनिया, जय भीम नमो बुद्धाय सभी को। मैं मोतीलाल अकरनिया, कोटा, राजस्थान से।
Okay, welcome sir.
Sir मैं से लगभग एक महीने से।
हाँ बोलिए सर, बोलिए।
हाँ सर, हेलो।
हाँ बोलिए सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हाँ सर बिल्कुल, एक बार मीटिंग लीव होके वापस जुड़ा हूँ मैं, क्या हुआ एक सेकंड में ही। मैं एक महीने से जुड़ जुड़ रहा हूँ WE THE PEOPLE से। बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है और ऐसे कॉन्सेप्ट को जानकर मुझे खुशी भी हुई है। और भाई सुधीर राज सहमत हूँ, बहुत अच्छा लगा है उनको सुनना।
हाँ सर बोलिए, आपकी आवाज नहीं आ रही है। अच्छा, ये नेक्स्ट साथी है हमारे रियलमी फाइव एस करके, अगर आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं तो कृपया अपना परिचय दें।
फिर कट आवाज फिर। हेलो।
जी सर बोलिए बोलिए।
हाँ सर, बार बार कट रहा है, ये क्या मामला है? मैं यही कहना चाह रहा था, सुधीर राज सिंह जी के विचारों से बहुत ज्यादा सहमत हूँ मैं।
सर नेटवर्क की प्रॉब्लम होगी।
पर जो अभी तक अपने देश में संगठन बन रहे हैं वो एक दूसरे की मतलब कमियां निकालते हुए, जो भी संगठन बनता है एक दूसरे की कमियां निकालता है। मेरा साधारण सा यही था कहने का मतलब कि जो दूसरा संगठन बनता है दूसरे कमी निकालता है। मेरे कहने का मतलब फॉर एग्जाम्पल मैं यही कहना चाह रहा था, जैसे बच्चा अगर किसी में सफल होता है और किसी चीज में नहीं होता है तो क्या हम उसको सफल नहीं होता है उसका वो पॉइंट ऑफ व्यू करके उसको कहेंगे कि भाई ये करना है अपन को? मेरे कहने का मतलब तो अपन यही कह सकते हैं कि भाई बच्चा तुमने ये भी कर लिया ये भी कर लिया, अगर ये कर सकता है तो। कहने का मतलब जितने भी संगठन बने हुए हैं हमारे देश के अंदर, उनके उनका अगर अपन पॉजिटिव पॉइंट लेकर चलेंगे, उनको कहेंगे कि भाई आपने ये कर लिया है, ये कर लिया है, अगर ये भी कर सकते हैं तो अपने अपना we the people का ये प्रोग्राम सफल हो सकता है। मेरे कहने का मतलब यही था। और एक और कमेटी बनाई जाए जिसमें जैसे अपने देश में बहुत सारे संगठन हैं, उनसे एक कमेटी बना देनी चाहिए कि मतलब किन जो बड़े बड़े संगठनों के मुखियाओं से बात करें हम और we the people से जुड़े या इकट्ठा होके जुड़े। भाई जब तक इकट्ठे नहीं होंगे जब तक तो कुछ हो नहीं पाएगा सर।
मोतीलाल जी, मोतीलाल जी, मोतीलाल जी
हाँ जी, हाँ जी सर बोलिए।
भाई साहब, ये ना ये ये, ये एक्सरसाइज हम कर चुके हैं।
हाँ जी सर बोलिए।
दो हज़ार उन्नीस में आठ नवंबर को की थी ये एक्सरसाइज। सारे संगठन बुलाए, उनके हाथ पैर जोड़े, सबसे कहा भाई इकट्ठे हो जाओ।
अच्छा,
उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है, आप WE THE PEOPLE के उस पर जाके देख सकते हैं। एक और है ओरिजिनल में डाल दूंगा। सारे संगठन आए और बीच में संगठन बुलाए भी थे, भाई कोई नहीं सुनना, क्या करें बताओ। अभी लखनऊ में एक मीटिंग हुई है, साठ सत्तर संगठन थे, एक मुंबई में भी हुई है, एक नागपुर में भी हुई है, कोई नहीं सुनना भाई। सब ये, ये कह रहे हैं कि प्रधान मैं ही रहूंगा देश का। अब बताओ किस किस को प्रधान बनाओगे आप? हम तो मारे जा रहे हैं इस चक्कर में, क्या करें, कोई इलाज समझ में तो बताओ आप।
बस जो मेरे समझ में आया वो बता दिया सर मैं तो, और तो क्या कर सकते हैं जैसे समझ।
हाँ, अब इसका अब इसका इलाज यही है कि अब इसका इलाज ये है कि भाई नेताओं की नेताओं पे अपनी एनर्जी कम खर्च करो और आपस में हम लोग मिल जाते हैं, आपस में ना हम इकट्ठे हो जाते हैं।
हाँ हाँ
अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो नेता पीछे पीछे, नेता तो हमसे ही है। नेताओं का देखो कोई ऐसा तो है नहीं कि कोई
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हमसे ही तो नेता बनते हैं और ने हमसे ही पैसा लेते हैं और हमसे ही वोट लेके अपने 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 ऊपर ही अधिकार जमाने लग जाते हैं।
हमसे पैसा लेते हैं। नहीं, हम खाली वोट वाले नेताओं की बात नहीं कर रहे, हम तो सब तरह कर रहे हैं। जो सामाजिक नेता है वो भी, जो धर्म का है वो भी, जो लड़कों के दलबल का है वो भी, और जो सरकारी कर्मचारियों का नेता है वो भी, ये सभी सभी तरह के नेता।
एक बात आपकी ये भी बहुत अच्छी लगी भाई, किसी को पैसा देना बंद कर दो, बिल्कुल ये बात भी सही है कि पैसा देना बंद करेंगे तभी उनकी कमर टूटेगी।
नहीं, हमने तो मोतीलाल जी खुद पैसा लेना ही बंद कर दिया। हम तो हमने सबसे पहले खुद डिक्लेयर किया है कि
नहीं नहीं, अच्छी, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। मैं आपकी मतलब सारी बातों से सहमत हूँ, ऐसी बात नहीं है, आपकी सारी बातों से सहमत हूँ सर मैं। लेकिन अब जब लोग इकट्ठा नहीं हो रहे तो फिर क्या करेंगे फिर अपन, बताओ आप।
नहीं, लोगों को तो इकट्ठा, अगर बचना है तो इकट्ठा होना पड़ेगा, वरना तो मरने को सब तैयार है भैया, हम भी मर जाएंगे जब सब मरेंगे तो क्या करें फिर।
अब वो तो है ही ना, फिर अकेले अकेले मरेंगे तो इकट्ठे ही मरे ना। <laughs>
नहीं तो इसलिए एक बार इकट्ठे हो जाए, चलो मरने के लिए इकट्ठे हो जाए, आपकी बात ठीक है, कम से कम हो सकता है सारे मरने के लिए इकट्ठे हो तो फिर तो बच ही जाएंगे। <laughs> देखो मरने के लिए भी इकट्ठे हो गए तो भी बच जाएंगे,
हाँ हाँ सही बात है। हाँ,
मगर बचेंगे इकट्ठे होकर ही। आप थोड़ा इसका प्रचार प्रसार करो, सारे एक्सपेरिमेंट कर लिए, जब थक लिए तब आए भाई जी, तब तब लोगों से कहा है कि सब इकट्ठे हो जाओ भाई, नेता नहीं सुनेगा हमारी कोई सा भी।
आप तो दिल्ली से हैं सर, है ना?
मैं तो भारत से हूँ।
<laughs>
<laughs>
वेरी गुड।
ठीक है सर, ओके।
ठीक है सर, यही विचार था सर मेरा।
आगे बढ़िए डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब कहाँ चले गए? डॉक्टर साहब
रहे हैं तो कृपया अपने माइक को अनम्यूट करें और अपना परिचय दें। Realme five S. अच्छा, एक मेरे साथी जानने वाले जुड़े हुए हैं इसमें, बीपी कौशल करके इलाहाबाद प्रयागराज से, बीपी बी बीबी बिपिन बिहारी कौशल, अगर आप मेरी आवाज सुन रहे हैं, इलाहाबाद प्रयागराज से जुड़े।
जी, सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम। हेलो।
कौशल जी अपना नंबर डालिए चैट बॉक्स में।
हेलो।
सर। हाँ हाँ सर, बोलिए बोलिए बोलिए, मोस्ट welcome sir.
जी, सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम।
नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
मैं इस कार्यक्रम में पहली बार जुड़ा हूँ। आप मिला डॉक्टर साहब, सभी साथियों को मैं अवगत करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब हमारे, हम डॉक्टर साहब के साथ पढ़े हैं, से बिलोंग करते हैं और ये विचार काफ़ी अच्छा रहा। पहली बार जुड़ा मैं। बाबा साहब के मिशन पर हम भी थोड़ा काम करते हैं और बाबा साहब की वो लाइनें जो वालू में से हमने पढ़ा है। हेलो।
हाँ जी सर बोलिए, सुन आवाज आ रही है आपकी।
जी जी sir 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 thank you sir. Baba Saheb ने जो लाइनें लिखा उसी पर विचार पर मैं अपना जीवन को आगे बढ़ा रहा हूँ। बाबा साहब ने लिखा कि भारत के इतिहास के बारे में अगर किसी को कुछ भी पता है तो उसको यह जान लेना चाहिए कि भारत का इतिहास और कुछ भी नहीं है, बल्कि बौद्ध धर्म और ब्राह्मण धर्म के बीच समरसता के लिए संघर्ष का इतिहास है। तो उसी पर फिलहाल हम अपना जीवन चला रहे हैं, उसी ओर हम ज़्यादा ओरिएंटेशन रखते हैं। बाबा साहब के बताए हुए धम्म के मार्ग को ज़्यादा प्रशस्त करने का काम करते रहते हैं और इस संघ के माध्यम से मैं समझ पा रहा हूँ कि ये संघ भी उसी तरफ काम कर रहा है और सबसे ज़्यादा मजबूती और ज़्यादा ड्यूरेबिलिटी इसी मार्ग पर है। तो आगे हम बहुत ज़्यादा नहीं कहते हुए, मेरा नाम विपिन बिहारी कौशल है, मैं इलाहाबाद में रहता हूँ और government industrial training institute Naini Prayagraj में मैं एज ए फोरमैन कार्यरत हूँ।
जी बहुत बहुत साधुवाद सर, thank you. Uh, sir आप अपना नंबर जो है चैट बॉक्स में डाल दीजिए। अगर चैट बॉक्स में डालने आ, अगर डाल ना पाए तो आप नोट भी करा सकते हैं सर।
अच्छा अच्छा, तो नंबर तो इसमें जुड़ा हुआ है।
आप चैट बॉक्स में अपना नाम सर आपको WE THE PEOPLE में आप पहली बार आए हुए हैं, आपका हम लोग मोस्ट welcome करते हैं।
जी जी जी
दूसरी चीज ये सर कि आज WE THE PEOPLE संघ की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि आप भी समाज से जुड़े हुए हैं और हमारे समाज में समर जिसको कहते हैं, समर समाज यानी बहुजन समाज, तो इसमें लाखों की संख्या में संगठन बने हुए हैं, लेकिन WE THE PEOPLE को बनाने की, इसको एक आ, मुहिम देने की जरूरत इसलिए पड़ी कि आज हमारे समर समाज में लाखों की संख्या में संगठन है, फिर भी हमारा समाज, आ, हमारे ये लोकतंत्र, हमारा संविधान सब कुछ खतरे में है। तो हम क्या जो है इन संगठनों के माध्यम से अपने देश में सुरक्षित हैं कि नहीं हैं? जब सब कुछ खतरे में है तो इसका मतलब हम सुरक्षित नहीं हैं, इसलिए कि हम सारे संगठन में तो जुड़े हैं लेकिन एक साथ नहीं है, बिखरे हुए हैं। इसलिए WE THE PEOPLE संघ को आने की जरूरत पड़ी। तो ये WE THE PEOPLE संघ नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे समर समाज के सभी साथियों को, सभी भाइयों को एक मंच पे लाने की एक मुहिम चलाई जा रही है। इसमें आपका मोस्ट welcome है, आप जुड़े रहें और WE THE PEOPLE को सुनते रहें और अच्छा लगे तो अपने सभी साथियों को WE THE PEOPLE में जोड़ते रहें। बहुत बहुत साधुवाद sir, thank you very much.
जी डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब बहुत बहुत साधुवाद, विचार बहुत अच्छे हैं। नमो बुद्धाय, जय भीम।
जय भीम सर, जय भीम, जय भीम। ये नेक्स्ट हैंड रेज है आ, गालिया गोलिया आयुर्वेद सर, गोलिया आयुर्वेद
सभी साथियों को मेरा जय भीम। मैं वैद एस के गोलिया गाजियाबाद से हूँ सर,
जी, welcome sir.
और मैं सर बानवे बैच से हूँ। M D Ayurveda, Vastu diploma, H I V diploma और N D D Y Ayurvedic practitioner Ghaziabad में। तो दस सितंबर को डॉक्टर कंचन मैडम ने हमको इसमें जोड़ा था, तभी से हम सुधीर सर को डेली सुनते हैं, भले ही हमें दस मिनट मिले, एक घंटा मिले। तो उनके विचारों से हम बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुए सर के, कि सर का जो कॉन्सेप्ट है, बस एक अफसोस होता है, जैसे सर ने आज कहा कि पहले हमारी संख्या एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर तक आई और बीच में कुछ लोग गायब हो गए तो संख्या कम होती जा रही है।
जी
तो मैं भी इस बात से सहमत हूँ। तो मेरा मानना है कि इधर उधर की बातें ना करके, मान लो मैं ही हूँ तो मुझे चाहिए कि मैं अपने साथ दस और पंद्रह लोगों को जबरदस्ती खींच कर जोड़ूं। सुनेंगे तो सीखेंगे, सुनेंगे नहीं तो जानेंगे कैसे ये लोग। ज्यादातर साथी हैं मेरे। एक बात और कहूंगा, अगर किसी को मेरे वचन कड़वे लगे तो बुरा मत मानिएगा, छोटा भाई या बड़ा भाई मानकर छोड़ दें। हम क्या है, सुबह उठते हैं मेरे साथी लोग, जिनकी नौकरी लग गई, हाथ में सूटकेस लिया, नौकरी पे चले गए। रात को आए छह बजे, सात बजे, आठ बजे, रोटी खाई, टीवी देखा, मोबाइल पे अपना बात की दो चार रिश्तेदारों से, और उनका जय भीम हो गया।
तो हमें ये नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि जिसके पास कम समय है वो दस मिनट दे, पांच मिनट दे, एक घंटा दे, WE the people के बारे में बताए कि ये क्यों जरूरी है, क्या इसके मेन उद्देश्य ऑब्जेक्ट्स क्या हैं। और हमें दूसरा ये समझाना है कि यहाँ चंदाखोरी बिल्कुल भी नहीं है, ना एक रुपया देना है ना लेना है। और तीसरी बात, अभी मैं आजकल कुछ कार्य कर नहीं पा रहा हूँ सामाजिक, मैंने अपने लोगों की बस्तियों में जाके, ईंट के भट्टों पे, झुग्गी बस्तियों में जा जा करके मैं कैंपेनिंग करवाता हूँ। तो मेरा कहना है कि जो लोग एक्टिव नहीं हैं उन्हें हम लोग जबरदस्ती पकड़ कर ले जाते हैं, उनके लिए स्पेशल कुर्सी मेज मंगवाते हैं कि भैया बैठो तुम साथ आओगे। तो हमें चाहिए कि हम कोशिश भी करें, सर अकेले कहाँ तक करेंगे। मान लीजिए मुट्ठी भर लोग हैं, डेली हमारे आठ बजे से लेकर ग्यारह बारह बजे तक हम लोगों को समझाते हैं, अपना कीमती टाइम सब चीजें दे रहे हैं, तो हमें भी तो चाहिए कि हम सहयोग करें। दूसरी चीज सर, एक रिक्वेस्ट और करूंगा कि जब हम लोग जुड़ते हैं, और जैसे मैं भी आज नया हूं, मैं पंद्रह सितंबर से रेगुलर जुड़ा हुआ हूं कार्यक्रम से, तो हमें चाहिए कि समय की नजाकत को समझते हुए काम काम की बातें बोली जाएं और ज्यादा उस वक्त लेने की बजाय अपने अन्य साथियों के लिए भी मैं वक्त छोड़ूं। तो सर से एक रिक्वेस्ट तो मैं ये करूंगा कि हम लोग जुड़ रहे हैं, नेताओं का आपने बताया अभी, जैसे मैं गाजियाबाद जनपद से हूँ, तो कंचन मैम ने हमें जोड़ा कि गोलिया जी जुड़िए, तो मैं आयुर्वेद ज्ञानवाणी का राष्ट्रीय महासचिव भी हूँ और उसका फाउंडर मेंबर हूँ पिछले आठ साल से। तो मेरी ड्यूटी बनती है जो भी अपने जनपद के लोग हैं, मेरे जनपद में अपने डिवीजन के सैंतीस लोग हैं, तो सैंतीस में से सात को तो मैं समझा सकूं कि भाई आ जाओ, तुम्हारी नौकरियां चली जाएंगी, तुम्हारे बच्चों के हाथ में कटोरा होगा, ना तुम्हें स्कॉलरशिप मिलेगी ना मिलेगा आरक्षण। तो इस बागडोर को छीनने के लिए संविधान भी बचाना है और स्वरोजगार भी अपनाना है। और जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, स्वरोजगार करते हैं, फैक्ट्रियां हैं, कंपनियां हैं छोटी, उन्हें भी सहयोग करके आगे लाना है हमें। और एक चीज और, महिलाओं का काफी कम है, तो हम लोग जहां जिस जिले में रहते हैं या जिस सेक्टर में रहते हैं, पहले चार महिलाओं को बुलाएं, आठ को बुलाएं, दस को बुलाएं, तो उनका ब्रेन वॉश होगा, उनको कुछ समझ में आएगा। इससे क्या है, वो स्टार प्लस पे जो टाइम बिगाड़ती है ना, वो उनका कम हो जाएगा। तो मैं इस तरह से चाहूंगा कि हम लोग बनाकर एक कॉन्सेप्ट में पहले इनको जोड़ें कैसे भी। जब ही सुधीर सर की जो मेहनत है, डॉक्टर लाल सिंह जी हैं हमारे वरिष्ठ हैं, सम्मानीय हैं, सभी लोगों की मेहनत तभी सफल हो पाएगी, नहीं तो इन लोगों को माला पहनाइए और इन्हें मंच पर बिठाते रहिए, काम मत करवाओ इनसे दो धेले का।
तो मैं बस इतना ही समय लूंगा, अभी मेरे और साथी भी हैं, अपने विचार देंगे। तो सभी का मैं अभिवादन करता हूं। जय भीम सभी साथियों को।
जय भीम, नमो बुद्धाय सर। सर आप जुड़े रहिए, अपने साथियों को भी जोड़ते रहिए। सर आप अपने डॉक्टर साथियों से बात किए होंगे सर, कितने लोग एग्री हो पाए हैं WE THE PEOPLE से?
सर ये सरकारी नौकरी में चले गए हैं रिजर्वेशन से, Ayurveda वाले हैं, उन्हें ये भी नहीं पता कि अजवाइन कितनी तरह की होती है या ग्वार पत्ता।
जी sir,
बस वो सत्तर अस्सी हजार एक लाख रुपए लेके नॉन डेनिम की पैंट पहना दो इन्हें, और चौदह अप्रैल को इन्हें आलू पूड़ी खिला दो। इन्होंने सोशल वर्क नहीं करना है सर। हम लोग अपने लोगों के लिए फ्री ओ पी डी चलाते हैं, अपने समाज के लिए Free O P D केवल, कोई कंसल्टेंसी नहीं।
thank you very much sir. हाँ, बहुत बहुत साधु बहुत बहुत साधुवाद सर।
अपना नंबर चैट बॉक्स में डाल दीजिए सर।
आपके आपकी बातों से आपकी पीड़ा परिलक्षित हो रही है और इसका मैं समर्थन कर रहा हूं कि समाज के लोग जल्दी की बातों से एग्री नहीं करते हैं, अपना विवेक बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, जबकि हमारे महापुरुषों ने कहा है कि इस दुनिया में कोई अंतिम शब्द जैसा कुछ नहीं है।
जी
हम जो भी समाज के लिए कर सकते हैं उसको करके दिखाएं, इसी में सबका भला है। सभी साथियों को जोड़ना है। Welcome sir, thank you, आप आए, बहुत बहुत साधुवाद sir.
अपना नंबर अपना नंबर चैट बॉक्स में डलवा दीजिए साहब इनका।
धन्यवाद जी सर, डाल दिया, दोबारा डाल देता हूँ।
Okay, thank you sir, thank you. ये हमारे माननीय छूटन लाल जाटव साहब है जिनका हैंड रेज है, आए कृपया अपना परिचय दें। माननीय छूटन लाल जाटव साहब,
जी सर, नमो बुद्धाय, जय भीम।
जय भीम सर।
मेरा नाम लाल जाटव और पश्चिम रेलवे सूरत में नौकरी करता हूं मैं। और WE THE PEOPLE से तो मैं शुरू से ही जुड़ा हुआ हूं।
सर अपना वीडियो ऑन कर दीजिए।
और वीडियो, हाँ ठीक है सर, वीडियो
हाँ बोलिए sir, thank you, welcome.
ji sir, हाँ हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय। सर आज का जो सब्जेक्ट है वो WE THE PEOPLE के संदर्भ में संविधान, संविधान मतलब WE THE PEOPLE के लिए क्या है, तो मैं दो तीन मिनट बोलना चाहूँगा कि बाबा साहब ने जो भी संविधान में जो काफ़ी मेहनत की है इसको बनाने में, तो हमारे महापुरुषों की आइडियोलॉजी पूरी की पूरी उन्होंने उसमें रखने की कोशिश की है।
जय भीम सर।
लेकिन बाबा साहब का आंदोलन जो शुरू होता है वो मूक नायक से शुरू होता है और कहाँ पर जाके खत्म होता है, प्रबुद्ध भारत पर। तो साथ साथ में संविधान भी आता है उसके बीच में, लेकिन संविधान तो जब काम करेगा जब हम WE THE PEOPLE हो जाएंगे। तो उन्होंने उनके पैरेलल भी एक दूसरा उनका आंदोलन भी चल रहा है जिसमें बोलते हैं कि भाई ऑर्गेनाइज रहना है। अगर आप ऑर्गेनाइज नहीं हुए तो संविधान का कोई मायना नहीं है, संविधान आपके लिए काम नहीं कर पाएगा। ये बात तो आ, सुधीर राज जी भी डेली बताते ही हैं। तो मेरा यही कहना है कि जब तक आप ऑर्गेनाइज नहीं होंगे आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। वो तो जो जा चुका है वो भी वापस आ जाएगा। दो अप्रैल दो हज़ार अठारह को भी मैं खुद आंदोलन में शामिल था, देखा है हमने, और उससे हमें एक अधिकार मिल गया। तो ऐसे ही हम अगर डेली इकट्ठे होते रहेंगे तो संविधान भी हमको उतनी सहायता करता रहेगा, उतने ही हमको अधिकार वापस आएंगे। लेकिन हमको WE THE PEOPLE बनना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज होना पड़ेगा। हम ऑर्गेनाइज नहीं होंगे तो जो भी हमको जो मिला हुआ है, जो भी अधिकार मिले हुए हैं, जो भी नौकरी मिली हुई है, वो सब छिन जाएगा। दस बीस साल में ही छिन जाएगा। ये तो तीस साल तो बहुत दूर की बात है, दस बीस साल में ये सब कुआड़ा हो जाएगा। तो मेरा तो यही अपील करता हूँ मैं WE THE PEOPLE के मंच से कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें। हम तो जुड़ चुके हैं, हम हमारे तो पहले दिन से ही कंसेप्ट घुस गया दिमाग में। और मैं संगठनों से तो वैसे ही मेरे को एलर्जी है, कोई भी संगठन, हालांकि मैं S C S T employees में, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है, वो भी प्राइवेटाइजेशन को बचा नहीं पा रहा है। तो कोई भी चीज़ है, जब तक हम संघ नहीं बनाएंगे तब तक कुछ होने वाला है। तो इतना ही कहना चाहूँगा sir.
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर।
Thank you sir, जय भीम।
हाँ, आपको बहुत बहुत साधुवाद सर। जय भीम नमो होता है। ये एडवोकेट रामचंद्र सर, आप आवाज सुन पा रहे हैं?
Yes sir,
हाँ सर, नेक्स्ट साथी को बुलाइए sir.
okay, right sir,
Okay sir.
yes sir.
Sir बहुत सारे लोग कुछ नए जुड़े लग रहे हैं मुझे। मिस्टर
हाँ, जो भी आप,
कृपया जो भी नए मेंबर्स जुड़े हुए हैं कृपया
सं, मिस्टर संतोष खुट्टे, संतोष खुंटे शायद छत्तीसगढ़ से जुड़े हैं, उनसे इंट्रोड्यूस करवाइए सर।
हाँ जो भी साथी WE THE PEOPLE से संग, we the people संघ से, अच्छा बोलिए सर, बोलिए।
सर नए मेंबर्स जो भी है प्लीज अभी किसी का अपने हाथ ऊपर करिए और बोलिए प्लीज, या डायरेक्ट बोल सकते हैं सर। जो नए लोग आए हुए हैं प्लीज किसी का हाथ ऊपर उठा लिए है, कृपया अपना माइक खोल के परिचय दे सकते हैं। आप नए लोगों से अनुरोध है कि आप अपना माइक खोल कर अपना परिचय दें, या जो जो भी भाई बहन बोलना चाहते हैं।
संतोष खुट्टे जी, आप अपना परिचय दीजिए, परिचय दीजिए।
जी सर, मैं संतोष कुटे। मैं हाँ सर, छत्तीसगढ़ से बोल रहा हूँ सर। मैं संतोष कुटे।
यस सर, बोलिए सर, बोलिए।
हाँ बोलो ना बेटा, बोलो ना।
मैं सर बलरामपुर जिला में रहता हूँ सर।
बहुत बढ़िया, क्या करते हो बेटा आप?
मैं सर अभी तो बेरोजगार हूँ सर। मैं संविदा कर्मचारी था,
अच्छा,
तो संविदा हम लोग का एक्सटेंशन नहीं बढ़ा है सर।
किस विभाग में काम करते हैं आप?
अभी तो फिलहाल मैं वही स्वास्थ्य विभाग में था,
अच्छा,
तो अभी एक्सटेंशन हम लोग को नहीं बढ़ाया सर।
को क्या पद में काम कर रहे थे आप?
मैं डाटा एंट्री ऑपरेटर था।
अच्छा अच्छा, आपको ये लिंक किसने दिया आपको बेटा?
ये गीता रवि जी है।
अच्छा,
हाँ,
गीता रवेल,
गीता रवि।
गीता रवि, अच्छा, अभी जुड़ी हुई है?
हाँ सर। हाँ हाँ, जुड़ी होगी, पता नहीं अब मैं ध्यान नहीं दिया हूँ जुड़ी है कि नहीं, नंबर तो मेरे को वही दी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलो बने रहो, तुम्हारे काम आएगा, जुड़े रहोगे तभी तो तुमको कुछ ताकत मिलेगा, है ना बेटा?
हाँ जी सर, जी सर, जी सर,
और अपने दोस्तों को जोड़ो, मैं पूरी कोशिश करूंगा तुम्हारे संविधान नियुक्ति को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है?
जी सर, जी जी सर, जी सर,
आप जुड़े रहेंगे, आप सुनते रहेंगे तो आपको बहुत ताकत मिलेगी, बहुत सारी
हाँ,
जी सर,
जानकारी आपको हिम्मत बढ़ेगी। जुड़े रहिए आप।
जी सर। मैं इससे पहले भी इससे पहले भी मैं संविदा से और निकला हुआ हूँ सर।
thank you.
अच्छा,
अच्छा, आप अपना अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए सर।
जी सर, जी सर,
हाँ, हम लोग आपसे बात करते रहेंगे। आप डेली जो है जूम मीटिंग पे WE THE PEOPLE से जुड़िए, अपने साथियों को जुड़िए, अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए सर।
जी सर, जी सर,
बहुत बहुत साधुवाद सर। नेक्स्ट जो भी साथी है हमारे, ये ऋषि Ambedkar साहब हैं जिनका हैंड रेज है।
okay sir.
Please come and give your introduction.
जी
आप आइए सर, अपना परिचय दीजिए।
इनका हो गया सर,
ऋषि Ambedkar सर।
नहीं हो तो गया मेरा इंट्रो जी इंट्रोडक्शन हो
इनका हो गया
अच्छा, thank you sir.
गया, लेकिन हो
सर, इनका हो गया।
हाँ, okay sir, okay, thank you, thank you.
गया,
Swami
Next
लेकिन कुछ
sir,
साथी,
कहना था सर, कुछ कहना था मुझे।
स्वामी सर,
अच्छा कहना है, आइए सर, welcome, बोलिए।
जी सुधीर राज जी ने जो मेरे को बताया, मेरा कॉन्सेप्ट वो क्लियर था संविधान के बारे में, लेकिन बार बार जो टॉपिक उठ रहा था इस वजह से मैंने बोला कि शायद क्लियर हो जाए, लेकिन मेरा ये कोई नहीं था कि किसी को कोई चोट पहुंचे। संविधान के बारे में बार बार कहा जा रहा है कि संविधान खतरे में है, ये तो दिख रहा है चौदह से पहले से संविधान खतरे में है, वो सभी को लग रहा है संविधान खतरे में नहीं है, संविधान खत्म हो चुका है इस टाइम, ये क्लियर है सभी को। लेकिन बार बार उसी को रिपीट करना शायद मेरे को समझ में नहीं आया क्यों कर रहे थे लोग।
आम्बेड
और तीस जून से मैं जुड़ा हूँ, तीस जून से जुड़ा हूँ आपके बी the, अपने WE THE PEOPLE से, और एक ग्रामीण क्षेत्र से, एक किसान फैमिली से हूँ, ज्यादा शिक्षित नहीं हूँ, लेकिन इतना तो हूँ कि अपने बारे में अच्छा और बुरा समझ में आता है।
Ambedkar जी यहाँ पे किसी,
बाबा साहब की उस विचारधारा को लेके चल रहा हूँ, तभी अपने नाम के आगे Ambedkar लगा हुआ है, और कोई कारण नहीं है।
राही जी, किताबें बाबा साहब की जितना ज्यादा रखेंगे आप पढ़िए, आप साहित्य बाबा साहब का साहित्य आप रखिए और बाबा साहब पढ़ेंगे तो आप
बाबा साहब बाबा साहब का साहित्य तो मेरे घर में लगातार लोग पढ़ते हैं और पढ़ के मुझे बताते हैं, मैं भी पढ़ता हूँ। और आजकल सोशल मीडिया पे काफी कुछ ऐसा है, सुधीर राज जी ने इतना कुछ डाल रखा है कि आपको पढ़ने से ज्यादा वो कॉन्सेप्ट मिल जाता है देखने के लिए, और वो मेरे लिए बहुत बेहतर है।
बहुत अच्छी बात है। एक तरफ बाबा साहब की ज्ञान को रखिए, दूसरी तरफ बुद्ध को जानिए। बुद्ध ने panchseela पे बात की है, panchseela बहुत ही हिम्मत देगा आपको। panchseela पे चलने की कोशिश करिए। आचरण मेन है, आचरण पर अगर आप चलेंगे तो आप हर जगह आपको बल मिलेगा। आपको सरकार सहायता दे, कोई सहायता दे ना दे, लेकिन आचरण एक ऐसी चीज है, panchseela जो दिया है बुद्ध ने, बहुत ही उससे आपको इतना बल मिलेगा, हर चीज से फाइट कर पाएंगे, हर चीज से लड़ पाएंगे आप। panchseela पे जाइए, क्योंकि बाबा साहब जब पढ़ेंगे तो बाबा साहब जो है से आप जानेंगे बुद्ध को, बुद्ध को जाना चाहिए, पढ़ना ही पड़ेगा आपको। जब बुद्ध को जानेंगे तो आप panchseela को जानेंगे। panchseela में बहुत ताकत है, बहुत आत्मबल है। panchseela क्या कहता है? नैतिकता, नैतिकता पे लेकर जाता है। बुद्ध जो है पूरा नैतिकता पे लेकर जाता है। बाबा साहब ने जो संविधान दिया है, बाबा साहब का जो अध्ययन है, बाबा साहब की स्टडी है, दुनिया में उस समय उतना बड़ा विद्वान कोई नहीं था, उनकी इतनी सारी भाषाओं पर पकड़ थी। उन्होंने इस देश की जो प्रॉब्लम थी, बेसिक प्रॉब्लम को उन्होंने निकाल के डायग्नोज करके एक संविधान के रूप में उन्होंने सारे आर्टिकल दे दिए हैं, और वो आर्टिकल दे तो दिए हैं, लेकिन बाबा साहब उस समय भी कहा था कि संविधान अकेला कुछ नहीं कर सकता अगर उसको चलाने वाले की नीयत ठीक नहीं है। तो नीयत ठीक नहीं है वो अभी जाने दीजिए। अभी फिलहाल आप संविधान के लिए इसलिए WE THE PEOPLE जो कंसेप्ट बनाया गया है, WE THE PEOPLE लोग लगे हुए जुड़िए। इसके अलावा अभी हमारे हाथ में यह है कि जितना ज्यादा बुद्ध की panchseela पे चले, बुद्ध को जाने, अपना आचरण ठीक रखिए, आप करुणा मैत्री पे जानिए, वो हिम्मत रखिए, वो कोई नहीं छीन सकता आपको। उससे आप हर चीज लड़ने की सहायता मिलेगी आपको। बाबा साहब को जानेंगे तो बाबा साहब के माध्यम से बहुत सारे जो राइट्स हैं, बहुत सारी जो हमारी ड्यूटीज हैं, वो हमको समझ आएंगी। इसलिए आप दोनों को रहिए और जुड़े रहिए, धीरे धीरे कई सारी जानकारी आपको मिलेंगी। हमें पूरा यकीन है जो कमिटेड विद पीपल के मेंबर्स हैं बहुत बढ़िया ढंग से एक्सप्लेन करते हैं। अलग अलग स्पीकर जो आते हैं उनके उनका खुद का अनुभव है धम्म के ऊपर और संविधान के ऊपर, हर रोज कई नई जानकारियां मिलती रहेंगी आपको। इसलिए हिम्मत मत हारिए और आप आगे बढ़िए और लोगों को जोड़िए इसके लिए। धन्यवाद।
नहीं, बाबा साहब का उन्नीस सौ छप्पन का संदेश हमको याद है, वो हमें सुनने को मिल गया है, तो बुद्ध में कन्वर्ट होना है वो हम हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि जो संविधान खतरे में है वो खतरे में हम लोगों की वजह से है। जब हम वो एक जगह एकत्र या इकट्ठा नहीं होंगे तो संविधान की ताकत किसी और के पास जाएगी, वो इस टाइम है। जब हम किसी
हाँ, इसीलिए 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 राही जी, इसीलिए जो है अभी ये हमारा प्रोग्राम WE THE PEOPLE चल रहा है और इसमें अलग अलग अभी चल रहे हैं, कई सारी चीजें हैं, वो मेरा ख्याल अभी एक्सप्लेन कर पाना मुश्किल है। अब बुद्ध पीपल में लोग कमिटेड लगे हुए हैं रात दिन कि आगे कैसे डाइवर्ट करना है, आगे कैसे लेके जाना है, इसको किस स्टेप में कैसे कैसे मोड़ इसको मोड़ना है, इसमें कोई शक नहीं है। WE THE PEOPLE platform जो हर आदमी की जरूरत है यहाँ पे, इसमें जो सत्तर अस्सी परसेंट लोग जो चाहते हैं उनके लिए WE THE PEOPLE platform पूरा करके देगा। इसके लिए हिम्मत रखिए, जुड़े रहिए आप।
जी thank you sir, मैं जुड़ा हूँ, मैं तो यही हूँ, मैं कहाँ जाऊँगा।
बिल्कुल, बस मेरी बार बार ये गुजारिश है, ये किताबें आप है तो ठीक है, नहीं तो और भी किताबें घर में लाइब्रेरी बनाइए, लोगों को प्रमोट करिए बुक्स।
एडवोकेट रामचंद्र जी,
अभी कल कल काफी अच्छी चर्चा हुई थी, अगर आप जुड़े होंगे कल बहुत अच्छी बातें पाली भाषा के ऊपर हुई हैं, बुद्ध के सम्राट के बारे में जानकारी मिली है, कई सारी जानकारियां आपको मिलती जाएंगी जो आपको हिम्मत बढ़ाएंगी, आपको आगे बढ़ने में मदद करेगी। हमें पूरा यकीन है we the people platform जो है आगे बहुत आगे जाने वाला है। अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी जस्ट शुरुआत है, अभी बेस बनाने में टाइम लग रहा है, चीजों को लोगों को समझाने में। देखिए हर बात को समझाने के लिए सुधीर जी को आना पड़ता है, हमारे लाल साहब को आना पड़ता है, कई सारे कमिटेड लोग हैं, उनके पास बहुत सारे और भी काम है, बहुत सारी चीजें उनके उनको उनके दिमाग में है, उनको करना है। इसके लिए हम आप सबको आना पड़ेगा आगे और ये टेक ओवर करना पड़ेगा, तब उनके लिए समय मिलेगा और दूसरा काम कर पाएंगे। अभी जो मीटिंग हुई दिल्ली में, जो प्रैक्टिकल मीटिंग हुई है, ऐसी कई सारे राज्यों में और जिलों में होनी है। इस सब के लिए हम सबको तैयार होकर कोऑपरेट करना है। WE the people क्या चाहता है, WE the people हमसे क्या उम्मीद करता है, हमको कोऑपरेट करना है। और इसलिए हम जुड़ते और जोड़ते रहें और लोग आते रहेंगे, अपनी हिम्मत को बनाए रखें, हमें पूरा यकीन आगे हम बहुत आगे जाएंगे, आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद
एडवोकेट रामचंद्र रामचंद्र सर, ये परिहार सर कुछ कह रहे हैं।
जी सर।
एडवोकेट साहब ठीक है, ये ऋषि Ambedkar जी पुराने साथी है, चलो इनको थोड़ा यही कंफ्यूजन है कि बार बार ये संविधान खतरे में है, ऐसी बात क्यों कह रहे हैं, तो लेकिन ये तो चलो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है, कोई इश्यू नहीं है, इसको सबको पता है और आप पुराने साथी आपको पता भी है सब कुछ, तो thank you आपने चलो जो क्वेश्चंस वगैरह किए हैं, कोई बात
हाँ, सुधीर राज ने क्लियर कर दिया, सुधीर राज ने क्लियर कर दिया सर, संविधान खतरे में नहीं, लोग हम लोग
ये
और एक मेरी रिक्वेस्ट है, अपने रत्तीलाल देसाई जी है, और ये दो तीन दिन से मैं चाह रहा था इनको पाँच सात दस मिनट तक इनकी थोड़ी बात सुने, क्योंकि इनका इनका थोड़ा टाइम लेट हो जाता है, फिर ये बात नहीं कर पाते थोड़ा इनकी सेहत के हिसाब से, तो एक बार
खतरे में हैं।
सर ये
इनको प्लीज इनवाइट करें।
सर यस सर, अनुरोध है आप अपने विचार रखें।
हाँ हाँ बोलिए सर, वकील साहब बोलिए।
नहीं देसाई सर से अनुरोध अगर है प्लेटफॉर्म पे, देसाई सर से अनुरोध है कि बात आए प्लेटफॉर्म पे और अपने विचार रखें। देसाई सर हैं भी ऑनलाइन?
है है अभी है, नहीं तो फिर ज्यादा लेट होने से फिर
मैं उनसे पर्सनली फोन करके बात करता हूँ सर, मैं एक बार जस्ट I think.
है यहीं पे है, आप सुनो ना, है यहाँ है, मैं देख के बात कर रहा हूँ, मुझे पता है।
जी सर, जी
नमो
हाँ
सर,
बुद्धाय,
Motilal Desai sir, welcome sir, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आइए बोलिए सर।
नमो बुद्धाय।
जय भीम सर, नमो बुद्धाय।
जय भीम सर, जय भीम, मोहब्बत है सर।
बोलिए सर बोलिए।
देखिए देखिए अभी हमारी शुरुआत है और जो लोग जुड़े हैं, कुछ लोग पहले जुड़ गए हैं, कुछ लोग अब जुड़ रहे हैं। शुरुआत अच्छी है और सुधीर राज जी बहुत ही अच्छा मार्गदर्शन मिल रहा है, डॉक्टर लाल सिंह जी का भी मार्गदर्शन मिल रहा है, परिहार साहब का भी मार्गदर्शन मिल रहा है। धीरे धीरे काम आगे बढ़ेगा।
और मुझे लगता है कि हम लोग सही ट्रैक पे है, आगे जाके और काम बढ़ेगा। और मैं भी तो लर्नर हूँ, मैं भी आके बैठता हूँ, सुनता हूँ, सबकी बातें सुनता हूँ, तो पता चलता है कि हमारे बीच में जो लोग हैं उनके ख्यालात कैसे हैं, क्या सोचते हैं। और एक बात है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कैसे जोड़े और उस जो जुड़े हुए लोग हैं, जो जुड़ते हैं हमारे साथ, उनको हम कैसे अपने संघ के साथ बांध के रखें। इसके लिए एक पद्धति थी जो पहले चल रही थी, बुद्ध के समय में चल रही थी, गण पद्धति बोलते थे उसको, गट पद्धति भी बोलते थे। जो आर एस एस ने अपना लिया है, वो आर एस एस जो है उसने ज्यादातर बातें हमारे बुद्ध की जो संघ था और बुद्ध के समय में जो शब्द थे उसी को रखा है अपने साथ। इसमें आप देखेंगे कि आर एस एस की जो शाखाएं चलती है उसमें भी वो हर शाखा के अंदर एक कार्यवाह होता है, एक मुख्य शिक्षक होता है। वो मुख्य शिक्षक और कार्यवाह के नीचे अलग अलग गण होते हैं। बालों के गण अलग होते हैं, तरुणों के गण अलग होते हैं, प्रौढ़ों के गण अलग होते हैं। और इनको खेलते खेलते इन्होंने क्या सिस्टम अपनाई है कि छोटे बच्चों को खिलाओ और खेलते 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 उनको अपने विचारधारा के जो गीत बने हैं उन्होंने, जो उन्होंने राष्ट्रभक्ति के नाम पर जो गीत बनाए हैं वो गीत गाए जाते हैं उनके बच्चे को, वो गीत कंठस्थ हो जाते हैं छोटे छोटे बच्चों को, और वो लोग ये सब कुछ करते हैं। मेरे ख्याल से अच्छा विचार है हम लोग जो कर रहे हो। अभी ऑनलाइन हम लोग हर रोज संवाद करते हैं एक दूसरे के साथ, इससे भी ये, ये भी चलना चाहिए, ये भी ठीक है आज के जमाने में। पर साथ में हमको जिस जिस शहरों में, जिस जिस नगरों में कुछ हमारे सक्रिय कार्यकर्ता बन जाए तो उनको कुछ जिम्मेवारी देनी चाहिए संघ बनाने की। अभी तो हम संघ ही बना रहे हैं और संघ बनना है, और उसके लिए छोटी छोटी बातें और हर हर नगर में, हर महानगरों में, हर जिलों में अगर हमारा संघ बनता ही जाएगा और कुछ जिम्मेवारी भी किसी लोगों को दी जाएगी। हम जानते हैं कि हमारे यहाँ कोई प्रधान नहीं है, हम सब कलेक्टिव लीडरशिप की बात करते हैं, सुधीर राज की वो सही है, कलेक्टिव लीडरशिप ही होनी चाहिए हमारी। जो बुद्ध के समय में भी संघ बनता था और काम करते थे। तो मैं समझता हूँ कुछ इस पे भी चिंतन मनन किया जाए और जो हमारे साथ एक बार आ जाता है वो जुड़ के रहे। एक ही एक बात जो चलती रहेगी तो कुछ कोई भी लोग होगा तो वो धीरे धीरे सोचेगा कि ठीक है ये तो हर रोज यही बातें चलती रहती है, तो फिर बाद में जुड़ेंगे, बाद में निकल जाएंगे, बाद में जुड़ेंगे। तो उसके वजह से कुछ लोग जो कंटिन्यू दो तीन महीना हमारे मीटिंग में आते हैं उनको थोड़ा चिन्हित किया जाए तो ये लोग नियमित आते हैं तो उनको कोई संगठन के साथ जोड़ा जाए, ऐसा मैं मानता हूँ। कुछ कुछ सिस्टम तैयार की जाए, बस यही मैं कहना चाहता हूँ। धन्यवाद। नमो बुद्धाय।
धन्यवाद, बहुत
Thank you very much sir, बहुत बहुत साधुवाद। हाँ वकील साहब बोले सर।
साधुवाद।
हाँ रामचंद्र सर बोलिए।
हाँ सर, सर बहुत बढ़िया सजेशन दिया है रतिल देसाई सर, और हमें पूरा यकीन है ये अपना सहयोग सुदीप पीपल को देते रहेंगे। आपके पास बहुत अनुभव है, आपका बता दूं परिचय, आप बहुत ऑनेस्ट हैं, बहुत संघर्षशील है, उन्होंने अपने उसको अपने उसूलों को कभी छोड़ा नहीं, और ये देश के लिए बहुत बड़ी संपत्ति है। इनकी स्वास्थ्य की मैं बहुत ही कामना करता हूँ कि स्वस्थ रहें, कुछ उनको स्वास्थ्य की समस्याएं हैं और इनका अनुभव हम सबके लिए बहुत ही आवश्यक है। मेरी गुजारिश है देसाई सर से कि अक्सर अपने विचारों को विद प्लेटफॉर्म पे पाँच मिनट दस मिनट देते रहें, इससे हम सब लाभान्वित होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा बहुत डॉक्टर स्वामी सर, यकीन आप सब लोग जो बहुत सजेशन ये भी आया कि जो लोग सजेशन देते हैं वो सजेशन लिखते रहे आप लोग चैट बॉक्स में। मेरा ख्याल एक डायरी बनाया और उसके ऊपर हमको काम करना है। किसी को कोई भी क्वेश्चन आता है, कोई सवाल आता है, उस पर हम पाशु लेकर के उस पर उसके, क्योंकि हर आदमी अपने विचारों से अपने एक्सपीरियंस से वो एक्सप्लेन करता है, तो वो हमको देखना है वो क्या कहना चाहता है बेसिकली। कभी कभी क्या होता है, फेस ऑफ the record सामने जो कहना चाहता है उसके पीछे भाव कुछ और होता है, वो पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है। तो इसके लिए आ, हमें इस बात का हमें भी दुख है, मैं जो कह रहा हूँ बहुत ज्यादा, मैं इतना ज्यादा इन्वॉल्व नहीं हो पा रहा हूँ, और हमें शायद हम कोशिश करेंगे और ज्यादा इन्वॉल्वमेंट हो, क्योंकि हमें और डीप में जाना है। WE the people को ले जाने के लिए कोई और नहीं आएगा, हम सबको मिलकर काम करना होगा। तो हम लोग जितना ज्यादा काम करेंगे, हम स्पेशली मैं, मेरा ख्याल मेरा को अधिक, जैसे मैं अपनी बता दूं कि मैं, मेरा ऑफिस है घर के पास में ही, और मैं एज ए काउंसलर जो मैं काम ज्यादातर मैं लोगों को प्रॉब्लम निकाल देता हूँ, और कोशिश ये रहती है कि कोई भी क्लाइंट आए, कोई भी आए, तो बाबा साहब बुद्ध की बातें आती ही काउंसलिंग में, और ज्यादातर सोल्यूशंस मैं उसके ऊपर उसी बेस पर देता हूँ। और ये हमें इसका फायदा हमें किताबों से हुआ है। मेरे पास बहुत सारी बुक्स है, और लेकिन इस मैसेज मिशन को ले जाने के लिए जो मैसेज अभी भी the people तैयार किया गया है, बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है कि बहुत आगे लेके जाना है, बट इसमें बहुत कुछ काम करना बाकी है। अकेले जो कुछ कमिटेड लोग हैं, इनका हमें इनको फ्री करना पड़ेगा, नई जनरेशन को, हम इवन मेरे को भी आगे आना होगा, तो ये लोग कुछ आगे सोच के आगे काम कर पाए और नए नए लोगों को मौका दिया जाए। बहुत अच्छा रतिलाल जैसे ने बताया, नए बच्चों को किस तरह कोई संस्था उनको तैयार करती है नई नई बात, क्योंकि क्या होता है बच्चे कच्चे होते हैं, रॉ होते हैं, उनको बचपन में कोई बात डाल दी जाए तो वो भूलते नहीं है, उनको तैयार किया जा सकता है। तो इस तरीके से अलग अलग प्लेटफॉर्म, अलग अलग तरीके से, अलग अलग सोच से लोग तैयार करना होगा। छोटी छोटी बुक्स, छोटी लिटरेचर्स, बहुत अच्छा अनुभव मेरा ख्याल लोगों को लेकर के तैयार किया जाए। कल जैसे चर्चाएं हुई, कई सारी किताबें, मेरी गुजारिश है विद the people platform से कि जो उपयोगी किताबें हैं, जो लगता जरूरी है, मैं उसके लिए हमेशा मैं शौकीन रहा हूँ किताबों का। जो भी बुक्स हैं अवेलेबल हैं, मैं विद खर्च के साथ मैं हमेशा मैं चाहूंगा हमें हमारे आते रहे मेरे ऑफिस में, मैं एड्रेस दे दूंगा। और ज्यादा से ज्यादा किताबें मैं मैक्सिमम प्रमोट करता हूँ। मेरा ज्यादातर मेरी स्ट्रेंथ है बुक्स प्रमोशन की, तो बुक्स प्रमोट करके मैं उनको फीडबैक भी लेता हूँ, भैया आपने पढ़ी क्या। जैसे बुद्ध एंड dhamma बुक मैंने काफी प्रमोट किया है, और जो मैं ऑफिस में मैंने हमेशा किया, अगर आप नहीं दे सकते पैसे तो आप लेके जाइए, बट आप पढ़िएगा जरूर। तो मैं कोशिश करता हूँ कि पूछता हूँ भैया आपने पढ़ी क्या, बुद्ध में क्रक्स क्या है, बुद्ध एंड dhamma जो बाबा साहब ने लिखी है, धम्म क्या है, अधम्म क्या है, सधम्म क्या है। तो बाबा साहब ने कितना बढ़िया उसमें अलग अलग टॉपिक एक एक पेज मेरा ख्याल दस बार बीस बार पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि तब वो समझ में आएगा। क्योंकि हमेशा मैं कहता हूँ सर कि कुछ समझने के लिए समझ चाहिए, और वो कुछ समझने के लिए समझ नहीं है तो समझेगा कैसे। तो वो समझने के लिए सर मेरा ख्याल जितना ज्यादा बाबा साहब को पढ़ेंगे, बुद्ध को पढ़ेंगे, हमारे महापुरुषों को पढ़ेंगे, मनन करेंगे, उतना ज्यादा हम आगे बढ़ पाएंगे। तो हमें पूरा यकीन अभी पीपल को काम करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए लोग चाहिए, लोगों से भी the people बढ़ेगा, लोगों से संविधान की संविधान की रक्षा होगी। तो WE the people को स्ट्रांग बनना पड़ेगा। WE the people संविधान क्या करता है, इंपावर करता है। इंपावर करने के लिए हमको हमको जानकारी ले, ले, लेनी होगी, आर्टिकल्स क्या है, वो कैसे काम करता है, हम कैसे किसी हेल्प कर सकते हैं। जैसे मैंने सुना कई लोग इसमें आए हैं, ओम प्रकाश जी जो होम मिनिस्ट्री से है, कई धम्म के हमारे रमेश काटके जी है, यू एस लाल जी है, प्रयाग जी तो हमेशा कमिटेड हैं, और हमारे सीनियर जय भगवान जी मैं देख रहा हूँ, बहुत अनुभवी लोग हैं, इनके अनुभव बहुत अनुभव है और बहुत सारे लोग जो कह नहीं सकते लेकिन उनके अनुभव, उनके भावनाओं से हम समझ सकते हैं कितना काम किया है, क्योंकि आज जो कुछ भी हमें मिला है इसमें कोई शक नहीं है, जो हम आज यहाँ पहुंच पाए हैं, बाबा साहब गडराज यहाँ तक मिली है, उसके लिए बहुत किया है उन लोगों ने काम किया है। मैं एक छोटा उदाहरण दूंगा आपको। मैं जब वेलस्पन स्टील गांधीधाम में था, वहां पर मौका मिला गांव में जाने के लिए, और गांव में आपको बता दूं कि बहुत सारे जो विचारधारा के लोग रात को दो दो तीन तीन बजे तक बैठा करते थे और खाना भी नहीं खाते थे कि नहीं साहब ये विचारधारा इतनी अच्छी लगती है सुनने में, क्योंकि पढ़े लिखे लोग ज्यादा नहीं है लेकिन सुनते रहते थे लोग। तो ये विचारधारा यहाँ तक आई है, लोगों ने बहुत काम किया है, तो उन सब का शुक्रगुजार है विद पीपल, हम सब उसके गुजार रहे हैं, हम इसको लेके जा रहे हैं, लेकिन आगे कैसे इसको डाइवर्ट करके बेहतरी लेके जाए, हम कैसे फाइट कर पाए, क्योंकि एक संस्था जो काम कर रही है वो अन्याय के ऊपर, असमानता के ऊपर, साम दाम दंड भेद के ऊपर, तो उनको न फेस करके हमको अपनी लाइन कैसे बड़ी करनी है, हम न्याय कैसे पा सके, हम सदाचार कैसे बढ़ा सके, हम अपनी बुद्धि को कैसे डेवलप कर सके। बुद्ध ने हमेशा कहा है कि जो युद्ध संगत है, जो बुद्धि संगत है, जो न्याय संगत है, उस पर काम करना है। बाबा साहब ने चीजें निकाल के रख दिया हमारे पास लिटरेचर, इसलिए बुद्ध को पढ़ना, बाबा साहब पढ़ना जरूरी है, साथ में बुद्ध को जाना जरूरी है। इसलिए जो मैंने देख रहा हूँ कि जो लोग vipassana किया हुआ है, meditation किया हुआ है, वो काफी न्यायशील पूर्ण से काम बात करते हैं और बहुत अच्छे ढंग से बात कर पा रहे हैं। तो ये सब कंबाइंड एफर्ट, इसका लोगों ने उपयोग किया है, यकीन मानिए। जो बाहर की दूसरी जो संस्थाएं हमें गुमराह करना चाहती है, वो लोग इसका पूरा उपयोग कर रहे हैं, हम उसका उपयोग प्रॉपर नहीं कर पा रहे हैं। तो हम हमारे लोग कैसे अच्छा उपयोग कर पाए, कैसे उन तक बात पहुंचाई जाए, उन तक कैसे पहुंचा जाए। हमें बहुत खुशी है कि आज रतिलाल जी को मैं देख पा रहा हूँ। आपका हमें सर बहुत सहयोग जरूरत है, आपका अनुभव बहुत जरूरी है। जब भी आपको समय पांच दस मिनट भी पांच मिनट बोलेंगे तो हम लोग की बहुत उपयोगी होगा। बाकी सुधीर जी तो बहुत कमिटेड है, हमें पूरा यकीन है, उनके वीडियोज हैं, आप सब लोग सुने और लिटरेचर जितना ज्यादा हो सके। मेरी आप सबसे दोबारा गुजारिश है कि हमें बुक्स जो भी अवेलेबल है हमें भेजिए, मैं उनका खर्च के साथ मैं एडवांस में भेज सकता हूँ जो भी अवेलेबल है, क्योंकि मैं ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करता हूँ बुक्स, मैं बड़ोदरा में अपने ऑफिस में रखना चाहता हूँ। और इसी के साथ अपना विचार समाप्त करता हूँ। धन्यवाद, जय भीम।
Thank you sir.
Sir आज एक सवाल खड़ा हो रहा है मेरे दिमाग में, मैं सुधीर सर से पूछना चाहता हूँ कि we the people का मिशन, we the people का मिशन किस स्तंभ पर खड़ा हो रहा है?
Yes sir. जी सर।
We the people में क्या कि क्या स्तंभ है कि बाबा साहब Ambedkar के मिशन को आगे बढ़ाया जाए? जैसे कि बाबा साहब Ambedkar का मिशन लोग कहते हैं शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो। इसके अलावा हमारे we the people में हमारे क्या क्या स्तंभ है जिस पर हम काम करें और मिशन को आगे बढ़ाएं? कृपा करके विस्तार से समझाने की कोशिश करें। जय भीम।
हाँ मुकुंद जी, मुकुंद जी आपने प्रश्न बहुत बढ़िया उठाया है, बहुत अच्छा प्रश्न किया है। मेरा मानना है कि सर जो पढ़े लिखे समाज है, इसमें मैं भी मानता हूँ, जो थोड़ा बहुत जो पढ़ गया हूँ, मैं एयरफोर्स में रिटायर्ड हूँ और मैं वकालत करता हूँ बड़ौदा में। मेरा ख्याल हम सब की मैं अपनी ड्यूटी प्रॉपर नहीं निभाया हूँ या पढ़े लिखे लोग नहीं निभा रहे हैं।
उनको और आगे आना पड़ेगा, उनको और अपने जो तन मन धन जो भी दे सकते हैं उनको ज्यादा काम करना होगा, क्योंकि हमारा जो समाज है निरक्षरता का शिकार है, ज्यादातर आबादी हमारी सर्वाइवल के लिए गुजर रही है, रात दिन काम करते रहते हैं, उनके पास वक्त नहीं। जैसे बीच में हमारे गुलेरिया, वो गुलेरिया वो आयुर्वेदा के डॉक्टर साहब आए थे, उन्होंने बताया कि हमारे ज्यादातर लोग हैं काम करें, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नौकरियां तो मिल गई है सरकारी, लेकिन काम नहीं करना चाहते या, या इस विचारधारा में उनके पास उनको सोच नहीं है, तो वो उसके लिए मेरा ख्याल ये ये जुनून पैदा करना होगा। और ये ये जो वीडियोज डाले हैं सुधीर राजन ने, बहुत बढ़िया उन्होंने वीडियो डाले हैं, उनको जितना ज्यादा प्रमोट करेंगे, जितना पढ़ेंगे लोग, क्योंकि एक लाइन या एक शब्द किसी को दिमाग में आ गया तो वो जुनून ही बन जाएगा, और वो जुनून चाहिए काम को करने के लिए। जरा सोचिए आप, मैं एक बहुत ध्यान सुनिए, जरा सोचिए, अकेले तथागत गौतम बुद्ध ने ढाई हजार साल पहलों में बिना ज्यादा बोले हुए कम से कम शब्दों में कितने ज्यादा अपनी विचारधारा को देखे गए। जरा सोचिए बाबा साहब को कितनी विपरीत परिस्थिति परिस्थितियों में जब हालात बहुत खराब हो गए थे, बुद्ध की विचारधारा लगभग समाप्त हो चुकी थी, उन्होंने अपने विजडम के बल पर, अपने विवेक के बल पर, अपनी बुद्धि के बल पर कितनी मेहनत उन्होंने रात दिन लिखना पढ़ना पढ़ना लिखना सारा कुछ छोड़ के।
सर ये रा, रामचंद्र सर, रामचंद्र सर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अपनी बात को संक्षिप्त में रखें, क्योंकि और भी साथी वेट कर रहे होंगे।
जी सर, सर
सर मैंने जो पूछा उसका जवाब मुझे मिला नहीं।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक।
हमारे we the people का मिशन स्तंभों पर खड़ा है। जैसे कि मेरा मेरा मानना है, पहला तो शिक्षित, दूसरा आर्थिक, तीसरा सामाजिक, चौथा राजनीतिक और पांचवा धार्मिक। तो हमारे क्या स्तंभों पर हम काम कर रहे हैं, और अगर काम कर रहे हैं तो उसका बेनिफिट।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर स्वामी जी, अच्छा एक तो आप थोड़ा रिक्वेस्ट कर लें, कोई साथी इंट्रोडक्शन से रह रहे हैं तो
सर जी सर। हाँ आ, आ, हाँ जो भी
अपना हैंड रेज कर दें, खासकर नए जो साथी हैं तो।
हाँ जो भी साथी
और जो मुकुंद बंसोड़ जी जो बात कह रहे हैं उसमें ये माने कि इसका सबसे बड़ा काम यही है कि यूनाइट होना, इकट्ठा होना, जिसके लिए हम हमारा मेजर जो फोकस है यही है, इकट्ठे होना, न कि जैसे कहने की बात है संगठन बनाना। संगठन ठीक है, लेकिन उन संगठनों का संगठन संघ बनाना, उन सबको साथ आना, वो मेन काम है। वो साथ आ जाएंगे तो जो वो और बात जो कह रहे हैं वो सब उसके बाद की बातें हैं। अगर वो साथ नहीं आएंगे तो हम बात करते रहें, चाहे जब इकट्ठे नहीं होंगे, जब आपकी वो यूनिटी नहीं होगी, पावर नहीं होगी, तो आप उस बातों से कोई वो नहीं है। और वो नहीं साथ आ रहे तो हम लोग साथ आ रहे हैं। हम अगर we the people है जिनको ये अब शंका हो रही है, तो हम जब इकट्ठे हो रहे हैं तो हम हमारा संघर्ष है एक किस्म से, तो वो भी उसका सॉल्यूशन है। फिर अगर हमारे संगठन नहीं आ रहे तो संगठन के जो सदस्य हैं वो इकट्ठे हो जाएं, कोई बात नहीं है। संगठनों के जो पदाधिकारी या कोई नहीं मानने को तैयार, या उनका अपना जो भी स्वार्थ है या जो भी तरीक जो भी कारण रह रहा है, तो वहाँ के उनके लोग हैं, हम हम we the people है, वो सब हम इकट्ठे हो जाएं, इकट्ठे होंगे तो हमारे बाकी काम अपने आप होंगे।
आपकी बात सही है सर, बिल्कुल अच्छा है, लेकिन अगर किसी कार्य को करने के पहले उसकी रूपरेखा अगर क्लियर नहीं हो तो हमको सम, लोगों को समझाने में तकलीफ होती है कि हम काम।
नहीं वो ठीक है, जो रूपरेखा पहले बना के जो बात करते हैं वो अभी तक चल रहा है, जो भी संगठन बनता है वो बनता है, वो सब रूपरेखा बना के फिर अपने पास आते हैं। लेकिन हम रूपरेखा जब संघ थोड़ा ठीक हो जाएगा, जब इतनी संख्या हो जाएगी तो रूपरेखा फिर उसके बाद बन सकती है, लेकिन पहले यूनाइट तो ना, जो रूप रूपरेखा तो बहुत बनी हुई है, बन नहीं रही है, सब बना रहे हैं, वो रूपरेखा उनकी भी मान लेंगे, हम तो इकट्ठे हो जाएं। जो रूपरेखा जिन्होंने बनाई है बार बार, जितने सारे संगठन जैसे लाखों बता रहे हैं, तो उनकी रूपरेखा है ना, वो यूनाइट होने की वो लागू करे प्रॉपर। वो यूनाइट होने की बात करते हैं लेकिन खुद में लागू नहीं होते, उनके ऊपर जुड़ने की बात है, जोड़ने की बात है, तो वो औरों से जुड़े ना। बात तो कहते हैं भी जुड़ो जुड़ो और बढ़ो, संविधान खतरे में है ये है, लेकिन वो खुद जुड़ने के लिए दूसरे उनसे जुड़ने के लिए तैयार नहीं है, और जरूरत उसकी है। वो होगा तो ये सब जो जो बातें हैं, जो संविधान की बातें हैं, जो भी आपने बताया, वो सब तभी पॉसिबल है।
हाँ जी,
पहले अगर हम करें तो वो तो सब कर रहे हैं पहले।
नहीं सर, वैसा नहीं, कहने का मतलब हमारा मिशन इस आधार पे खड़ा है, हम तो जोड़ रहे हैं और जोड़ेंगे, और मिशन रुकेगा नहीं, ये तो बढ़ेगा। हम जैसे पचास लोग आएंगे, काम तो करेंगे। बस मैंने पहले में भी बोला था कि एक विद पीपुल का लेटर पेट आ जाए तो बहुत अच्छा होगा काम करने के लिए, और लोग उससे और जुड़ेंगे और ज्यादा।
We the people संघ है, संघी नेतृत्व है, संविधान नेता है, हम सब नेता हैं, हम सब we the people है, हम ही सब कुछ है। हम जो भी करना है इकट्ठे कलेक्टिव डिसीजन हम लेंगे, लेकिन उस स्थिति में जैसे ही आएंगे, अभी ये ग्रोइंग स्टेज में अभी स्टार्ट है, जब ये लगेगा कि हाँ अब स्थिति ऐसी है कि हम कोई ऐसा डिसीजन भी ले सकते हैं, तो तब वो आगे की बात है। और संघ में भी ऐसा ही था, आपने आप रोज सुनते हो तो बुद्धा के टाइम भी वो संघ बढ़ता गया, जो भी समस्याएं आती गई उनको सोल्व करते गए, सॉल्यूशन निकल निकालते रहे। तो यहाँ भी यही पद्धति चलेगी, संघ व्यवस्था है, संघ की के हिसाब से चलना है हमें, तो वो सब
जी
thank you, thank you very much sir.
चलेगा।
Pariyar sir,
ji ji,
thank you sir, बहुत धन्यवाद।
Pariyar sir,
कोई नहीं कोई नहीं, एक बात इनकी होगी जी।
हाँ आपकी आपकी इजाजत हो तो ये मुकु मुकेश कुमार सर हैं, इनका हैंड रेज है, उनको ले लें।
नहीं नहीं कर लो, कोई बात नहीं, उनको क्लियर करना था बात, सभी उठाते हैं।
हाँ हाँ ये आ, जी मुकेश कुमार सर, अगर आप मेरी आवाज सुन रहे हैं तो आए अपना परिचय दें।
आप चलाओ, आप करो आगे।
भाई साहब, मैं मुकेश कुमार यहाँ से नरेला विधानसभा से। अभी जो चर्चा चल रही है वो सोशल मीडिया पे या हम लोग वर्बली चल रहे हैं, लेकिन हमें धरातल पे उतरना पड़ेगा। मेरा अपना ये मानना था, जिस तरीके से आर एस एस की शाखाएं चलती हैं, जिस तरीके से वो लोगों के कार्यक्रम होते हैं, हम लोगों को उसी तरीके से समाज को संगठित करके क्षेत्र वाइज, वार्ड वाइज, लेकिन हर जगह पे एक प्लेटफॉर्म खड़ा करना पड़ेगा, तभी हम लोग मजबूत स्थिति में आ जाएंगे। और हम लोग ये काम बहुत जल्दी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने उन संघ वालों के साथ में रह के देखा है कि वहां पे ज्यादातर जितने भी शिक्षण लेते हैं वो ज्यादातर अपने लोग हैं। और जब हम अपना प्लेटफॉर्म खड़ा करेंगे तो वो सारा का सारा हमारे पास वो शिफ्ट हो जाएगा। तो मेरा अपना जो व्यक्तिगत मानना था कि हमें सोशल मीडिया के साथ साथ हमें धरातल पे WE the people के कॉन्सेप्ट को उतारना पड़ेगा और लोगों को क्षेत्र वाइज जोड़ना पड़ेगा, ऐसा मेरा अपना मानना था।
बिल्कुल आपका मानना बिल्कुल सही है सर। ये आ, सर आप पहली बार जुड़े हैं?
नहीं, मैं आज तीसरी बार जुड़ा हूँ।
नहीं ये, ये हाँ तीन चार दिन हो गए मुकेश जी।
अच्छा अच्छा,
ए, एक सेकंड में मैं इनका थोड़ा सा क्लियर करना चाह चाहूंगा। जो आप कह रहे हो वो सही बात है, ग्राउंड पे है, लेकिन ग्राउंड पे जाएगा कौन?
हाँ जी,
ग्राउंड पे जाने के लिए आप अकेले या मैं हो गया, चलो दस लोग और हो गए, पचास हो गए, उससे बात नहीं बनेगी। ग्राउंड पे जा रहे हैं, अभी जा भी रहे हैं, ऐसा नहीं है, साथ साथ चल रहा है काम। अब फिजिकल मीटिंग भी शुरू हो चुकी है लगभग। लेकिन जो जैसे कंसेप्ट, जो आपको अगर ये बात क्लियर नहीं है कि WE the people क्यों बनाया है, संघ क्यों बनाने की जरूरत है, तो तब तक फील्ड में जाके आप बात क्या करेंगे? तो ये समझ, दोनों बातें हैं, ठीक है, समझ रहे हैं, लेकिन इसको पहले क्लियर करके हम आगे चले ना। आप जाके कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, तो जब तक आपको कंसेप्ट या मान लो सैकड़ों लोग कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर कैसे बात बनेगी? तो आप सही है, दोनों काम करें, ये भी करें, पर साथ साथ जैसे आपको क्लियर है तो आप बढ़ें आगे, और संघ की जो बात कर रहे हैं तो उनमें से कोई है तो उनको लाएं, आप आप उनको समझा के इकट्ठा करें, निकालें वहां से। और भी बहुत निकले हैं संघ से जहाँ से आप आए हो, तो हमारे ही लोग हैं, उनको लाएं।
बिल्कुल भाई साहब, मैं इस काम के लिए बिल्कुल कर भी रहा हूँ और आगे भी पूरी तरह से कोशिश करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने सिर्फ एक,
जी हाँ, करें, लगे रहे आप, कोई ठीक है, आप सब ग्राउंड पे भी चले, चल रहा है काम, चलेगा, मीटिंग शुरू हो जाएगी।
ठीक है।
thank you very much sir, बहुत बहुत साधुवाद सर। ये परिहार सर, हाँ परिहार सर, ये कॉन्सेप्ट के लिए टाइमिंग इसमें रखा गया है, तो
ठीक है, ठीक है स्वामी जी लें आगे। तो सिद्धिराज जी ने वैसे बता दिया, लेकिन कटके साहब और आशा गौतम जी है वो ब्रीफली और बता सकते हैं अगर, क्योंकि टाइम अभी हमारे पास है, संख्या बल भी है, पैंसठ छियासठ है।
ये कटके साहब, हाँ कटके साहब, हाँ नहीं, अगर आपकी इजाजत हो तो कट कटके साहब से रिक्वेस्ट करूं।
नहीं नहीं आप ब्रीफली करवाएं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इंट्रोडक्शन से ना रहे, बस ये ध्यान।
जी करा दीजिए डॉक्टर साहब, करा दीजिए।
अच्छा हाँ, नेक्स्ट साथी जो भी हमारे WE THE PEOPLE संघ से जुड़े हुए हैं, अगर कोई साथी अपना कोई विचार रखना चाहता है तो आए, अपना परिचय दे, अपना विचार रखें। जो भी साथी मेरे आवाज सुन पा रहे हैं, ए, किसी का भी हैंड रेज मुझे नहीं दिख रहा है। जो भी साथी WE THE PEOPLE संघ से जुड़े हुए हैं वो मेरी आवाज अगर सुन पा रहे हैं तो कृपया आए, अपना परिचय दें। परिहार सर, अगर कोई नया साथी दिख रहा है आपको तो उनको बुलाया जाए सर।
नहीं, मुझे भी लग नहीं रहा कोई।
ये लास्ट में एक हु, ये हुक्म कालिया साहब हैं। हुक्म कालिया साहब अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं तो कृपया आए, बोलें।
ये शुरू में आए थे, दोबारा इंट्रोडक्शन देना। कालिया जी आप हिसार से हैं शायद, मैंने सुना था लेकिन मैंने देखा नहीं था आपको।
अच्छा अच्छा, ये देव कुमार अनुरागी सर, आपका हैंड रेज है सर, आए कृपया परिचय दें।
हेलो।
हाँ आइए, जय भीम नमोदय सर।
सर, जय भीम। सर, मेरा नाम देव कुमार अनुरागी है, एज फिफ्टी ईयर्स है, गाजियाबाद विजयनगर में रहता हूँ। चंडीगढ़ पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज से बीटेक सिविल से किया हुआ है सन नाइन्टी एट में।
देव कुमार जी थोड़ा सा आप आवाज बढ़ा दे तो।
हेलो।
हाँ बोले बोले चलो।
और सन दो हज़ार ग्यारह तक प्राइवेट बिल्डर्स के पास मैंने डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे जॉब की है। सन दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह तक इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स हैंडल किए हैं, तो मल्टी स्टोरी प्रोजेक्ट्स थे। और दो हज़ार ग्यारह से मैं फिर अपना बिजनेस कर रहा हूँ कंस्ट्रक्शन का ही। और उसके साथ अगर टाइम मिलता है तो मल्टी लेयर सोशल एक्टिविटीज में मैं इन्वॉल्व हूँ। पर्टिकुलर मैं आपको डिफाइन नहीं कर सकता कि मैं किस टाइप के उसमें हूँ, कि जहाँ भी ऑप्शन मिलती है, जहाँ भी कोई नॉन पर्सन मिलते हैं वो।
आवाज बिल्कुल नहीं आ रही सर जी, आवाज जरा बढ़वाइए।
सर हाँ, अनुरागी सर आप, हाँ आपकी आवाज थोड़ी कम आ रही है सर।
हेलो, अब अब आ रही है आवाज?
हाँ बिल्कुल आ रही है सर, आइए,
हाँ आप ठीक आ रही है, क्लियर है।
आज बहुत है।
आ रही, बोलिए सर।
इंट्रोडक्शन शुरू से दूं?
जी जी दे दें
मेरा नाम देव कुमार अनुरागी है, गाजियाबाद विजयनगर में रहता हूँ। एज मेरी फिफ्टी एज फिफ्टी ईयर है।
जी
और पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से सन अट्ठानवे में बीटेक सिविल किया था। उसके बाद से अलग अलग डिफरेंट प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में रियल एस्टेट्स की मैंने अलग अलग लेवल्स पे जॉब की है। दो हज़ार ग्यारह से कंस्ट्रक्शन का मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में मैं अपना बिजनेस कर रहा हूँ। उसके अलावा जो भी मुझे टाइम मिलता है तो अपने लोगों के बीच में एक अलग अलग जो भी ऑप्शंस मिलती है, कहीं पे एजुकेशन से रिलेटेड, कहीं पे बिजनेस से रिलेटेड, कहीं पे किसी की हेल्प करने से रिलेटेड, तो वो मैं अपने लोगों के बीच में उस टाइप की हेल्प करता हूँ।
हाँ, ये जो भी साथी अपने माइक म्यूट करके रखे हैं उनको अनम्यूट, सॉरी अनम्यूट किए हैं उनको म्यूट करते हैं।
रोटी कटवा दूं? रोटी कटवा दूं?
जो भी साथी अपने माइक जो है अनम्यूट किए हैं उनको म्यूट करते हैं। हाँ बोलिए सर, अनुरागी सर बोले प्लीज।
सर अभी एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मेरा यही है।
सर आप आज पहली बार जुड़े हैं,
हाँ जी,
ये आपको लिंक कहाँ से मिला सर?
डॉक्टर एस के गोलिया से।
अच्छा, इसके गोलिया सर।
जी।
तो सर WE THE PEOPLE के बारे में आपको बताया गया होगा।
ये मेरी अभी जस्ट जो दस मिनट पहले बात हुई थी तो उन्होंने कहा भी इस तरीके से ग्रुप चल रहा है जो शायद जयपुर से आ, आ, आपका जो है बेसिक जयपुर से मैनेज हो रहा है।
जी thank you sir. आप चूंकि पहली बार जुड़े हैं सर, अपना नंबर चैट बॉक्स में डाल दीजिएगा ताकि हम लोग आपसे बात करते रहें और आप जुड़ते रहिए सर। आ, मैं एक मिनट में आपको बता दूं सर, अनुरागी सर
जी
आप सुन पा रहे हैं सर?
हाँ, मैं सुन रहा हूँ।
अच्छा सर, ये तो हमारे जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश में यानी भारत में जो है लाखों की संख्या में संगठन है, फिर भी आज हमारा सब कुछ लूटने की कगार पे है। हमारा संविधान भी जैसा कि हम सभी साथी जान रहे हैं खतरे में है और लाखों की संख्या में संगठन है, फिर भी हम हमारा अस्तित्व आज संदिग्धपूर्ण है। तो इसलिए ये WE THE PEOPLE की संरचना की गई, इसका संगठन किया गया कि ये आ, हम इतने लाखों की संख्या में संगठन के होते हुए भी मेरा आज सब कुछ बर्बाद हो रहा है। इसका मतलब कि जो संगठन है वो सही दिशा में संदेश नहीं दे पा रहे हैं और सभी समण समाज को एक दिशा में लाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो अपने निजी स्वार्थ में ज्यादा मशगूल है। तो ऐसी स्थिति को देखते हुए WE THE PEOPLE ये कोशिश कर रहा है कि राष्ट्रीय स्तर पर बहुजन समाज यानी समण समाज को एक मंच पे लाया जाए और जब हम जुड़ेंगे तो जीतेंगे, इस संकल्पना के साथ संघ काम कर रहा है। आप जुड़ते रहिए सर, आपको बहुत बहुत साधुवाद। Thank you very much sir.
देखिए सर, मैं एक शब्द और कहना चाहूंगा बीच में।
Ji sir.
आवाज की आवाज आ रही है क्या?
हाँ बोलिए सर, बोलिए।
हाँ सर आ रही आ रही
संगठन बेसिस पर मैंने आर एस एस की कार्यप्रणाली को भी बहुत अच्छे तरीके से समझा है और जो bamcef कभी हुआ करता था उसके साथ भी मैं अटैच रहा हूँ काफी डीपली प्लानिंग लेवल पर, और पॉलिटिकल लेवल पर कांग्रेस और bsp में इनके साथ भी मैंने काफी काम किया।
जी सर, बोलिए बोलिए।
नहीं, बस अभी आपने जब संगठन की बात की तो मेरे को मेरे को ये याद आया।
जी,
और दूसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक है हमारे लोगों के बीच में कि जैसे अभी कुछ देर पहले आर एस एस की बात हो गई
जी
कि आर एस एस जो है ये आर एस एस की कार्य प्रणाली है, हमें आर एस एस को तरीके से अगर हम फॉलो करें कुछ देर पहले शायद, तो कि हमारा संगठन आगे बढ़ सकता है।
जी सर, जी सर।
आर एस एस की कार्य प्रणाली को एडॉप्ट करना उससे पहले एक ब्रेन बैंक होना चाहिए कि जो एक बेसिक पॉलिसीज क्रिएट करे कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, और उसी टारगेट को लेकर स्प्रेड। अदरवाइज होता क्या है कि हर बंदा जिसके अंदर थोड़ी सी जान आनी शुरू होती है वो अपना के वो पचास बंदे, सौ बंदे, दो सौ बंदों को जानता है और अपनी दुकान अलग से खोल के बैठता है। और दूसरी चीज है कि ये बाबा साहब ने जो नारा दिया था कि शिक्षित बनो और संगठित रहो, मेरे अपने ऑब्जर्वेशन के हिसाब से शिक्षा के मामले में कहीं पर भी कोई कमी नहीं है कि वो शिक्षित बनो, वो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। संगठित रहो, संगठन नहीं है क्योंकि एक दूसरे के खिलाफ ही लड़ना शुरू करते हैं। और जितनी भी अगर आप हिस्ट्री या वर्तमान को अगर आप चेक करेंगे तो कोई भी धर्म, कोई भी जाति या कोई भी एरिया सिर्फ दो चीजों से जाना जाता है, किसके पास पैसा है और किसके पास जमीन है। अगर हम जैसे अगर नॉर्थ इंडिया की अगर बात करें तो एक मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन यह है कि ये एरिया किसका है, ये जाटों का है, ये एरिया किसका है, यादवों का है, ये एरिया किसका है कि ये उन लोगों का है। वो एरिया किससे डिफाइन होता है? वो एरिया डिफाइन होता है जिनके पास ज्यादा जमीन होती है। क्या कंट्रोल किसके पास होता है? जिनके पास पैसा होता है। और पैसा कभी नौकरी से नहीं आता, पैसा हमेशा बिजनेस से आता है। ये एक मेरे अपने पर्सनल ऑब्जर्वेशन हैं जो मैंने सब आप लोगों के सामने अपने विचार रखे।
देव कुमार अनुरागी जी, देव कुमार जी,
जी
ये जो आप बार बार आर एस एस का नाम लेते हो, इन्होंने कहाँ से सीखा? ये किसको फॉलो करते हैं?
देखिए, जो मेरी जानकारी है छोटी सी, आर एस एस की स्टार्टिंग जो हुई थी, स्टार्टिंग हुई थी एंटी कांग्रेस।
मतलब वो कांग्रेस को फॉलो करते थे?
नहीं
नहीं, उन्होंने जो जो संघ का जो जो सेटअप लिया वो कहाँ से लिया वो बताएं हमें। तो
देखिए, संघ के सेटअप के बारे में मुझे सिर्फ इतना जानकारी है कि सन उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस के आसपास।
आपने संघ में बहुत बारीकी से देखा है, मैं ये पूछना चाहता हूँ संघ का कंसेप्ट कहाँ से लिया उन्होंने? मैं ये नहीं पूछ रहा कि शुरुआत कहाँ किस डेट में हुई, संघ का कंसेप्ट कहाँ से लिया, किसको फॉलो करते हैं?
मैंने उनकी वर्किंग को बहुत अच्छे अच्छे तरीके से स्टडी,
मैं वर्किंग नहीं जानना चाहता सर, वर्किंग नहीं जानना चाहता, मैं उनके कंसेप्ट उन्होंने कहाँ से लिया वो जानना चाहता हूँ, उसका ओरिजिन क्या है।
नहीं, उस चीज के बारे में मुझे जानकारी।
चलिए, उसकी उस चीज के बारे में जानकारी WE THE PEOPLE देता है। जो बुद्ध ने संघ का कंसेप्ट बनाया था वो संघ का कंसेप्ट पूरी दुनिया में सबसे पहले उसके पास था। उन्होंने वो बुद्ध के कंसेप्ट को लिया और वही we the people original concept लेके आया है, पहली बात। दूसरी बात, जो आप ये कह रहे हैं कि दो चीजों का आपका ख्याल है, आपका विचार है कि पैसा और जमीन से ज्यादा लोगों को जाना जाता है। सबसे ज्यादा पैसा जापान के पास है और सबसे ज्यादा जमीनें रशिया के पास है, और वो दोनों कहीं नहीं है सुपर पावर में। ये जो जमीन और पैसा है ये संघ की कोई संपत्ति नहीं होती, संघ की संपत्ति होती है व्यक्ति। और बुद्ध ने पैसा भी छोड़ दिया और जमीन भी छोड़ दी और पूरा देश क्या बोलते हैं उन्होंने इकट्ठा कर दिया और ईरान से लेकर बर्मा तक का राज्य स्थापित कर दिया उसी संघ की परिकल्पना पे सम्राट ashok ने। इसलिए जिनके पास बहुत पैसे हैं वो भी सुखी नहीं है, जिनके पास बहुत जमीन है वो भी कुछ नहीं कर सकते। जो कर सकते हैं, जिनके पास ज्यादा लोग हैं, जिनके पास बहुजन है, जिनके पास जनबल है, वही कुछ कर सकते हैं। और लोकतंत्र में तो खास तौर से आदमी के सिर गिने जाते हैं, जमीन और पैसा नहीं गिना जाता लोकतंत्र में।
देखिए, लोकतंत्र में आदमी गिने जाते हैं, आदमी पैसे से नहीं होते।
अच्छा, ये आपके सर के पीछे जो एक स्टैचू लगा हुआ है, आपने bamcef में काम किया बताया, आप ये जो आइडियोलॉजी है ये Ambedkar की आइडियोलॉजी इस्तेमाल करते हैं या जो आपके पीछे जो स्टैचू लगा हुआ है उसकी आइडियोलॉजी इस्तेमाल करते हैं? देखें जरा अपने पीछे स्टैचू।
सुधीर जी क्या क्या पकड़ लिया आपने?
मैं, मैं तो आइडियोलॉजी पकड़ रहा हूँ और कुछ नहीं पकड़ रहा सर।
वो तो हम भी देख रहे हैं बहुत देर से।
नहीं, देखिए, उनका
वो मैं
या ऐसे लोगों
बिल्कुल सही है।
इसलिए बोल रहा हूँ कि उन्होंने नाम लिया कि उन्होंने bamcef में काम किया है, bamcef वालों की तो
मैंने
सत्यवान जी एक मिनट आप बात उनसे करने।
आइडियोलॉजी। चलिए ठीक है, आगे बढ़िए।
नहीं नहीं, आप तो उनसे देव कुमार जी फर्स्ट टाइम जुड़े हैं ना जी आप?
हाँ जी।
कोई नहीं, आप जुड़े रहे। बाकी ये पूछा था सुधीर राज जी ने थोड़ा पीछे कौन सी आइडियोलॉजी के।
नहीं, वो bamcef का काम करने वाले बता रहे थे, bamcef के तो आइडियोलॉजी नहीं होती ना, जो पीछे वाली आइडियोलॉजी उनकी।
हाँ हाँ, कोई नहीं, बताएं।
हेलो,
हाँ बोलिए सर, बोलिए बोलिए।
हाँ सुन रहे सुन रहे, बोले बोले अनुराग जी।
हाँ, सवाल क्या था आपका?
बोलिए सर, आपकी आवाज आ रही है, बोलिए।
हेलो,
हाँ जी,
हाँ सर बोलिए सर, अनुरागी जी बोलिए।
सवाल क्या था कि bamcef की आइडियोलॉजी क्या थी?
बा, bamcef की जो आइडियोलॉजी है जो आपके हाथ में और जो आपके सर के पीछे लगा हुआ है, वो आइडियोलॉजी bamcef की नहीं है। मैं ये पूछना चाह रहा था कि आपने bamcef में काम किया था, कौन सी bamcef में काम किया, क्या आइडियोलॉजी क्या है वहां पर आप?
देखिए, bamcef में मैंने करीब करीब पच्चीस साल पहले मैं bamcef से अटैच हुआ, ठीक है। उस उस टाइम पर जब मैं bamcef से अटैच हुआ था तो ऑफिशियली मेरा एनरोलमेंट bamcef में नहीं था। इसलिए इसलिए नहीं था कि उस टाइम पर तो bamcef चलती थी तो गवर्नमेंट
आपने कहा आप आपने कहा था अभी कि आप bamcef में प्लानर रहे, प्लान बनाने वाले रहे, उसका मतलब आप बिल्कुल कोर कमेटी में रहे।
नहीं। देखिए, अगर आपको बात करनी है तो वो अलग बात है, अगर आपको बात सुननी है समझनी है तो अलग बात
नहीं, मेरे पास तो कोई अलग नहीं सर, मैं तो आपकी बात से बात कर रहा हूँ। दरअसल मैं तो साधारण आदमी हूँ, आपसे जिज्ञासा तो पूछ लिया।
है। देखिए, अगर ऐसे बात पे बात की अगर काटनी है तो मैं किसी की भी बात को काट सकता हूँ, और ये हमारे बंदों की सबसे बड़ी कमी है कि आज मेरा है
सर बात ना पूछे आपसे, आपने bamcef की आइडियोलॉजी कहा, कोर कमेटी का मेंबर बताया, प्लानर बताया, तो आप आपने प्लानर नहीं बताया, प्लानर कोर कमेटी में होते हैं।
मैं मैंने कोर कमेटी नहीं बोला, नहीं, मैंने कोर कमेटी नहीं बोला, मैंने कहा कि मैंने बहुत अच्छी तरीके से
आपने प्लानर शब्द इस्तेमाल किया था ना, आपने कहा मैं प्लानर में रहा हूँ, प्लानर में
सुनो, मैंने कहा कि मैंने बहुत अच्छी तरीके से स्टडी किया, मैंने ये बोला
आपने कहा मैंने काम किया, मैं प्लानर रहा हूँ, प्लानर बोला आपने, रिकॉर्डिंग है यहाँ पर।
बहुत अच्छी तरीके से स्टडी किया है, प्लानिंग की है। प्लानिंग जो है कि bamcef किस तरीके से काम करती है वो अपनी प्लानिंग की थी, आर एस एस किस तरीके से काम करती है वो प्लानिंग की थी। और दूसरा, मुझे एक शब्द मुझे याद है जो Kanshiram जी ने बोला, Kanshiram जी ने बोला था कि नीला रंग क्यों है, कि ये नीला रंग बाबा साहब ने फिक्स किया था कि उसी वो नीला रंग क्यों है, उसके पीछे मेरे को टाइम वेस्ट नहीं करना, वो बाबा साहब से जाके पूछो, हमें उससे आगे बढ़ना। ठीक है सर। तो जो bamcef की जो आज से पच्चीस साल या तीस साल पहले जो आइडियोलॉजी थी वो सारी Kanshiram जी ने की थी। उस टाइम के हालात में और आज के हालात में या पचास साल पहले के हालात में जमीन आसमान का फर्क है। रही बात, अब मैं जवाब देता हूँ। आपने कहा कि सबसे ज्यादा जमीन रसिया के पास है, इस वक्त बात रसिया की नहीं हो गई। रशिया में सवर्ण और दबे कुचले बंदों की कैटेगरी नहीं है। जापान के पास पैसा है, जापान के अंदर सवर्ण और दबे कुचले लोगों की कैटेगरी नहीं है। ये बातें हो रही है सिर्फ इंडिया की। तो जो भी अडॉप्ट करना है वो इंडिया के अंदर ही, इंडिया के अंदर का ही एग्जाम्पल होना चाहिए। और कोई भी चीज,
तो सर आपको आपको जो एग्जाम्पल दिया बुद्ध का, हमने इंडिया का ही दिया है, जिसमें उन्होंने अपनी जमीन भी छोड़ दी और पैसा भी छोड़ दिया क्रांति की।
अब अब मैं इस बात का जवाब देता हूँ।
कि जो बुद्ध जी ने किया था उनके अलावा आप किसी भी चीज को देख लीजिए जो हिस्टोरिकल बंदे हैं, चाहे वो Kanshiram जी हों, चाहे वो बाबा साहेब हों, चाहे वो महावीर जैन जी हों, चाहे वो बुद्ध हों, कोई गरीब नहीं था। सब जो उनके पास था एक अपने लेवल से सब ऊपर थे, चाहे महात्मा राव फूले जी हों, कोई भी हो, सब अपने लेवल से ऊपर थे और एक अपने ऊपर के लेवल को उन्होंने छोड़ा है।
आप ये कहते हो कि बाबा साहब भी अमीर थे?
बाबा साहब अपने संबंधों से और अपने ज्ञान से अमीर नहीं थे। अगर आज की आज की मेंटेलिटी बाबा साहब की होती तो वो इंडिया को छोड़ के बाहर कहीं भी बस जाते हैं और जो है कि उनकी जो फैमिली है वो शायद वर्ल्ड की जो है कि one of the richest family में से होती, इतना इतना पैसा, इतनी सैलरी उनको मिलती जो उनकी एबिलिटी थी।
अब तो आप अब तो आप बातें घुमा रहे हो, कहीं की कहीं बातें ले जा रहे हो सर।
बात घुमा नहीं रहा हूँ मैं, जिस तरीके से आप मेरे से सवाल कर रहे हैं मैं उसी तरीके से।
सर, हम तो आपके तरीके से पूछ रहे हैं, जैसा आपने हमें बताया वैसे पूछा। आपने कहा ऐसे ऐसे बात वही पूछा हमने, तो कोई अलग से पूछा नहीं आपसे।
ठीक है, अब अगर मान लीजिए मैं अगर आपसे ये पूछना चाहूँ कि मैंने अपना पहली बार इंट्रोडक्शन दे दिया, ठीक है, जो जो चीज मैंने अपने बारे में कही आप उन पर क्रॉस क्वेश्चन कर रहे हैं, लेकिन अभी तक मुझे ये नहीं पता कि आप कहाँ से हैं, आप कौन हैं, आपका क्या नाम है।
सर आवाज आपकी स्लो है सर, आवाज थोड़ा धीमी
थोड़ा दूर रखो माइक को, या तो बिल्कुल क्लोज कर रहे हो तो क्लियर भी नहीं हो रही है।
हेलो
अनुरागी जी, आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, पहले ठीक आ गई थी अब फिर वैसे ही चल रही है।
और दीवार वाली चीज तो बताई नहीं, दीवार पर
हाँ हाँ, वो एक्चुअल में क्वेश्चन ये आया था कि आपके पीछे जो है ना वहाँ पे एक फोटो लगा है, तस्वीर, वो किन की है, वो उसके बारे में बात थी कि वो क्या आइडियोलॉजी है, क्यों क्लियर तो नहीं है लेकिन
देखिए दीवार पर जो चीजें लगी होती है वो दो तरीके की होती है, एक सो एक शोपीस होता है और एक आइडियोलॉजी होती है।
अभी भी आपकी आवाज नहीं आ रही क्लियर।
अब आ रही है?
हाँ आ रही है, बोलिए।
दीवार पर जो भी चीजें लगी होती हैं वो दो चीजें होती हैं, एक आइडियोलॉजी होती है, एक शोपीस होता है।
अभी भी क्लियर नहीं है आप, पता नहीं आपका माइक से एक बार आती है फिर वैसे ही शुरू हो जाती है।
ये लीड निकाल लेना, कानों से लीड लगा के बोलेंगे ठीक आएगा।
मैं
माइक को थोड़ा सा दूर करके बोले।
हाथ लगा रखा है इन्होंने, माइक से हाथ हटा लें, कल बाहर पकड़ लें बस।
आप बस दूर कर लें, दूर कर दें इसको।
हेलो
सुधीर सर, ये बोल रहे हैं सक्षम थे।
अब अब आ रही है आवाज?
हाँ आ रही है, बोलिए।
सुधीर सर
देखिए जो
बोलने दो भाई उनको।
दीवार पर जो चीजें टंगी होती है ना, हेलो,
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
दीवार पर जो चीजें टंगी होती है वो दो चीजें होती हैं, एक तो आइडियोलॉजी होती है और एक शोपीस होता है।
जी।
ठीक है, तो पहला सवाल मेरे हिसाब से ये होना चाहिए था कि जो आपके पीछे दीवार पे लगा है वो आपकी आइडियोलॉजी है या शो पीस है?
आपके हाथ में जो वो क्या है, आइडियोलॉजी है, शो पीस है? आपके आपके सीधे हाथ में जो बंधा हुआ है वो लाल रंग का धागा, वो क्या है, शो पीस है, आइडियोलॉजी है?
कोई कोई बीच में ना बोले।
ये मेरी आइडियोलॉजी है।
हाँ, तो ऐसे बात खत्म, जो मानते हो मुझसे बोल तो उसमें क्या दिक्कत है, आइडियोलॉजी बात खत्म हो गई।
नहीं नहीं, जो मेरी आइडियोलॉजी है वो आइडियोलॉजी है, और आइडियोलॉजी वो होती है कि जो लोग अभी
हम तो वो हमने तो सर हम तो सिर्फ सिर्फ इसलिए पूछ रहे थे कि bamcef जो bamcef वाले लोग ना इस आइडियोलॉजी के होते नहीं है। आपने bamcef का नाम लिया, थोड़ा कंफ्यूजन होगी हमें, हम तो वो क्रिएट करें, बाकी आपकी आइडियोलॉजी से तो कोई लेना देना नहीं है।
अब आ, नहीं, अब अब मैं आपको अब मैं आपको दो चीजें और बता देता हूँ जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है bamcef की। आज के bamcef की बात नहीं कर रहा मैं, जो रियल bamcef था, चाहे आर एस एस के रियल बंदे हों चाहे bamcef के रियल बंदे हों, जिन्होंने आर एस एस को पावर दी है और जिन्होंने bamcef को खड़ा किया था, वो सोसाइटी के सामने कुछ और दिखते थे और काम कुछ और करते थे। कि सिर्फ उनकी एक चीज थी कि जो भी हम काम कर रहे हैं हमें वो शो ऑफ नहीं करना है। शो ऑफ कुछ और होता था, काम कुछ और होता था।
आ, तो आर एस एस और bamcef एक जैसे है क्या, या एक ही आइडियोलॉजी है?
ठीक है सर, मेरे को नहीं, अब अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ कि मेरे को अपने दिमाग में गंदगी भर के कि जी मैं धागा नहीं पहनूंगा, मैं ये फोटो नहीं टांगूंगा, ये मुझे शो ऑफ करना है कि जी कि मैं बुद्ध को मानता हूँ, कि दो तरीके दो चीजें हैं कि एक तो शो ऑफ करना कि मैं मानता हूँ और एक है कि रियली अंदर से मानना।
हाँ जी।
अब दूसरा, आपने बुद्ध जी की बात करी थी कि बुद्ध जी ने छोड़ा था, शायद बुद्ध जी ने ये भी बोला था कि meditation करो, अपने अपने जीवन को देखो। तो जितने बुद्ध के उपासक हैं, उपासकों की बात नहीं करता मैं, सॉरी, जितने बुद्ध को मानने वाले हैं, जितने बुद्ध की फोटो रखते हैं दीवार पे, घर पे, उसमें से कितने परसेंट लोग meditation करते हैं? कृपया आप ये बताने कष्ट करेंगे।
भाई साहब हमारे पास तो डाटा नहीं है, हमने तो गलती हो गई आपसे पूछ लिया, सॉरी। आप तो हट, आप तो पर्सनल ले गए इसको,
हैं?
आप तो पर्सनल ले गए, सॉरी वेरी सॉरी। हमने तो जस्ट इसलिए पूछा कि आपने bamcef का नाम लिया इसलिए पूछ लिया हमने तो, बाकी आपकी किसी भी चीज को कोई हट करने का हमारा इरादा नहीं है सर।
नहीं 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 नहीं, नहीं देखो सुनो, मैं सुनो,
Sir Sudhir sir, Sudhir sir,
नहीं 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 देखो सुनो,
आगे बढ़िए सर। हाँ जी जी सर,
हाँ सुधीर सर, सर सर ये अनुरागी सर ने ये स्वीकार कर लिया है कि धागा बांधना मेरी आइडियोलॉजी है, तो फिर आ, हमें लगता है कि अनुरागी सर से रिक्वेस्ट कर दें अपना नंबर चैट बॉक्स में डाल लें, हम लोग पर्सनल बात कर लेंगे।
हाँ जी, देखिए मैं अभी एक चीज और कहना चाहूंगा कि आ, मेरे ख्याल से बाबा साहब के मुकाबले में कोई विद्वान दूसरा अभी तक नहीं हुआ है।
हाँ ठीक है सर, ठीक है।
उन, उन्होंने वो संस्कृत, उनको इंडिया में संस्कृत पढ़ने की इजाजत नहीं मिली थी, तो वो संस्कृत पढ़ने के लिए इंडिया से बाहर गए।
उन्होंने सारे जितने के वेदों में क्या है, पुराण क्या है, उन्होंने सब उनका अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद ही उनको पता चला कि किसमें क्या अच्छाई है और किसमें क्या बुराई है। अगर वो उनका संस्कृत नहीं सीखते और अध्ययन नहीं करते तो वो ये कभी ये नहीं कह पाते कि उसमें क्या बुराई है। अगर उस चीज को उनके समकक्ष लोग ये कहते हैं कि भाई ये तो संस्कृत पढ़ रहे हैं, ये तो वेद पढ़ रहे हैं, ये तो आइडियोलॉजी के खिलाफ है, अगर ये मेरे हाथ में है तो कभी अगर पर्सनली मिलूंगा तो शायद मैं आपसे ये कहूंगा कि इन हाथों में इनसे क्या होता है कि जी ये लिखा है ये होता है, किसी किताब में लिखा है उसको मैं फॉलो कर लूँ, सॉरी
देव कुमार देव कुमार सर, आप इतना एक्सप्रेशन क्यों दे रहे हो? हम तो वैसे ही एक जस्ट आपने कहा था तो ही पूछा, इतना क्यों एक्सप्रेशन दे रहे हो सर? हम तो समझ गए, कोई दिक्कत
नहीं, मैं मैं आपकी मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर मेरे से जवाब पूछा जाएगा,
हम तो हमने तो सॉरी भी बोल दिया, आप अगर कहीं हर्ट होते सॉरी बोल दिया सर, आप इतने इतना क्यों एक्सप्रेशन दे रहे हो?
नहीं नहीं मेरे को मेरे को हर्ट नहीं हुआ है, मेरे को हर्ट नहीं हुआ है, मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर दस सवालों के जवाब मैं दूंगा तो ग्यारहवां सवाल मेरे को भी करने का अधिकार।
चलो सुधीर
अरे सर आप
अनु,
राज जी,
आप फोन नंबर ले लीजिए, आप पूरा पूछिए।
अनु, अनुरागी सर, अनुरागी सर, अनुरागी सर, अनुरागी सर आवाज सुन रहे हैं?
जी हाँ हाँ सुन रहा हूँ।
हाँ सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ कि ये अभी ग्यारह बजे जीरो our हो जाएगा, शायद दो चार मिनट बचे हुए हैं, मेरे कुछ साथी अपनी बात रखना चाह रहे हैं, आपकी इजाजत हो तो हम अन्य साथियों को बुलाएं सर।
हाँ ठीक है सर, तो कोई दिक्कत नहीं, सुन लेंगे हम सब।
हाँ, thank you very much sir, आप जुड़ते रहिएगा, बहुत बहुत साधुवाद सर।
ए, एक मिनट एक मिनट डॉक्टर साहब, अनुराग जी आप कौन से बैच से पास आउट हो वहां से?
जी सर।
Ninety eight
batch से
ninety eight
ninety eight. चलो मैंने भी वहां से एमटेक किया नाइन्टी वन में पैक से इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में, तो आपने एडमिशन चलो बाद में ही हुआ आपका। मैं आपसे बात करूंगा, आप नंबर चैट बॉक्स में डाल देना एक बार।
ninety ninety one से एमटेक किया आपने
जी, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग से।
एनवायरमेंटल में, तो उस टाइम तो शायद वहां पर वो थे सतीश सर।
आप नहीं थे, आप नाइन्टी फोर बैच होंगे ना, ना नाइन्टी फाइव बैच।
नहीं सुनते तो हम थे ना कि कौन पहले प्रोफेसर थे, एक सतीश सर थे और एक वो थे कालरा सर थे
हम्म हम्म। हाँ कोई नहीं, कोई बात नहीं, बाद में बात कर लेंगे अपना, अपना नंबर डाल देना।
हाँ, अपना नंबर चैट बॉक्स में डाल दीजिए सर।
सिविल सिविल के डॉक्टर are are Singh थे क्या नंद जी?
थे।
हाँ अब भी है वो उधर, अब भी सबसे पुराने प्रोफेसर है उसमें पैक में।
अब तो शायद उनका रिटायर होने का नंबर आ रहा हो,
हाँ हाँ अभी भी है वो, अभी भी है।
लेकिन मेरी मेरी उनसे बनती नहीं।
चलो चलो बाद में कर लेंगे बात सत्यवान ji.
हाँ, okay, thank you very much sir, most welcome साहब, आप आए, आ, आते रहिए।
hmm.
माइक खोलिए, माइक खोलिए आपका।
हाँ, जो भी साथी हमारे अभी बचे हुए हैं, जो जिनका परिचय नहीं हो पाया है, उनसे मैं अनुरोध कर रहा हूं कि वो आए, अपना परिचय दें।
ऐसे तो ग्यारह बज गए हैं, जीरो our दस पंद्रह मिनट कर लो, ठीक है।
हाँ, तो जैसी मर्जी आपके।
बाकी कोई कोई वैसे बोलना चाहे बोल दे, कोई बात नहीं है, परिचय की बात नहीं है, वैसे भी
हाँ, जो भी साथी अपना विचार रखना चाह रहे हैं वो साथी आए, उनका मोस्ट Welcome है, अपना विचार रखें, अपना परिचय दें।
दो मिनट अपना रख।
परिहार सर,
जी जी।
आज चूंकि संविधान विशेष का दिन था और जैसा कि हम लोग सभी साथी जानते हैं कि हमारे समर समाज में लाखों संगठन है और आज सब कुछ हमारे हाथ से निकलता जा रहा है, तो हम लोग सभी आज हमें ऐसा नहीं लगता कि संविधान के बारे में और समाज के बारे में, शिक्षा के बारे में हमारे साथियों को नॉलेज नहीं है। I hope कि ज़्यादातर साथी जागरूक हैं। हमें इस बात पे आ, मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को कैसे जोड़ा जाए, इस पे प्राथमिकता के आधार पे विचार रखा जाए। और आ, मैं अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं रमेश कटके सर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कृपया दो मिनट इस पे बात रखें।
सर सब्जेक्ट क्या बोला आपने अभी?
ये सब्जेक्ट सर आज संविधान विशेष का दिन था सर, संविधान के बारे में आज बोलना था कि संविधान को आज जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि लाखों करोड़ों की लाखों की संख्या में हमारे बहुजन समाज में संगठन है, फिर भी हमारा संविधान आज खतरे में है। तो इसके लिए क्या ये कितना उचित है, और अगर उचित है तो हमें इसको बचाने के लिए क्या करना चाहिए, और अगर है तो ऐसा क्यों है?
सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम।
जय भीम सर।
नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
वैसे तो इसके इसके बारे में आज के कंसेप्ट में SudhirRajSingh सर ने काफी अच्छी तरीके से बताया है। मैं एक ही बात कहता हूँ कि तथागत बुद्ध की धम्मपद की एक गाथा है, नतावता धम्मधरो यावता बहुभासति योच अप्पंपि सुत्वानंग धम्मं कायेन पश्यति। हम चाहे कितना भी नॉलेज रखे, कितनी भी किताबें पढ़े, कितना भी कुछ ज्ञान हमारे साथ में रखे, लेकिन अगर हम एक भी गाथा जानते हैं और उसके अनुरूप अगर हम आचरण करते हैं तो हमारा सारा जो ज्ञान हमें पता है उससे ज्यादा, जितना हम आचरण करते हैं उससे ज्यादा परिणाम निकलता है, ऐसी ये गाथा कहती है। तो आज के संदर्भ में अगर हम चाहते हैं तथागत बुद्ध की अगर एक बात जानना चाहते हैं तो सबसे बड़ा जो निचोड़ होकर अगर कोई चीज अब सामने आती है तो वो हम इकट्ठा नहीं है, इसीलिए सारी समस्या हमारे बीच में फैली हुई है। अगर बाबा साहब ने हमें कहा था कि यूनाइटेड नेशन भी कह चुका है कि best document in the world है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन पिछले सत्तर साल से कॉन्स्टिट्यूशन का इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा, इसीलिए हम लोग दुखी है। और जैसा कि SudhirRajSingh सर ने बताया कि ये तो डॉक्यूमेंट है, संविधान एक किताब है, लेकिन उससे इफेक्टेड तो हम हैं।
हम लोगों ने उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ यत्न प्रयत्न नहीं किए, इसीलिए आज हमारी हालत ऐसी हुई है कि हमारा ही संविधान हमारे लिए अभी कुछ नहीं कर पा रहा है। तो ऐसे में एक ही चीज सामने आती है कि हम सही में ईमानदारी से क्या संविधान को मानते हैं, क्या बाबा साहब को हम सही में प्यार करते हैं, बाबा साहब की जो बातें हैं उनके ऊपर सही में चलना चाहते हैं। और बुद्ध ने तो कहा यही पस्सी को उपनाई को पचहत्तर वेदी तपो, आओ पहले देखो, जानो, परखो और उसके ऊपर अमल करो। हमने पिछले सत्तर सालों में एक ही गलती की कि जैसे कि गालिब का एक कथन है कि जिंदगी भर गालिब एक ही भूल करता रहा, धूल चेहरे पर थी आईना साफ करता रहा। हम लोग अभी तक आईना ही साफ करते रहे, हमारे चेहरे की धूल हमने साफ करने की कभी कोशिश ही नहीं की, इसीलिए सारा कुछ हमारे हाथ से निकलता हुआ नजर आ रहा है। अभी लखीमपुर की घटना अगर हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारे जो फंडामेंटल राइट्स है और जो भी चीजें हमारे हाथ से निकल चुकी है ऐसा लगता है, लेकिन इसमें अभी हुआ कुछ नहीं है।
मेरा फोटो भी चला जाएगा ऐसे कर।
जैसा कि Sudhir Raj Singh सर हर दिन के एपिसोड में बताते हैं कि बस एक ही इलाज है इसके ऊपर, अगर हम हम अभी भी जुड़ जाते हैं तो अभी से ही परिणाम शुरू हो जाता है। बुद्ध की vipassana में यही कहना है कि जब तक तुम संवेदनाओं को देखो, जानो, परखो, तो आज ही तुम्हारी संवेदना तुम्हारा परिणाम दिखाती है। ऐसी बात कुछ है, हम अगर आज से ही जुड़ना शुरू करते हैं, ईमानदारी से जुड़ो, और उसमें हमारा पद, पैसा, प्रतिष्ठा और अहंकार, ये इंडिविजुअल बातें बाजू में रख देते हैं और इकट्ठा होकर काम करते हैं, तो सारे सॉल्यूशन हमारे हाथ में है, पैरों तले आएंगे। जैसा कि वो उदाहरण भी देते हैं कि सिख लोगों का, बाबा साहब ने एनिलेशन ऑफ cast में कहा भी है कि सांस्कृतिक क्रांति और सामाजिक क्रांति होना बहुत जरूरी है, तब तक पॉलिटिकल क्रांति सक्सेस नहीं होती। हमारे एक सौ इक्कीस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, फिर भी वो कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने सांस्कृतिक क्रांति के बारे में कभी सोचा ही नहीं, सामाजिक एकता के बारे में कभी सोचा ही नहीं। तो इसीलिए सॉलिडरिटी जो है, हमारी एकता, यही सबसे बड़ी चीज है। और इक्वालिटी अगर हमें लानी है तो सॉलिडरिटी में हमें सोचना ही होगा। एकता अगर हम बनाते हैं, संगठित अगर रहते हैं, तो हमें इक्वालिटी लाने के लिए कोई देर नहीं लगेगी। और बाबा साहब ने कहा है कि equality is another name of democracy, जो लोकतंत्र का दूसरा नाम है इक्वालिटी। और उन्होंने फिर कहा है कि आज की डेमोक्रेसी कैसी है, तो democracy in India is top dressing on an Indian soil which is essentially undemocratic. आज का जो लोकतंत्र है वो मूलतः केवल ऊपरी ऊपरी तौर पर है, समाज का तीसरा तीन प्रतिशत हिस्सा ही इसका बेनिफिट उठा रहा है और हम लोग उसका कुछ बेनिफिट नहीं उठा पाते हैं। इसका एक ही रीजन है कि हमें समझ में नहीं आया अभी तक कि हमने क्या करना चाहिए था।
विचार तो हम बहुत करते हैं लेकिन अमल करना हम सीखते नहीं है, जानते नहीं है। बस अब अगर हम दिल से अमल करेंगे, दिल से अमल करेंगे तो कल से परिणाम आना शुरू हो जाएगा। बस ये ये WE THE PEOPLE से जुड़े रहो और जुड़ते जुड़ते हम कैसे बन जाएंगे, जुड़ते जुड़ते हमारे कैसे परिणाम आएंगे, कितने रिजल्ट आएंगे, इसकी मत सोचो, क्योंकि जुड़ना ही परिणाम है। जितना जुड़ेंगे मन से, दूसरों के प्रति आदर रखेंगे, और understanding is the basic nature of universe, ऐसा भी बुद्ध ने कहा है कि दूसरों को समझ लेना ये विश्व का सबसे बेसिक नियम है। हम जुड़ेंगे तो दूसरों को समझ लेंगे, और जैसे जैसे समझ लेंगे वैसे वैसे हमारे बीच के जो वो जो, जो भी कोई कारण है बिखराव के, वो धीरे धीरे नष्ट होते जाएंगे, और हमारे बिखराव के कारण नष्ट हो गए कि परिणाम आना बिल्कुल तय है। तो इतनी बात कहनी थी मुझे, जरा आखिरी से देर से जुड़ा हूँ इसीलिए माफी चाहता हूँ। और सभी को धम्म नमो बुद्धाय, जय भीम, जय संविधान।
जय भीम, नमो बुद्धाय सर, बहुत बहुत साधुवाद सर। हाँ परिहार सर आगे आ, आ, बताएं सर, निर्देश दें क्या?
आगे कंक्लूड करा लो। और लेकिन मैं भी थोड़ा ये किसी का किसी ने संघ और संगठन के बारे में लिखा है कि संघ में सारे लोगों को समानता का अधिकार होता है, सबको अपनी अपनी बात रखने का हक होता है, लेकिन संगठन में ऐसा नहीं होता। संगठन का मुखिया ही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। मुखिया की हर बात को मानना, संगठन के लोगों को मानना जरूरी है। जो उनकी बात को नहीं मानता यानी उल्लंघन करने पर संगठन से निकाल दिए जाते हैं। जबकि संघ में ऐसा नहीं होता, इसमें संघ ही प्रमुख होता है, कोई एक मुखिया नहीं।
जी
तो ये कुछ बीच में चैट वगैरह की बातें हैं, मैं देख रहा था नंबर वंबर।
तो परिहार सर मैं ये थोड़ा सा एक मिनट बोलूं सर?
हाँ बोलो बोलो, कोई नहीं, अभी है time.
Sir ये मैं कहना चाह रहा था कि जैसा आज का सब्जेक्ट रखा गया था, तो इसमें जैसे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि समाज में समर समाज में अपने साथियों को ज्यादा से ज्यादा संख्या में कैसे जोड़ा जाए। तो जैसा कि आ, मैं फर्स्ट आवर में देखा था आ, कि ज्यादा साथियों से ये सवाल किया जा रहा था कि आप संविधान के बारे में बोले, तो आ, हमें लगता है कि अगर मेरा साथी आ, काफी लोग हैं जो मंच पे बोल नहीं पाते हैं, अपनी बातों को रख नहीं पाते हैं, तो मेरा सुझाव ये है कि इस संदर्भ में हमारे WE THE PEOPLE संघ से एक व्यक्ति कोई बात रखे कि ये ये स्थिति है, हमारा संविधान खतरे में है, इसको बचाने के लिए क्या करना है और हम लोग क्या कर रहे हैं। और ये सभी लोगों से अगर इस तरह के सवाल अगर हम पूछेंगे तो ज्यादातर साथी बचना चाहेंगे और जुड़ने से कतराएंगे। तो ये सवाल मैं मेरी मेरा ये विचार है सर, और अच्छा है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, मैं अपनी राय रख रहा हूँ। तो आ,
Thank you thank you doctor साहब। अच्छा मैं एक मिनट ये बता देता हूँ।
जी सर,
अब इसमें जो है ना, हमें एंकरिंग या जो है सबको एक किस्म से मौका देना है, कोशिश करें तो वो एक तो रिक्वायरमेंट है, और सब तरह के जो साथी हैं यहाँ पे आते हैं उनको पढ़ा के या सारा कुछ करके नहीं ला सकते। और जो कोई साथी ऐसा जैसे उनको मौका दिया उन्होंने अपने हिसाब से जो किया वो welcome है, कोई ऐसा कुछ नहीं है उसमें, कोई उन्होंने चलो अपने हिसाब से कर लिया तो उसमें भी कोई ऐसा नहीं लगा, ठीक है। लोग उन्होंने जो एक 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 मिनट मेरी बात सुनो, वहां पे उन्होंने जो भी क्वेश्चनरी या कुछ करते रहे तो ऐसी बात नहीं, हमारे लोग लोगों ने अच्छा, उससे ये भी हमें पता चला कि संविधान के बारे में लोगों को अच्छी जानकारी है, कोई अनपढ़ है तो भी, और जो भी मोटी सी बात है अभी क्या प्रॉब्लम है क्या, तो कम से कम वो भी पता चला हमें।
नहीं सर, मैं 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 हाँ हाँ हाँ
तो इसमें कोई बात नहीं है, नई चीजें हैं, कोई एक जरूरी नहीं है कि हमें एक उसी ढंग से ही कोई चलना है।
हाँ
यहाँ एंकरिंग और सिस्टम है, कोई नहीं, सब जुड़ते हैं और ऐसा कुछ नहीं है कि उससे कोई नुकसान होता है।
नहीं सर, मैं नहीं मैं नुकसान की बात नहीं कर रहा हूँ।
और दूसरा आज का ना टॉपिक, एक मिनट, एक टॉपिक भी आज उसको समझने का है, उसको एक्चुअल में क्या था कि हमारा जो संविधान है उसको ताकत कहाँ से मिलती है, वो WE THE PEOPLE से मिलती है।
हम्म
वो बात को दूसरी तरह से लिया गया है, बस इस पे डिस्कशन करना चाहिए था, कैसे मिलती है, क्यों है बात, मतलब इश्यू यही था, बस इस पे डिस्कशन था।
नहीं सर, जैसे
तो बात ऐसे मुड़ गई कि हाँ संविधान के बारे में आप क्या जानते हो, लेकिन वो भी कोई ऐसी बात नहीं है, अच्छी रही है उसमें चर्चा।
हाँ सर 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 आ, मैं ये कह रहा हूँ सर, जैसे सुधीर राज सर अक्सर हम लोगों को दिशा निर्देश देते हैं आ, कि ये जितने हमारे समर समाज में संगठन है वो सभी आ, हमारे महापुरुषों का नाम लेते हैं, सब लोग उनको माला फूल चढ़ाते हैं, लेकिन आज लाखों की संख्या में संगठन है, सब लोग इस काम को कर रहे हैं, सभी लोग जगा रहे हैं, लेकिन आज हम लोग जग नहीं पा रहे हैं, हमारा समाज बिखरा पड़ा है।
जी
तो हम अलग ढंग से समाज को इकट्ठा करने की कोशिश WE THE PEOPLE संघ कर रहा है।
जी जी
तो हम लोग जोड़ने और जुड़ने की बात पे, बाकी या और कोई मेरा अदरवाइज कुछ अलग विचार नहीं है सर।
वो ठीक है, कोई बात नहीं, आप भी ठीक कह रहे हो। मैं तो एक उस बात के लिए कह रहा था भी ये सब तरह के लोग हैं, हमें उन पे ज्यादा इस तरह वो दिखाने की जरूरत नहीं है, सब सही है। उन्होंने भी अच्छा किया, एक घंटा जो भी किया, कोई ऐसा कुछ नहीं रहा हुआ। और तो एक और बात भी है, कोई बात नहीं, जो है इसका इश्यू जो है जनरली हम बात कर लेते हैं, जैसे सुधीर राज जी, यहाँ संघ है, कोई एक आदमी थोड़ा ही है, संघ की बातें हैं सारी, उनके रिप्रेजेंटेटिव है, चलो वो कह रहे हैं, कोई और कटके साहब कह रहे हैं या एडवोकेट रामचंद्र जी कह रहे हैं, आप कह रहे हो, कोई ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ, thank you very much sir. आगे सर, हाँ हाँ कंक्लूड करने के लिए सर,
वो सब कहने की बात है, उसको संघ की बात करें हम, हर कोई फिर वो बात करने लग जाते हैं, वो नाम ले लेके, तो वो कोई नाम थोड़े है यहाँ किसी का, ये तो संघ है यार।
हाँ कंक्लूड हाँ कंक्लूड करने के लिए बताएं सर।
कंक्लूड। अच्छा, एक मुनीराम बोध जी ने हैंड रेज कर रखा है, अगर बोध साहब, मुनीराम जी आ, आए आप। एक प्रिंस भारती है, वो भी कुछ कहना चाह रहे हैं, एक भारती और भी थे, मैं दोनों का नाम नोट किया था, शायद इन्होंने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया है तो।
प्रिंस भारती जी,
ये मुनीराम बौद्ध साहब का हैंड रेज है। मुनीराम बौद्ध साहब,
हाँ उनको भी बोला है वो आ जाए चाहे पहले।
मुनीराम बौद्ध, हाँ आइए सर, मोस्ट welcome.
हेलो सर, Hello, आवाज आ रही है क्या सर?
हाँ आइए सर, आइए।
आ रही है आ रही है आ रही है सर।
हाँ आ रही है सर, बोलिए
हेलो
बोलिए सर, बोलिए बोलिए, मोस्ट welcome sir.
जी जी सभी को मेरी ओर से नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
प्रिंस भारती जी, हाँ बोले बोले।
हाँ जय भीम नमो बुद्धाय सर।
जी जी नमो। क्या है, इस भारत में हम भारत के लोग अच्छा टॉपिक, अच्छा शीर्षक, अच्छा सारांश लिया गया the people बहुत अच्छा है। सभी भारत में और ऑल इंडिया एवं वर्ल्ड में भी इसकी सराहना हो रही है। लेकिन मनुष्यों को जब तक दुख नहीं होता तब तक वो चेतना की ओर नहीं जाते। बाबा साहब ने बना बनाया सब कुछ दे दिया, हम उसका दुरुपयोग कर रहे हैं, सदुपयोग करने कर नहीं कर पा रहे हैं। हमारे जो बाबा साहब ने कहा था कि पढ़े लिखे लोगों से ही हमें कुछ लाभ नहीं मिला। इस समय भारत में ऐसी परिस्थितियां हैं कि हमने लाभ ले लिया, लेकिन हम अपने निचले तबके को नहीं समझा पा रहे हैं। जैसे कि मान्यवर Kanshiram ने कहा था कि यदि समाज के हित में संविधान बचाने को चलना है तो दस किलोमीटर पैदल चल के काम करो, और हमें धरातल पर उतरना पड़ेगा। धरातल पर हम सभी जाएंगे तभी इस समाज को आगे बढ़ा पाएंगे और संविधान को बचा पाएंगे। संविधान तो खतरे में है तो है, लेकिन ये बहुजन समाज खतरे में है, ऐसा मेरा मानना है। सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम।
Thank you Prince ji. Prince ji आपकी वीडियो भी ऑन कर लेते तो ठीक था,
सब में
और आपने अपनी इंट्रोडक्शन नहीं दी है वो भी बताएं प्लीज।
जी सर, मैं एच के प्रसाद एडवोकेट, वो बच्चे के नाम से जुड़ा था सर।
ओके ओके, फिर तो आप पहले भी जुड़े होंगे ना। एच के प्रसाद, हाँ जुड़े हुए हैं आप पहले भी, है ना।
जी जी जुड़ता हूँ सर। सर ji ji thank thank you sir.
Sir आप अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए सर। मनीराम बौद्ध साहब,
एच के एच के प्रसाद है।
मनीराम, हाँ मुनीराम बौद्ध साहब अगर मेरी आवाज सुन पा रहे हैं तो अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए। Thank you very much sir, बहुत बहुत साधुवाद।
doctor Swami sir, मैं भी लाइन में
हाँ बोलिए सर, बोलिए बोलिए।
लाइन में हूँ सर, मुझे भी।
अभी हैंड रेज का टाइम है निरंकारी जी, अभी जीरो नहीं हुई।
हाँ निरंकारी सर बोलिए, मोस्ट welcome sir, जय भीम नमो बुद्धाय।
जी जय भीम, नमो बुद्धाय सर। बीच में थोड़ी देर नहीं रहा हूँ मीटिंग में। आज की मीटिंग सर जो हम टॉपिक देते हैं तो टॉपिक में मैं आठ बजे से नौ बजे तक जब तक साथी सब थे एडवोकेट तो हम बने रहे और अच्छी इसलिए बोलने की जरूरत पड़ी कि उनका हमें एक घंटा को कार्यक्रम, इसके बाद हम नहीं रहे, वो तो ठीक था टॉपिक के अनुसार जिस तरह से एंकरिंग कर रहे थे।
सर सर आप निरंकारी जी एक मिनट, आप कंक्लूड भी कर देना प्लीज।
जी जी जी
हाँ निरंकारी सर, आपको आपको कंक्लूड भी करना है।
चलिए चलिए, thank you sir. मैं
आप ठीक चल रहे हैं, बता के इस कार्यक्रम का।
thank you sir. तो मेरे कहने का ऐसे था कि जो जो हमारे जूम मीटिंग के जो टॉपिक रखते हैं सर, विशेष उसको हम कहते हैं स्पेशल है, तो जब टॉपिक विशेष पर हमारी चर्चा होती है तो इंट्रोडक्शन तो ठीक है, लेकिन इंट्रोडक्शन के साथ जहां तक मेरा आकलन है कि एडवोकेट सारथी ने आठ बजे से नौ बजे तक टॉपिक के अनुसार जैसे होना चाहिए बहुत अच्छा संचालन किया है और उसकी गुणवत्ता पर हमें कोई संदेह नहीं है। ये अलग बात है कि वो एंकरिंग में पहली बार आए थे तो हमारे नए पुराने साथियों में वो पर, कर, क्लियर नहीं कर पाए डिफरेंस कि कौन पुराने लोग हैं कौन नए हैं। कई बार उन्होंने डॉक्टर लाल सिंह, मनीषा बहन जी जैसे हम लोग जानते हैं कि ये पुराने लोग हैं, रोज जुड़ने वाले हैं, लेकिन उनको
आपके अगर आप, आप जानते हो आपके साथी हैं कोई हिमाचल, पंजाब, हरियाणा से, तो उनको इनवाइट कर लो और वैसे बोल दो कि जो भी नए साथी हैंड रेज करें।
Members having the right. Am I start?
Yes, start कीजिए, स्टार्ट कीजिए।
Okay. Okay. और मैं बता देना चाहता हूँ कि मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ, जिला ऊना, और मैं प्रोफेशनल से एडवोकेट हूँ और नाइनटीन नाइंटी सेवन से मैं प्लीज प्लीज
आप क्या लिए? पाँच ग्राम का लिए लिया था कि खोली लिया, हम तो साड़ी लिए तो प्लस।
यस मैम, क्या आ, कोई बोल रहा है बीच में? Hello hello hello, are you hearing me? Okay okay. तो आ, जो नए साथी अभी पच्चीस पार्टिसिपेंट जो है इसमें जुड़े हैं, जो नए साथी अभी ज्वाइन करे हैं वो प्लीज हैंड रेज करें इमीडिएट।
नया साथी जो भी जुड़ा है, हाँ, हुक्म कालिया, हुक्म कालिया जी, आ, आपका WE THE PEOPLE में हार्दिक अभिनंदन है। और साथ में इनके एक और जुड़े हैं डॉक्टर मुल्याम सिंह फ्रॉम जे, इन्होंने हैंड रेज कर रखा है। आपका भी आ, प्रो, इस प्रोग्राम में WE THE PEOPLE में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज के कंसेप्ट में आ, दिया गया है कि आज हमें power of constitution from the people of India, तो इस कंसेप्ट के साथ सीधा संविधान के साथ ही जुड़ना बेटर रहेगा। मैं सभी साथियों से अनुरोध करूंगा कि आ, मैं समय समय के ऊपर सभी से क्वेश्चन भी रेज होंगे और स्ट्रिक्टली उसका जवाब भी मांगा जाएगा। जो भी साथी इसमें जुड़ा होगा किसी का भी नाम लिया जा सकता है। ये जरूरी नहीं है कि जो ऑलरेडी जो इसमें पार्टिसिपेंट हैं उन्हीं को हम इसमें आ, मैं कॉल करूंगा। मुझे लगभग पार्टिसिपेंट्स का पता है कि जो डेली जुड़ते हैं और जो नए आते हैं उनसे हम जरूर चर्चा में उनको चर्चा में रखेंगे। तो we the people of India के बीच सीधा पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इसके साथ मैं सबसे पहले चलूंगा कि हुकुम सिंह कालिया जी, हुकुम सिंह कालिया जी प्लीज आपने हैंड रेज करा है और आप जुड़े।
Yes sir.
हाँ, Hukum Singh Kalia ji please come on the face. अपना जो माइक है, माइक के साथ साथ अपना जो वीडियो उसको भी ऑन करें और हैंड रेज करके सामने आए। हुकुम सिंह कालिया जी, हेलो हुकुम सिंह कालिया जी, आप पहली बार जुड़े हैं?
Yes sir.
हुकुम हेलो साहब, मैं मेरे पास सिर्फ एक घंटा मुझे प्रोवाइड करा गया है। आप जंग हैं, हाँ, आपका अभिनंदन है, आप जंग है, आपका बहुत बहुत अभिनंदन इस प्रोग्राम के बीच।
Yes sir.
आप कहाँ से हैं और कौन सा प्रोफेशन है आपका, प्लीज अबाउट।
सर मैं हरियाणा हिसार जिले से हूँ सर।
जी जी जी, क्या काम करते हैं?
सर मैं एम ए कर रहा हूँ अब इकोनॉमिक्स से।
इकोनॉमिक्स एम ए कर रहे हैं, आ, बहुत बढ़िया है। और इकोनॉमिक्स लगता है कि आर्थिक स्थिति के ऊपर आप हमें अच्छा बता पाएंगे। जब भी आर्थिक मुद्दों के ऊपर चर्चा साथ साथ होती रहेगी तो उसमें आप अच्छा नरेट कर पाएंगे। देखिए, इस वक्त हम भारत के भारत का संविधान कभी देखा है आपने? बुक Hello देखा है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है।
Yes sir.
ये जब मैं कहूंगा कि अगर युवा जो है हमारे भारत के संविधान को देखने के साथ साथ स्टडी भी कर रहा है कुछ।
हेलो, आपकी माइक अपने मौत के पास रखें, Phone को आप मौत के पास लेके जाए।
Hello sir. Yes sir.
हाँ, तो देखिए आज के कंसेप्ट में सबसे पहले आपसे ही शुरू करेंगे कि पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो किस तरह से हम देखें कि हमारा संविधान जो है वो हमें पावर पावर प्रोवाइड करता है, वो आपका क्या व्यू है इसके ऊपर?
Yes sir.
प्लीज एक मिनट ही मैं दे पाऊंगा आपको, क्योंकि मैंने लगभग जितने पार्टिसिपेंट है मैं उनको जोड़ना है इसमें, तो एक मिनट में आप अपना जवाब दें कि किस तरह से हमारा संविधान जो है हमें इंपावर करता है।
सर पहले तो सभी को इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए सर। हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमें संविधान के बारे में बताना चाहिए लोगों को कि हमें क्या कैसे कानून है, किसके और उसके क्या रूल है, क्या नियम है, और सभी के मतलब ये संविधान है, ये सभी जितने भी मनुष्य हैं सभी के लिए समान है।
हम्म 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 ठीक ठीक ठीक। आ, आ, मगर मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप आ, जो हमारा जो पावर है, जो पावर है ये संविधान से ही हमें मिलती है या किसी और चीज और है, कोई और और कोई डॉक्यूमेंट है जिसके संविधान के अलावा जो हमें पावर गेन प्रोवाइड करता है?
सर वैसे देखा जाए तो संविधान से ही मिलती है सर हमें पावर है, जो जितना सभी के लिए समान है सर।
राइट, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, thank you thank you. आप जुड़े रहें और आगे आपसे समय समय के ऊपर मैं जवाब लेता रहूंगा। आप न्यू न्यू कमर है, आपका हार्दिक अभिनंदन, thank you.
Thank you.
Hukum Singh Kalia ji के साथ अभी कोई और नया पार्टिसिपेंट ज्वाइन करा है? नो। कालिया जी आप प्लीज अपना हैंड डाउन कर लें। Any other participant want to uh, want the copy of the circular of the central government order ways and means of the insurance reservation for S C S T and O B C, right? एक किसी ने व्हाट्सएप में लिखा है कि कोई रेजन हजारा जी हैं, ये एस सी एस टी की रिजर्वेशन ओ बी सी की light of preservation outsourcing of work and contractual employment के ऊपर ये बात रख रहे हैं। तो देखिए ये हमारा संविधान तो पावर तो हमें प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन इसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए जो हमारी जुडिशियल सिस्टम जो है या फिर जितने भी हमारे लोग जो हैं जो बैठे हैं मेन चेयर्स के ऊपर देश के बीच या विदेशों के बीच, चाहे वो फॉरेन फॉरेन मिनिस्ट्री के साथ जुड़े हुए हैं या फॉरेन लाइसेंस के साथ जुड़े हुए हैं, या फिर हमारे जो इंडिया के बीच आई ए एस I P S जो, या फिर हमारे एस डी एम या तहसीलदार जो उस रैंक के पर्सन जो किस तरह से ऊपर इसको इंप्लीमेंट करते हैं, या डी एम है या फिर चीफ सेक्रेटरी है स्टेट का, वो किस तरह से क्यों इंप्लीमेंट करते हैं, इसकी तरफ मैं आगे बढ़ाऊंगा। अभी किसी का नाम लेते हैं, भूप सिंह रावत, आ, कोई भूप सिंह रावत जी हैं?
भूप सिंह रावत अगर सुन रहे हैं तो अपना माइक, ऑडियो और वीडियो दोनों ऑन ऑन करें। भूप सिंह रावत।
अनुभव जी का हाथ रेज है, हैंड रेज है अनुभव जी का।
अनुभव जी,
हेलो सर नमस्ते।
हाँ नमस्कार नमस्कार अनुभव जी, हाँ आप कहाँ
हेलो सर।
Yes sir.
से हैं?
जी सर। जी
अनुभव अनुभव जी आप कहाँ से हैं?
मैं लखनऊ से हूँ। सबसे पहले जय भीम, नमो बुद्धाय सभी साथियों।
उत्तर प्रदेश संभल।
जी जी जय भीम आपको भी।
मैं लखनऊ से हूँ, गोमती
हाँ
हेलो।
नगर से।
जी मैडम, आप कौन सी फील्ड में हैं?
मैं एक स्टूडेंट हूँ अभी और प्रिपरेशन कर रही हूँ सुपर टेट के
किस फील्ड में हो आप स्टूडेंट?
और सोशलिस्ट सोशलिस्ट भी एल एल बी कर रहे हैं सर।
जी हाँ, आप आप जरा अपना माइक, अपना फोन जो है स्टेबल रखें ताकि आप आराम से बात कर सकें।
Yes sir.
हाँ, कौन से फील्ड में है आप मैम?
बस मैं अभी तो स्टूडेंट हूँ और स्टूडेंट के साथ साथ में थोड़ा सा लिखती भी हूँ समाज के लिए, जो समाज में प्रेजेंट टाइम पे जो भी चलता है थोड़ा बहुत।
राइट मैडम, आप okay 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 I hear you you have you are also right toward the society. लेकिन आज का जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट रखा हुआ पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। मैम आपने संविधान की किताब कभी देखी है?
जी बिल्कुल, हमारे पास संविधान है।
ऑलरेडी है। तो ये बताएं मैम कि वुमेन्स को वुमेन्स को क्या ये संविधान एम्पावरमेंट देता है कि वो आ, किस तरह की एम्पावरमेंट वुमेन को प्रोवाइड कर रहा है भारत का संविधान?
हाँ, हम आज संविधान की वजह से।
प्लीज आप अपना मोबाइल जो है स्टेबल रख रहे हैं, प्लीज
हेलो सर, संविधान
अपना मोबाइल जो है एक जगह स्टेबल कर रहे हैं।
सर ईयरफोन लगा रखा है, ठीक है।
हाँ जी बोलिए।
आज अगर हम अगर फील्ड में जा रहे हैं, अगर हमारी एक सेल्फ आइडेंटिटी, अगर हमारी एक पहचान है तो वो संविधान की वजह से ही है। और हमें हिंदू कोड बिल और जैसे और बाबा साहब ने काफी मुझे अधिकार दे रखे हैं, जिसकी वजह से आज मैं फ्रीडम हूँ, स्वतंत्र हूँ और इतने सारे अधिकार मिल रखे हैं। आज मैं हर जगह ग्वालियर, एम पी, जहाँ भी कार्यक्रम होते हैं मुझे जाने का मौका मिलता है और समाज में और सभी तरह से सबसे बात करने का मौका मिलता है। तो बाबा साहब ने महिलाओं के लिए इतने सारे राइट्स दे रखे हैं। आज बाबा साहब ने इतने मतलब हमारे लिए राइट्स दे रखे हैं, लेकिन हमारे समाज की महिलाएं पढ़ना ही नहीं जानती हैं। और अगर आज की डेट में देखा जाए उनको समझाना भी बहुत मुश्किल है और अपना काम भी उनको समझाना।
Okay
हमारे लिए तो बाबा साहब ने काफी राइट्स दे रखे हैं।
right okay madam, right to right to equality जो है, राइट टू इक्वलिटी जो है, जो आर्टिकल चौदह जो हमारे संविधान में दिया गया है, आ, आप क्या देखते हैं इसके इस राइट टू इक्वलिटी को जिस तरह से आज के सिस्टम में इसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है, आप इस पर क्या आ, बोलना चाहेंगे, जरा जरा आप बताएंगे?
हम्म। जी जी। हाँ हाँ। जी।
ये एक मिनट के लिए समय आपके पास, एट ट्वेंटी हो गए, ट्वेंटी वन तक आपको मैं क्लोज करूंगा, नेक्स्ट को बुलाऊंगा जी।
हाँ जी, ये मतलब जो मैं समता का अधिकार बाबा साहब ने दिया था और उस पे देख रहे हैं कि आ, काफी कुछ संशोधन हो चुका है और वैसे भी आ, संविधान को बदलने की कोशिश हो रही है। और यही चीज हमारे लोग कहते हैं कि संविधान बदलेगा तो गोलियां चल जाएंगी, लोगों पे एक डंडा भी नहीं निकलेगा, लोग को जिस हिसाब से बोलते हैं, मैं तो ये कहती हूँ तो हमारा पूरी तरह से संविधान खत्म हो रहा है। उसके लिए अगर हम लोगों को एक साथ मिलके ही आवाज उठानी होगी सबको एक, जैसे आप इतना अच्छा कार्यक्रम कर रहे हैं, एक ऑनलाइन जैसे मीटिंग करते हैं, सब सब लोग आ रहे हैं, तो अच्छा घर में मतलब अगर एक बंदा अगर जागरूक होता है ना तो पूरा मतलब पूरा फैमिली जागरूक हो जाता है। वो चार जगह बैठता है, बोलता है, ये मतलब बताता है संविधान के बारे में, बाबा साहब के बारे में, तो उससे काफी जागरूकता आती है। तो अगर इसी तरीके से हम लोग जागरूक होके मतलब काम करते रहेंगे प्लेटफॉर्म पे, तो इससे मतलब थोड़ा सा मतलब हम अपने आप को मजबूत कर सकते हैं और अपने संविधान को मजबूत कर सकते हैं।
ओके, तो मैम ये ये जो ग्रुप जो WE THE PEOPLE से ग्रुप अभी जो फेम हुआ है और जो थ्रू आउट कंट्री और वर्ल्ड के लोगों को इसमें जोड़ता है, क्या आप इस ग्रुप से कुछ पॉजिटिविटी गेन करते हो या फिर वैसे ही आप कभी जुड़ते हैं, या कैसा लगता है आपको ये ग्रुप का पर्पस किस तरह का है, मोटिव?
जी। जी। मुझे ग्रुप का जो एक मोटिव है, जो पर्पस है, मुझे मतलब काफी हद तक बहुत अच्छा लगता है और मुझे प्राउड फील होता है कि इसमें सभी सभी तरह के लोग शामिल होते हैं और सभी को अपनी बात रखने का मौका मिलता है और इससे काफी समाज में जागरूकता आती है।
Right right right, thank you thank you
हम अभी ग्वालियर कार्यक्रम में गए थे, वहाँ के वहाँ पे काफी महिलाएं मिली थी, तो बहुत अच्छा लगा। हम भी, और एक जबलपुर से हैं मैडम राजकुमारी बंसल जी मिली थी, और उसमें हम भी as हाँ, मैं भी चीफ के, हाँ।
ji ji, thank you thank you ma'am, thank you thank you thank you. Madam Rajkumari को कहें कि कल वो ज्वाइन करें, मैडम राजकुमारी को भी कहें कि कल वो ज्वाइन करें।
हाँ बिल्कुल, जो, जो
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मैं नेक्स्ट पार्टिसिपेंट को बुलाना चाहूंगा जी।
जी ज्वाइन करते हैं। जी जी, okay, thank you sir.
Thank you
Okay sir.
Ramesh Sarathi ji,
ji.
जय भीम, नमो बुद्धाय। मैं चलो ज्वाइन कर लिया है, बहुत बढ़िया, चलो अच्छा चल रहा है। एक तो ना जो भी नए साथी जुड़े हैं अपना चैट बॉक्स में नाम और मोबाइल नंबर जोड़ दें, और उनको कहाँ से लिंक मिला थोड़ा सा बता दें।
जी
सारथी जी थोड़ा ये पूछ लें एक बार, इंट्रोडक्शन पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करें, उसके बाद अपने टॉपिक पे कोई आप बोलो या कोई एक थोड़ा सा पाँच सात मिनट का पौने उसी आप बोल लेना चाहें, और उसके बाद फिर कोई बाद में जो टाइम होगा साढ़े नौ उसके बाद एक बार और बोलेंगे।
ओके जी जी ठीक, ओके ओके ओके
तो बहुत बहुत अच्छा है, बच्चे जुड़े हैं अनुबोध और
okay. Bablu Lal Bablu Lal Bonkar प्राय देवराला कुछ ऐसा लिखा है। तो बबलू लाल जी आप जुड़े, आप ज्वाइन करें सर, बबलू लाल जी।
हाँ जी, ये बाबूलाल जी
ज्वाइंट है सब, अपना इंट्रोडक्शन दें और ब्रीफ में, और अपना चैट बॉक्स में नंबर और नाम वगैरह डालें, और बाद में बोलने के लिए भी थोड़ा टाइम होगा तो बाद में मिल जाएगा।
हाँ
हाँ जी श्रीमान जी, ये बाबूलाल जी बुनकर प्रिंसिपल देवराला से हैं और मैं डॉक्टर संतोष कुमार सोरठा बोल रहा हूँ उनके मोबाइल से, और मैं नीम का थाना कॉलेज में प्रोफेसर हूँ संस्कृत लिटरेचर में, और मेरा नंबर है सतहत्तर पच्चीस नौ सौ बीस नौ सौ पैंसठ।
हम्म जी
मैं आज ही इसमें डॉक्टर ओ पी वर्मा जी हैं हमारे यहाँ अजीतगढ़ में, पी एम ओ साहब हैं, उन्होंने मेरे को बताया, इसलिए मैं अभी आपको लाइव बात कर रहा हूँ आपसे। तो मुझे अच्छा लगा और संविधान को बचाने के लिए एक जुड़ाव है, ये बहुत अच्छा है और मैं भी चाहता हूँ कि ऐसे लोग जुड़ते रहें और हम जिससे कि संविधान को बचाने का पूरा प्रयास करें।
ओके। मैडम ने अभी पीछे बोला कि एक मैडम अनुबोध जी थे, आ, उनका क्वेश्चन था कि भारत का संविधान जो खतरे में है, आप इससे कितने सहमत हैं?
इससे सहमत हैं क्योंकि हमारे जो वर्ग है उस वर्ग को मतलब इस संविधान को बिल्कुल ही दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इससे तो पूरा खतरे में ही है। तो ये तो इसमें स्पष्ट ही दिखाई दे रहा है कि आए दिन
क्या जे क्या जे जे संविधान हमें टोटल एम्पावरमेंट दे, देता है, जैसे फ्लेक्सिबल या रिजिड तक फ्लेक्सिबिलिटी के तौर के ऊपर इसको खत्म करे, किया जाएगा?
हाँ फ्लेक्सिबल है, इसीलिए खत्म करेंगे। और ये करने का इनकी जो मानसिकता है ना, इसीलिए हम चाहते हैं कि ये संविधान हमारा एज it is लागू रहे, इसमें किसी प्रकार के कोई चेंजेस नहीं आए और यही लागू रहे, तब भी हमारे वर्ग विशेष को हमें लाभ मिलेगा, अन्यथा तो वो जो सदियों पुरानी जो परिपाटी चली आ रही।
Okay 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 thank you okay okay thank you thank you sir, thank you thank you thank you thank you. आप बने रहें। हम नेक्स्ट जो भी हैंड रेज आ रहा है, किसी का हैंड रेज हुआ है उसको पार्टिसिपेंट को बुलाते हैं। बाबूलाल जी थे और आपका धन्यवाद, आप जुड़े रहें, आपको फिर मौका दिया जाएगा प्लीज। और साथियों को और भी जोड़ें ताकि जो ग्रुप जो अब आगे से आगे बढ़ता रहे। तो मैं बीच में से किसी और साथी को बुलाना चाहूंगा। आ, कोई जे डॉक्टर लाल सिंह जी हैं, कोई doctor Lal Singh sir please अपना ऑडियो और वीडियो दोनों ही ऑन कर ले।
जी।
हाँ आ, सर प्रणाम। और आज के सर कंसेप्ट में शायद आप तो पहले भी सर जुड़ते हैं, आज मुझे मौका दिया गया कि आप इसमें पार्टिसिपेट करो और शुरुआत करें पावर ऑफ the constitution के साथ।
जी जी।
तो मैं सर आपसे ये जानना चाहूंगा कि दो जो हमारी मैडम एक जहाँ पे अनुबोध जी जुड़े थे, उन्होंने बोला, उन्होंने बताया कि आ, जो संविधान है, संविधान को खत्म किया जाने जाने वाला है, तो इसके लिए सर हमें कौन सी कौन से मेजर अडॉप्ट करने चाहिए कि जिससे हम इसको सेफ गार्ड में डाल सकें, चाहे जो सेफ रह सके।
जी जी। ये अभी मैं एक अखबार में पढ़ रहा था, उसमें कहा गया है कि अब भारत में बिना चुनाव के भी सरकार भाजपा बना सकती है।
हम्म
तो इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कितना बड़ा खतरा है संविधान को और हमारे जो भी अधिकार हैं उनको।
हम्म
तो इस समय जो जागरूकता हमें नहीं आई, अगर हम अब अपने स्वार्थों से नहीं उठ पाए और मैं से नहीं निकल पाए, ये मैं से निकलने का ही प्रयास है और मैं से वी में आने का प्रयास है, ताकि हम एक हो सके, हमारी एकता ही हमें बचा सकती है।
जी जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात है।
संगठन नहीं चाहिए हमें, हमें संघ चाहिए।
जी बिल्कुल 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 यूनियन चाहिए हमें, हमें यूनियन चाहिए, हमें ग्रुप नहीं चाहिए।
संघ उस उस तो हम तो बाबा साहब ने कहा संगठित रहिए, और हम संघ बना बना के अपने बैठ गए और हमने उसको तीन लाख टुकड़ों में बांट दिया बाबा साहब।
Right right right. तो आ,
इसलिए क्या हुआ है।
सारथी जी, वो भूप सिंह भूप सिंह रावत जी को आप रह गए थे, वो कुछ बोले थे, फिर बीच में उनको एक बार बुला लीजिए, वो कुछ कहना चाहते होंगे।
जी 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 सर, मैं कॉल करता हूँ इनको, कॉल करता हूँ।
जी जी
सर भूप सिंह रावत जी,
जी
sir please come come forward and reply sir, जो आपका पार्ट रह गया था उस पर रिप्लाई करें सर।
अब हम खाना खाएंगे ना, इसको बंद कर।
भूप सिंह रावत जी शायद बीच में से निकल गए हैं
नहीं अभी तो है वैसे, अनम्यूट नहीं हो रहे हैं।
जी। आ, चलो नेक्स्ट नेक्स्ट पर्सन को कॉल करते हैं।
कोई नहीं और हैंड हैंड रेज के लिए थोड़ा बोलते रहे, बीच बीच में हैंड रेज कर लें जो नए साथी जुड़े।
हाँ, जो न्यू कमर है वो हैंड रेज करते रहें और न्यू कमर जो है वो हैंड रेज करते रहें प्लीज। ये रमन बामने रायसेन मध्य प्रदेश से हैं।
जी सर, जय भीम सर, नमोदय सर।
जय भीम।
लाइट ने सर लाइट
साहिब आपको जी
सर लाइट नहीं इसलिए सर रायसेन मध्य प्रदेश रमन बामने सर, बहुत लंबे समय से जुड़ा हूँ सर।
जी, अच्छा अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप लंबे समय से जुड़े हैं और काफी कुछ इस हमारा जो यूनियन जो जो हम फ्रेम कर रहे हैं, संघ फ्रेम कर रहे हो रहा है, इसमें से काफी कुछ लर्न कर भी चुके होंगे।
जी सर।
तो सर आज का जो आज के विषय के बीच पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के साथ आज का विषय जो रखा गया है from the people of India, तो सर हम क्या हमें जो हमें जो मान लेना चाहिए कि भारत के संविधान के संदर्भ के तौर के ऊपर कि हम इस देश के नागरिक हैं?
जी सर। जी जी सर। ऐसा देश के नागरिक हैं सर, हंड्रेड परसेंट देश के नागरिक हैं सर।
आप कितने सहमत हैं? लेकिन लेकिन जो जो स्थिति अभी हमने पीछे देखी है वो संविधान को बदलने वाली है। पीछे भी सर ने बोला कि संविधान खतरे में है।
नहीं, बिल्कुल संविधान खतरे में है सर। ये संविधान खतरे में जब बिल्कुल सर तीन तीन जज सुप्रीम कोर्ट के ये बोल रहे हैं देश में आके कि संविधान खतरे में है, जब मजिस्ट्रेट जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज बोल रहे हैं तो जो है न्यायपाल का स्वतंत्र है, तो ये तो मानना चाहिए देश संविधान खतरे में है। अभी वर्तमान में अपने देख रहे हैं सर, जो बड़ी बड़ी अभी लखी बड़ी घटना घटी जिसमें लोगों को जाने के लिए रोका गया, विपक्ष को जाने के लिए रोका गया, इतनी बड़ी घटना घट गई, हृदय विदारक घटना।
जी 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 जी
उन किसानों को हम नमन करते हैं, उनके परिवारों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं हम यहाँ से मध्य प्रदेश की तरफ से। मतलब लोग इस जाने के लिए नहीं पहुंच पा रहे, तो ये हम समझ सकते हैं वास्तव में देश का संविधान खतरे में है सर।
जी मानने की बात है देश का संविधान खतरे में है, लेकिन हमें कौन से जो हमें क्या मेजर अडॉप्ट करने चाहिए कि जिससे हम इसको बचा सकें?
हम लोगों को सर इकट्ठा होना चाहिए सबको। We the people परिवार, हाँ, we the people जो परिवार हमारा है, सब इकट्ठा होके देश के संविधान को बचाया जा सकता है सर।
इकट्ठा होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल। Thank you thank you thank you जी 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 जी
बाकी कोई रास्ता नहीं सर, कोई रास्ता नहीं सर इसके अलावा। On the we the people platform ये देश के संविधान को बचा सकता है, हर नागरिक के अधिकार को बचा सकता है।
जी जी बिल्कुल,
देश में जैसे मतलब लूटी जा रही है, ये हमारा we the people परिवार बचा सकता है। और तमाम जो देश में जो बड़ी बड़ी घटनाएं घट रही है, इकट्ठा होने से ही बच सकती है सर। इसके अलावा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है भारत के अंदर इस हम देश के संविधान को बचा सके या घटना को रोक सके sir. Ji sir.
right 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 right, thank you thank you, आप जुड़े रहें, आपको फिर मौका दिया जाएगा।
Ji thank you sir.
uh, Babli Heera, Babli Heera ji हैं कोई
जी, जी, जी।
मनेवर बब, जी बबली हीरा जी आप जी हाँ आ, मैम नमस्कार, आपको जय भीम।
नमस्कार, जय भीम, नमो बुद्धाय सभी को।
जय भीम। हाँ मैम, आपका आज का आप शायद पहले भी आप जुड़े हैं और जुड़ते हैं आप, आ, मैंने आ, देख लिया, आपको पहचान भी लिया।
जी, जी, जी। जी, जी।
तो आज का कंसेप्ट, आज का जो विषय जो दिया गया था मेरे मुझे एक घंटे के लिए इसमें होस्ट एंकरिंग करने का मौका दिया गया है। तो पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का विषय हमने रखा है, आप पहले भी हमारे साथ जुड़ते हैं और सुनते हैं।
जी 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 जी
तो पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बीच जो वुमेन्स का एक अनुबोध ने बोला कि हमें औरतों को जो पावरमेंट मिली है, अनुबोध एक स्टूडेंट है और उन्होंने बोला है कि हमें ये पावर जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन से मिली है। तो आप इससे सहमत हैं?
जी जी
आने वाले समय में आप किस तरह से इसको देख रहे हैं कि क्या ये पावर आपके लिए सरवाइव रहेगी या ये खत्म हो रही है?
Specially for ladies.
हाँ
तो ये, अब लेडीज को जो पावर्स मिले हैं तो लेडीज को हमारी, जैसे बाबा साहब ने भी कहा है कि जो कुछ भी हम अधिकार मिले सब बाबा साहब की वजह से ही हम आज जो है यहाँ पर बैठे हैं जूम मीटिंग में। और आगे भी अगर हम पावर को उसको चलाना चाहेंगे तो हम सबको, जितनी भी महिलाएं हैं सबको इकट्ठा ही होना पड़ेगा, उसके बिना कोई चारा नहीं।
हम्म हाँ बिल्कुल। देखिए, जब एक कहावत है कि औरतें जो हैं, जो वुमेन्स है, उनमें इतनी शक्ति है कि अगर वो इकट्ठी हो जाएं तो किसी भी मुसीबत का पुरुष वर्ग जो है वो आसानी से उस पर कब्जा कर सकता है, उसको उसको जीत सकता है।
जी
लेकिन क्या कारण है मैम कि हमारी जो मैं जिस वर्ग से हम बिलोंग करते हैं, या जिस वर्ग की हम चर्चा कर रहे हैं, इनमें कितना क्या इतना फेयर क्यों है कि ये क्यों नहीं बाहर निकल के आती और क्यों मेन मेन स्ट्रीम में क्यों नहीं पहुंच पाती?
बिल्कुल जीत सकते जी।
जो पढ़ी लिखी वुमेन्स हैं क्या उनको एजुकेट नहीं कर पाती? जो कि संविधान का आ, हमारा जो right to life and personal liberty के साथ साथ जुड़ते हुए उनको राइट टू फ्रीडम जो, जो है उसको आज दिन तक भी उसके ऊपर एक चेक लगा लगा रहता है कि औरत जो है वो औरत बाहर हम नहीं नहीं उसको अलाउ करेंगे। तो इस पर जो है स्थिति हम लोगों पर ज्यादा इन, इन, यूज होती है, जबकि जो दूसरे लोग हैं उनकी औरतें जो है हर फील्ड के बीच जो विचरण करती हैं, हर फील्ड के बीच जो है वो इम्पावर है। लेकिन हमारे क्या कारण रहता है कि हम अपने बच्चों को, जो अपनी वाइफ को, जो अपने लोगों को क्यों नहीं हम आगे बढ़ा पाते? What is the fear behind our, मैं कह सकता हूं कि जो हमारी uh, uh, माता है, बहन है, uh, उनके मन में क्यों इतना डर रहता है कि हम बाहर नहीं जा सकते? आज भी संविधान जो है, संविधान के होते हुए भी हमारी जय हासिल है।
अभी उनके उनके बिल्कुल बिल्कुल उनके बिल्कुल बिल्कुल उनके मन में अभी तक जो आडंबर जो में फंसी हुई है ना कहीं, तो अभी तक अभी भी कई लेडीज जो महिलाएं हैं अभी वो अंधविश्वासों में फंसी हुई हैं, जो कि उन, उनको
वो वो बुद्ध वो बुद्ध धर्म तो नहीं माना उन्होंने।
उनको हम शिक्षित शिक्षित सब शिक्षित महिलाएं जो है उनको ही जाके, जैसे ग्रामीण में तो शिक्षा, शहर में तो चलो मानिए कि चलो शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ा थोड़ा अब आगे बढ़ने लग गई हैं, बट ग्रामीण में जो महिलाएं अभी भी हैं उनको इतना भी नहीं पता है कि बाबा साहब के बारे में और महात्मा गौतम बुद्ध के बारे में भी नहीं उनको भी कईयों को तो पता। तो हम उनको जागरूक करने के लिए हमें खुद से अपने अपने आप से ही हमको खुद उनको समझाने के लिए अपने पहले तो परिवार से ही शुरू करना पड़ेगा, और जो अंधविश्वासों में फंसी हुई हैं उनको सबसे पहले निकालना पड़ेगा अंधविश्वास, तभी उनका डर निकलेगा निकलेगा बिल्कुल अपने मन से।
ओके जी, Thank you. Doctor Kanchan Lata ji का हैंड रेज है। Madam Kanchan Lata, doctor madam Kanchan Lata ji, आप प्लीज अपना ऑडियो और वीडियो जो है वो लाएं।
ji
Thank you ma'am, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद, आप जुड़े रहें और साथियों को भी जोड़ें please.
जी, thank thank you.
Thank you madam doctor madam Kanchan Lata ji.
जय भीम नमो बुद्धाय। जी, जय भीम नमो बुद्धाय, जय संविधान।
जी जय संविधान जी, जय संविधान, जय
बात चल रही है संविधान की, औरतों को जो अधिकार मिले। देखिए, हमारी मनुस्मृति में जब तक हमारे पास संविधान नहीं था तो स्त्रियां जो थी वो पुरुष की संपत्ति हुआ करती थी।
जी।
संविधान ने ये अधिकार दिया कि स्त्रियों को अपना स्वतंत्र अस्तित्व जो है, उनके संविधान से ही हमारा जो अस्तित्व है वो आ, हमें मालूम पड़ा या हमारा आकार लिया अस्तित्व ने, है ना। नहीं तो हमारा कोई अस्तित्व नहीं था।
जी जी
उसमें क्या हमें पढ़ने लिखने का अधिकार मिला, हमें नौकरियों में बराबर मतलब भागीदारी मिली। हालांकि मतलब अभी भी काफी कम है स्थिति उसमें, लेकिन फिर भी हाँ इतना अधिकार तो मिला है कि हम नौकरी कर सकते हैं। हमें समान वेतन का अधिकार मिला है, हमें मातृत्व अवकाश मिला है।
जी
तो बहुत सारी चीजें हमको संविधान से मिली है। हमें पहले क्या था, अभी भी है, जैसे कि वो तलाक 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 कह दिया, नहीं तलाक जो है आज भी पुरुष की इच्छा पे निर्भर है। बेशक मतलब औरतें अभी भी नहीं इतना कर पाई हैं कि नहीं उन्हें ये अधिकार हो, तभी भी उनको ये लगता है कि हमारा परिवार ना टूटे, उनके परिजनों को लगता है हमारी बेटी का परिवार ना टूटे और वो कंप्रोमाइज करते नहीं, एक अलग बात है।
जी
लेकिन संविधान में उनका ये अधिकार है कि वो तलाक दे सकती हैं, और अगर कोई तलाक दे रहा है अनावश्यक रूप में तो उसके खिलाफ कोर्ट जा सकती हैं। ये हमें अधिकार संविधान में मिला है सर। और इसके अलावा संपत्ति में हमें अधिकार नहीं था, अब पुरुषों को मतलब घर की संपत्ति में स्त्रियों को भी बराबर अधिकार मिला है। वो अपनी बातें, उन्हें अपनी बात कहने का, उन्हें अपने हिसाब से चलने का उनको पूरा अधिकार है। अपनी स्वतंत्रता से जिस तरह से आज हम बात कर पा रहे हैं, यह अधिकार पहले नहीं था। और इसके लिए हमें अपने घर से ही मतलब हमारे घर में जो माहौल है वैसा माहौल हमें क्रिएट करना पड़ेगा कि हमारे पहले तो डर अपने घर से होता कि हमें ही मतलब उनको आजादी नहीं देते, अरे तुम लड़की हो, तुम ऐसा नहीं करो, तुम हंसो मत, जोर से बोलो मत, है ना।
जी।
और थोड़ा सा उसके बाद में जो लड़की
लेकिन लेकिन मैम मैम एक एक मिनट मैं आपको टोकना चाहूंगा।
जी
जो ये कुछ ऐसे प्रोफेशन है, कुछ ऐसी जॉब्स हैं जिनमें वुमेन्स को आज दिन तक आज दिन तक तो इतना प्रेफरेंस जो वो नहीं दी, जिससे भारत की आर्मी है, भारतीय आर्मी में जी
ऐसा ही जी, उसमें भी अब देखिए चेंजेस आ रहे हैं, अभी तक हम लोग ही वहां तक नहीं पहुंचते थे, है ना। महिलाओं को ही ये नहीं दिया जाता, बहुत थोड़ी सी महिलाएं थी जो एन सी सी और पी एच डी तक जा पाती थी, तो उनको ये ट्रेनिंग, ये हमारे घर की सोच थी, संविधान के हिसाब से तो उनको सब कुछ मिला है। और उसके बाद में लोगों ने फिर इसके खिलाफ मतलब लड़ाइयां भी लड़ी हैं सरकार से कि भाई हमको ये अधिकार अगर विभाग में नहीं है तो हमको मिले, है ना।
हम्म
तो ये सारा अधिकार क्यों मिला है? संविधान है हमारे साथ में, इसलिए हमको ये अधिकार मिला।
right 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 right
तो हर क्षेत्र में महिलाएं आ रही हैं जी।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद।
और मेरे ख्याल से टाइम कम होगा। Thank you sir, आपने मुझे बात करने का अवसर।
हाँ हाँ बहुत बहुत धन्यवाद मैम, बहुत बहुत धन्यवाद, आप जुड़े रहें, thank you. अब मैं बुलाना चाहूंगा भगवंत किशोर जी हैं कोई? भगवंत किशोर जी, भगवंत किशोर जी,
हेलो।
हाँ जी भगवंत किशोर जी सर कहाँ से हैं आप?
हाँ, मैं उत्तर प्रदेश के संभल जनपद से चंदोसी कस्बे से हूँ।
जी सर पहले भी आप जुड़े हैं या आप?
सभी को सभी को जय भीम, नमोदय। हाँ हाँ, मैं WE the people का हिस्सा हूँ। जी
हाँ जी, thank you thank you thank you. तो सर हम सीधा चलते हैं फिर अपने क्वेश्चन की तरफ। देखिए जो हमारा पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है और from the people of India, इसमें सर जो हमारा एक इक्वलिटी इक्वलिटी के ऊपर बात कर रहे हैं हम, अब अपॉर्चुनिटी की बात भी अब आ रही है कि वुमेन्स को जो है वो सत्ता जो है वो सत्ता में हिस्सेदारी या फिर एम्प्लॉयमेंट में हिस्सेदारी,
sir. जी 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 जी
इसमें कई ऐसे कंसेप्ट भी देखे जाते हैं कि जिसमें सत्ता के लिए हिस्सेदारी और अपॉर्चुनिटी में औरतों को किसी न किसी दौर के ऊपर वो पीछे रहती है।
जी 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 जी
हमारा संविधान उसको हम उनको पावर देता है कि वो बराबरी के ऊपर लेके आए, लेकिन राजनीतिक राजनीति के चलते या फिर जो राजनीतिक इच्छा शक्ति है, जो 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 भी सरकारें रहती हैं वो क्यों नहीं इनको एम्पावरमेंट की तरफ प्रॉपर जोड़ पाती?
जी
इसके पीछे क्या कारण है?
जी।
प्लीज जरा दो मिनट में इसमें बताएं, क्योंकि जो आर्टिकल चौदह के हिसाब से हम जोड़।
देखिए देखिए सर, टॉपिक बड़ा है, वैसे मैं कोशिश करूंगा। बात यह है कि सर, भारत का जो कल्चर है वो पुरुष प्रधान रहा है। उसमें सर पॉलिटिकल की अगर बात करें तो अभी भी लोकसभा में आपको जानकारी होगी, एक बिल पड़ा हुआ है जिसको महिला को सीट रिजर्व करने के लिए भी पड़ा हुआ है।
जी जी जी
अभी बात चली थी मिलिट्री की, आपने कहा था मिलिट्री में अभी भी गवर्नमेंट ने शायद ऐसी व्यवस्था की है कि महिलाएं उसमें जा सकती हैं। तो चूंकि बाबा साहब जब जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था, बाबा साहब भी ये महसूस करते थे कि जिस वर्ग की आधी आबादी कही जाती है उसको इस देश के अंदर कोई अधिकार नहीं है।
हम्म जी जी
और अधिकार नहीं है उसके साथ साथ वो गुलाम है, और गुलाम वो इस स्तर की है कि घर में गुलाम है।
जी जी
जैसा अभी अभी एक बहन जी बोल रही थी कि तेज से हंसो मत, तो घर में गुलाम है, उसके बाद उस समाज में भी गुलाम है। जब घर से बाहर निकलेगी तो पूरा समाज ये देखेगा कि फला महिला है। तो बाबा साहब ने जब ये महसूस किया कि उस उस वर्ग को कोई लाभ, वो मतलब कोई अधिकार, हक हकूक नहीं है, तभी बाबा साहब ने ये महसूस किया कि जित कहा था कि जितनी खुशी मुझे संविधान को लागू करने में नहीं हो रही थी जितना आज हिंदू कोड बिल पास होने में हो रही है। हालांकि उनके लिए उस बिल से किस तरीके से मतलब अलग होना पड़ा और उन्होंने कानून मंत्री पद से इस्तीफा भी दिया, तो वो वुमेन पावर जो आज हम लोग देख रहे हैं, बेशक वो नहीं है जो बाबा साहब चाहते थे भारत के अंदर, लेकिन हुई, उनकी मंशा के अनुरूप नहीं हुई, अलग बात है। लेकिन आज हमारी जो महिला शक्ति है प्रत्येक क्षेत्र में सबसे बड़ा जो उसका योगदान है उस हिंदू कोड बिल का, कि महिला को जो एजुकेशन का जो सबसे बड़ा राइट मिला, उसके आधार पर पूरे देश के अंदर महिलाओं ने जो उन्नति की है। तो मैं मैं समझता हूं कि बस यह है कि उनका लोगों को समझने की देर है कि बाबा साहब ने जब हिंदू कोड बिल की बात करते थे लोकसभा में, तो वही महिलाएं ये नहीं जानती थी, राजनीतिक पार्टियों के बहकावे में वो बाबा साहब के नाम कोठी के आगे Ambedkar हाय हाय के नारे लगाती थी और संसद का गेट घेर लेती थी जिस गेट के तरफ बाबा साहब की गाड़ी हो करती थी। तो वो अज्ञानता थी। तो चूंकि अभी बहन जी बोल रही थी कि अभी तो चूंकि महिलाएं जैसे जैसे हमारी शिक्षित और सक्षम होती जा रही हैं, वैसे वैसे वो सशक्त भी होती जा रही हैं। तो मेरा बस इतना ही, ज्यादा समय हो जाएगा क्योंकि संविधान से महिला को बहुत बड़ी ताकत मिली है।
राइट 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 आपका आप बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जय भीम, नमो बुद्धाय।
आप जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जुड़े, आप पहले से भी जुड़ते हैं WE THE PEOPLE में, और एक संघ जो है मजबूती से जो है वो बढ़ेगा उम्मीद करता हूँ। और इसके साथ मुकुंद वनसेठ, मुकुंद वनसेठ के ना, वनसेठ के नाम से किसने हैंड रेज करा हुआ है? मुकुंद वनसोद साहब अगर सुन रहे हैं तो मुकुंद
जी जय भीम, नमो बुद्धाय सर। हाँ जी, हाँ जी, नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
जय सर, आप पहली बार जुड़े हैं या आप पहले भी जुड़े हो, जुड़ते हैं इस प्रोग्राम में?
जी मैं कंटिन्यू जुड़ता हूँ सर, पर डे जुड़ता हूँ। और मेरा नाम मुकुंद बंसोड़ है और मैं छत्तीसगढ़ दुर्ग से हूँ।
जी जी।
मेरा आज एक सवाल था सर, हम युद्ध से जुड़ते हैं और जोड़ते भी हैं
तो जी जी
और बहुत अच्छा मिशन है हमारा, बहुत अच्छा है, लेकिन हम अलग अलग संगठनों में काम करते हैं। तो हमारी एक इच्छा है कि WE THE PEOPLE का एक बैनर और WE THE PEOPLE का एक लेटर पैड होना चाहिए और हम जहाँ कार्य करते हैं वो WE the people के माध्यम से होना चाहिए, ताकि हमारे संघ का, हमारी एकता का, हमारे जुड़ने का, हमारे जोड़ने का मकसद लोगों को दिखाई देने।
राइट राइट सर, ये तो ये सर ये ये तो जो आ, हम सब इस प्रोग्राम के आ, मेंबर हैं और सभी मेंबर जो यूनानिमसली जब डिसीजन इसका फाइनल फाइनलिटी के ऊपर जो मेन ऑर्गेनाइज कर करते हैं ये उनके जिम्मे है।
यहाँ जी
मैं तो एक छोटा समान कार्य करता हूं और मैं भी इस बात के सहमति देता हूं कि हाँ बिल्कुल ये होना चाहिए और पैड लेटर पैड जो होना चाहिए। जो मेन पर्सन होस्ट करते हैं वो सभी इस प्रोग्राम को इस वक्त सुन रहे हैं। तो सर मेरा आपसे एक क्वेश्चन है जी, आज का आज का विषय आपने हैंड रेज कर रखा था, मैं सीधा आपका एक तो सर हेलो
जी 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 सुन रहा हूँ सर मैं।
सर आप, जी जी, तो आप सर ये बताएं कि जो हमारी जो शक्तियां हैं, जो हम हम WE the people की जो शक्तियां, हम लोगों की जो शक्ति है, उसका एक सोर्स है, उसका एक ही सोर्स है, वो हमारे लिए जो है वो एक रीढ़ की हड्डी के बराबर है।
जी
अगर रीढ़ की हड्डी टूट जाए तो या तो अपर पार्ट हमारा डॉक्टर जहां पे मौजूद है, या तो अपर पार्ट सेंसलेस हो जाता है, या तो लोअर पार्ट सेंसलेस हो जाता है। तो अगर ये संविधान टूट जाता है तो हम लोगों की स्थिति कैसी होगी?
सर, अगर हम अभी वर्तमान की बात करें तो हम तो ये समझ रहे हैं कि आज की डेट में संविधान खत्म हो चुका है। संविधान बचा कहाँ है? संविधान बचा हुआ ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको? मेरे नजरों में तो नहीं लगता कि संविधान बचा हुआ है, संविधान खत्म हो चुका है। जिस शासन में एक साल से ऊपर किसान आंदोलन चल रहा है, जहां पर आठ आठ हत्या हो जाती है, जिसके इतने वीडियो इतने सबूत है, उसके बाद भी उस आदमी की गिरफ्तारी नहीं हो पाती, तो हम कैसे कहें कि अब संविधान बाकी है? लोकतंत्र खत्म हो चुका है सर, लोकतंत्र खत्म हो चुका है।
Right right right
और मुकुंद मुकुंद बंसोड़ छत्तीसगढ़ का वो व्यक्ति है जिसको छत्तीसगढ़ शासन जानती है। इसलिए मैं भारतीय संविधान सुरक्षा समिति से अभी पिछले ही कई आंदोलन किया है, मेरे कई वीडियो वायरल हुए हैं और उस वीडियो में मुझे विधायक द्वारा धमकी भी दी गई है कि आप इस प्रकार के बोलते हैं। और अभी मेरे से आ, काफी लोग नाराज है, लेकिन मैं उसकी चिंता नहीं करता। आप जैसे लोग अगर हमारे साथ है, इसीलिए मैंने मेरे दिमाग में आज आया कि भारतीय संविधान सुरक्षा समिति ही नहीं, अब WE the people का लेटर पैड भी चाहिए, ताकि शासन को ये पता चले कि ये संगठन ही नहीं, ये एक संघ भी है और पूरे भारत में काम करता है।
right right thank you.
तो संविधान को बचाने के लिए हमको एक बड़ी लड़ाई लड़नी पड़ेगी सर, बहुत लड़ाई लड़नी पड़ेगी। संविधान खत्म, ये मान लीजिए मुझे बार बार कॉल करके धमकाया जाता है कि आप शांत बैठ जाइए, नहीं तो आपको आ, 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 क्या बोलते हैं उसको, अर्बन नक्सलाइट के रूप में आपको गिरफ्तार कर लिया है।
लेकिन ये रुकेगा नहीं। हम तो बाबा भीम के सिपाही हैं और मिशन को आगे बढ़ाते रहे, चाहे अंदर रहे बाहर जाए।
Right right sir, thank you, thank you sir, thank you, thank thank you, thank you sir, thank you, thank you.
साले कान पर पड़ जाएगा तो ऐसी सीटी से बजा रहे।
Thank you sir.
आप आपका भी आप, आपका भी सीधा सीधा एक ही जवाब है कि संविधान खतरे है और इसके लिए रेमडिकल जो है हमें इकट्ठा होना पड़ेगा अगर हमने अपने भारत के संविधान को बचाना है, जो कि हमारे लिए एक सबसे बड़ी पवित्र अगर ग्रंथ है तो यही यही संविधान है।
जी जी।
इसके अलावा जो बुद्ध की भगवान गौतम बुद्ध की जो हमारे लिए जो बौद्धिक शक्ति और तार्किक शक्ति का एक समाधान, एक प्रवचन है, वो प्रवचन हमारे लिए जो है वो बहुत पावरफुल है। मैं इसके साथ अगले साथी को कॉल करूंगा। मनीषा निगम है कोई, ये को होस्ट हैं शायद, मनीषा निगम शायद सुन नहीं पा रहे हैं। Manisha Nigam
ji sir, ji ji
ji, thank you ma'am. Please अपना ऑडियो और वीडियो दोनों ही ओपन कर लें।
जी, ओके ओके। जी सर।
हाँ मैम, आपको जय भीम। आप पहले भी मैम जुड़ते हैं इस प्रोग्राम में,
जी सर।
आपको को होस्ट हैं जी। तो मैम ये है कि मेरा आज मुझे पहली बार इसमें मौका दिया गया है, मैं धन्यवाद करता हूँ पूरे ग्रुप का कि मुझे मौका दिया गया। और मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ, शायद आप लेटर ऑन जुड़ रहे हैं सभी। तो आज के कंसेप्ट, आज का जो विषय है, एकदम मुझे बताया गया था एस पी प्रहार ने कि आपको आज आठ से नौ बजे का समय जो आपको प्रोवाइड करा गया है। तो पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बीच आप किस फील्ड से हैं, पहले मैं ये जान लेना चाहता हूँ।
सर मैं फिलहाल हाउस वाइफ हूँ, वैसे मैं ज्योग्राफी से एम ए हूँ, प्लस बी पी हूँ।
ज्योग्राफी से, ओके ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। जो भी हमें जहाँ जहाँ व्यवस्था बनी हुई है वहां पर जब जो, हाँ, आप हाउस वाइफ हैं, पढ़े लिखे हैं, लेकिन WE THE PEOPLE के बीच जब भारत के संविधान को आप एक आ, महिला होने के नाते हम जो हमारी जो जो हमारी माताएं बहनाएं जो घर के अंदर वर्क करती हैं उनकी स्थिति में, और जो भारत के संविधान के बाद इंपावरमेंट के बाद इसको गेन करके या इसको लर्न करने के बाद या फिर इसकी जो राइट टू जो राइट इसमें इंश्राइन करे गए हैं उनको गेन करने के बाद जो फील्ड में पहुंची हैं उनमें और अंदर जो घर के अंदर बैठी हैं उनमें क्या डिफरेंस फील करते हो आप?
और जो फील्ड में निकल चुकी हैं, उन्होंने अपना कैरियर बनाया है, वो बाबा साहब की वजह से बनाया है। और जो आज घर के अंदर जो कैद बैठी है हमारी महिलाएं, वो पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी मैं सॉरी पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी अगर वो घर के अंदर कैद है तो वो जागरूकता का उनके अंदर अभाव है, उनको जानकारी का अभाव है, उनको जानकारी नहीं मिली है कि हमारे महापुरुषों ने हमारे लिए क्या किया है, कि हमारे बाबा साहब हमारे लिए क्या दे के गए हैं। हमारे समाज की महिलाएं जो है पढ़ने लिखने जो काम करती हैं वो हिंदू रीति रिवाज के अनुसार करती हैं, जो वो लोग बोलते हैं वो पढ़ती हैं। हमारी महिलाओं को हिंदू कोड बिल पढ़ना चाहिए, जिससे उन्हें जानकारी मिलेगी कि बाबा साहब ने हमें क्या दिया, कितने अधिकार दे के गए बाबा साहब। इतनी इतनी मेहनत के, इतनी लड़ाई लड़ने के बावजूद वो हमारे वो महिलाओं को हिंदू कोड बिल में इतने अधिकार जो देके गए हैं उनकी जानकारी नहीं है। इस वजह से हमारी महिलाएं जो हैं पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी आ, समाज में समाज के लिए काम नहीं करती हैं, बाहर नहीं निकलती हैं। तो मैं पिछली बार भी आ, पिछले लास्ट वीक जब हमारा ये संविधान स्पेशल हुआ था तो मैंने हिंदू कोड बिल की जानकारी के अनुसार उनको आ, जो महिलाओं को एक अधिकार की बात मैंने यहाँ पर की थी। और मैंने ये कहा था कि मैं जब भी ये मीटिंग होगी मैं इसमें महिलाओं के एक अधिकार की बात करूंगी। मैंने लास्ट वीक ये किया था कि महिलाओं को जो मैटरनिटी लीव जो मिली है वो बाबा साहब की वजह से मिली है, जिसमें वो छह महीने का उनको अवकाश मिलता है प्लस उनको सैलरी भी मिलती है।
राइट, बिल्कुल
तो मैं आज उसी हिंदू कोड बिल के अनुसार जो मिला वो हमारी महिलाओं को एक अधिकार है, मैं उसकी बात करूंगी कि जो हमें संपत्ति का अधिकार जो मिला वो हमारे बाबा साहब की वजह से मिला। आज महिलाओं को किसी भी फील्ड में जाने से आ, कोई रोक नहीं सकता। उसी तरह से महिलाओं को जो है आ, ससुराल में भी और मायके में भी दोनों तरफ से जो है उनको संपत्ति में अधिकार लेने का पूरा पूरा।
मैम आप इस चीज को आप मानते हैं, आप हाउस वाइफ के नाते होते पढ़े लिखे भी हैं आप, और इस चीज को आप भी मान रहे हैं कि हमें जो है वो संविधान के बदौलत ही सब कुछ मिला है। अगर बाबा साहब ना होते तो शायद आज हम जो हैं वो आ, मतलब कि मेन स्ट्रीम के बीच जो आज कुछ हम नजर आ रहे हैं वो भी ना होते। तो आपका धन्यवाद, आपने आ, आप जुड़े हैं, आप जो क्योंकि आप तो मेन प्रोग्राम में होस्ट हैं आप, तो आपका धन्यवाद। मैं नेक्स्ट साथी को बुलाना चाहूंगा, कुलदीप सिंह जी ने हैंड रेज करा है अपना। कुलदीप सिंह,
Thank you.
धन्यवाद जी। कुलदीप सिंह जी, कुलदीप सिंह, हेलो, अगर कुलदीप सिंह जी सुन पा रहे हैं तो आ,
मैं आपको सुन पा रहा हूँ।
हेलो,
जी सर। सर का, जी जी, कहाँ से हैं जनाब आप?
मैं रोहतक से हूँ सर।
रोहतक से हो, धन्यवाद। आपका प्रोग्राम मैं अभिनंदन करता हूँ। Uh, मेरे पास सिक्स मिनट रिमेनिंग बचे हैं क्योंकि नौ बजे मैं कंप्लीटली मैं दूसरे uh, साथी के को इसको दे, uh, uh, आगे uh, जो है ज्वाइन करवा दूंगा। तो सर आप किस फील्ड से हैं?
ओके।
आप पहली बार जुड़े हैं या पहले भी आप जुड़ते हैं?
नहीं, मैं पहली बार जुड़ा हूँ <clears throat> और मैं I T department से हूँ।
ओके, आपका धन्यवाद, आप पहली बार जुड़े हैं।
तो
किसने आपको ये नंबर दिया? आपने आपको किसने इसके बारे में बताया, प्रोग्राम के बारे में, We the people में?
ये हमारे सिरसा से सिरसा से आते हैं, क्या नाम, रणवीर सिंह जी हैं, उन्होंने मुझे मतलब कि इस बारे में बात हुआ था, तो मैंने ज्वाइन किया आज आप लोगों को।
ओके, तो अभी आपने ज्वाइन करा है पहले थोड़ा आपने सुना भी है प्रोग्राम में?
नहीं, मैंने पहले सुना था, चर्चा हुई थी इस पे, तो उसके बाद आज का टाइम फिक्स हुआ था डेट, <clears throat> तो आज मैंने ज्वाइन किया कि आप लोगों को सुनूं मैं।
नहीं, अभी मेरा आपने अभी रिसेंटली ज्वाइन करा है या आ, कुछ मिनट पहले करा है?
अभी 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 जस्ट,
तो सुना भी है प्रोग्राम में क्या हम बात करें?
हाँ हाँ, मैं आप लोगों को सुन ही रहा था, उसके बाद ही मैंने किया है।
जी, okay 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 sir
सो मैं सुनना चाहता था आप लोगों को, अपनी विचारधारा को, तो उसमें मैं मेरे कुछ सुझाव देना चाहता था और कुछ आप लोगों से पूछना चाहता था।
जी
<clears throat> देखिए, आपकी विचारधारा जो है, जो आपका प्रोग्राम है, वो बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन मैं सुझाव दूंगा कि इसको एक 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 प्लेटफॉर्म दिया जाए सोशल मीडिया पे या इस तरह का कोई।
जी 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 हम्म जी हम्म
आप आजकल जानते हैं कि सोशल मीडिया और मास मीडिया में क्या चल रहा है, कौन किसकी मीडिया है, कैसे है।
ओके जी।
मैं यही जानना चाहता था कि इस ग्रुप में मतलब कि कोई ऐसा भी है जो I T department में देखता है, जो हमारी चीजों को लोगों तक पहुंचाए, हमारी आवाज को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए, ऐसा कोई प्लेटफॉर्म है या ऐसा कोई नहीं है उसको?
इसको इसको सर आपका मानना है कि इसको ज्यादा से ज्यादा ब्रॉडकास्ट का प्रोग्राम जो है ब्रॉडकास्ट किया जाए ताकि जहां जहां भी लोग बैठे उन तक इसको पहुंचाया जा सके।
जी जी।
तो ये एक बड़ा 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 कंसेप्ट है और इसके लिए आप जैसे साथी जो हैं उनकी हमें बहुत ज्यादा जरूरत है। और मैं चाहूंगा कि I T sector से जितने आपके परिचित व्यक्ति हैं वो उनको एक दिन के लिए प्रोग्राम में बुलाएं और उनको हम हमें बताएं कि कौन कौन से तरीके हैं जिनके तरीके के साथ हम इसको ज्यादा से ज्यादा पब्लिक तक इसको हम जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, जिस भी कंसेप्ट से हम उसको आगे लाइव कर सकते हैं उसको हम लाइव कर सके, क्योंकि मुझे भी इसके बारे में जानकारी नहीं है टू बी ट्रू। तो आपका ये
सर मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप हम लोग ये सोचते हैं कि फेसबुक या इंस्टाग्राम या ट्विटर इनसे हम आगे बढ़ पाएंगे, तो जो हमारे सामने है, जो I T I T cell हमारे सामने है, उसका मुकाबला हम उनसे नहीं कर पाएंगे।
सर ji
इसके लिए कुछ स्पेशल प्रोग्राम है जिसपे मैं वर्क कर रहा हूँ।
हम्म
अगर आप अपना नंबर वगैरह शेयर करें तो मैं कुछ चीजें आपको पर्सनली सेंड कर सकता हूँ। वो देखिए कि मैंने क्या बनाया और मैं क्या चाहता हूँ। विस्तार से बताने में बहुत लंबा समय लग जाएगा।
okay sir, okay okay sir. Sir आज का विषय जो है, आप I T sector से हैं, लेकिन एक डिफरेंट सेक्टर है I T sector, और आ, लेकिन जो I T sector भी आ, कहीं ना कहीं संविधान के दायरे के अंदर ही हम उस पर वर्क कर पाते हैं। तो I T sector के बीच जो राइट टू इक्वलिटी को आप किस तरह से देखते हो कि जितने भी I T sector में इस वक्त जो प्रोग्राम चल रहे हैं, I T sector एक बहुत बड़ा आ, सेक्टर है, तो इस सेक्टर के बीच आपकी अपॉर्चुनिटी जो है, आपको अपॉर्चुनिटी जो है किस तरह की आपको मिलती है कि आप उसमें से आसानी से गेन कर पाते हो, या आपको कौन कौन सी हार्डर जो है वो आ, मिलती है? नटशल में आपको सिर्फ मेरे पास दो मिनट का समय बचा है, प्लीज।
तो देखिए सर, मैं आपको ना दो मिनट में ही बता दूंगा, एक ही मिनट लूंगा। सोशल मीडिया आज के टाइम में वो प्लेटफॉर्म है जिसका कायदे से तो कोई कानून का उसका पालन कर ही नहीं रहा। मैं खुद भी नहीं कर रहा, मैं बता दूं, औरों की तो मैं क्या बताऊं, उसका पालन कोई नहीं कर रहा। अगर उसका पालन आप करोगे तो सोशल मीडिया पे आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। डिफरेंट टेक्नोलॉजी और एक दिमाग से कंसेप्ट तैयार किया जाएगा, वो आपको सोशल मीडिया पे लेके जाएगा।
ओके
फेसबुक बस आपको एक इजाजत देता है, एक परमिशन देता है, लेकिन फेसबुक का आप यूज कहाँ कर रहे हैं, किस लेवल पे कर रहे हैं, किस टेक्नोलॉजी से कर रहे हैं, वो मायने रखती है। और जहां तक आपने इक्वलिटी की बात करी तो वो संविधान के अंदर है या राजनीतिक विषय पे ज्यादा नहीं जानता मैं, लेकिन टेक्नोलॉजी का जहां तक मामला है तो <clears throat> वो बिल्कुल डिफरेंट है। आज आप देख लीजिए कि किसकी मीडिया है, कौन मीडिया है। टीवी खोल दीजिए, आपको ये नहीं मिलेगा समाचार, वहां पे आपको प्रसार मिलेगा। यही हाल सोशल मीडिया का है। तो चीजों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जाए, वो टेक्निक, वो सोशल मीडिया और वो I T cell, ये दोनों चीजें क्या करेंगी।
जी
ये एक टीम होती है। जैसे कि मेरी अपनी टीम है, पचास आदमियों की मेरी अपनी I T की टीम है। तो मैं चाहूंगा कि जिस जिस समाज से हम आए हैं, जिस समाज के लिए आप बातें कर रहे हैं, उसको हम फ्रंट पे लेके आए और हमारी बात को इतने लोगों तक पहुंचाया जाए जिसके बारे में हमें दबा दिया जाता है, हमें कुचल दिया जाता है।
सर, आप सर आप इस बात को इस बात को तो आप मानेंगे कि भारत का संविधान खतरे में है?
देखिए <clears throat> मैं आपको बता दूं, <clears throat> ज्यादा डीपली नहीं मैं इस बारे में जानता क्योंकि राजनीतिकरण
नटशल में सर, नटशल नटशल में नटशल में नटशल में प्लीज, एक दस सेकंड में प्लीज।
तो इसके बारे में मुझे इसके बारे में मुझे ज्यादा जानकारी नहीं है, because बगैर तथ्य की जानकारी के मैं कोई भी कमिट नहीं कर पाऊंगा।
प्लीज दस second. Okay sir,
पूरी जानकारी मुझे नहीं है कि विषय क्या है, किस मामले में खतरा है, किससे खतरा है, मुझे जानकारी नहीं है।
okay sir, okay okay जी जी सर, बहुत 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 धन्यवाद आपका, आप जुड़े रहें। और आप पहली बार आप पहले भी जुड़ते हैं और I T sector के बीच मैं कहूंगा सुधीर राज जी से कि वो I T sector के ऊपर जरूर मीटिंग जो है वो कॉल करें और उसमें ज्यादा से ज्यादा हमें भी इस बारे में नॉलेज हो कि हम किस तरह से इसको आगे इनलार्ज कर सके। ऋषि Ambedkar जी है, मैं लास्ट sir ऋषि
कुलदीप जी एक मिनट एक मिनट सारथी जी, कुलदीप जी आप अपना नंबर और चैट बॉक्स में डाल दो।
एक हाँ,
मैं हिसार से हूँ, एस पी परिहार, और आप पहले भी शायद जुड़े हैं या फर्स्ट टाइम आज?
मेरा फर्स्ट टाइम था, मेरा फर्स्ट टाइम था जी।
फर्स्ट टाइम जुड़े हैं सर, बिहार से, फर्स्ट टाइम जुड़े हैं।
चलो चलो नंबर डाल दें और बात करेंगे आपसे।
okay sir, okay sir, last
यहाँ सब कुछ है, I T cell के हिसाब से भी काम है, अभी उतना नहीं है लेकिन जरूरत है हमें आप लोगों को।
जी
हाँ जी कुलदीप जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद आपका। आपका नंबर चैट बॉक्स में डाल दीजिए और आपकी सेवाएं लेते रहेंगे हम, और आप जुड़ते रहिए पहले आपके। Thank you sir.
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
लास्ट में मैं ऋषि Ambedkar जी हैं कोई, इनको मैं कॉल करना चाहूंगा, उसके बाद मैं नेक्स्ट इसको मैं ऋषि Ambedkar जी
जी सर। हाँ जी, बोल रहा हूँ सर। मैं कन्नौज, यू पी के कन्नौज डिस्ट्रिक्ट से हूँ, एक ग्रामीण क्षेत्र से हूँ और किसान हूँ। और थोड़ा जानना चाहूंगा संविधान किस तरीके से खतरे में और क्यों है और इसका कारण क्या है।
जी, आ, आप कौन से आ, आ, मैं ये जानना चाहूंगा कि आप किस फील्ड से हैं, जो स्टडी के फील्ड में किसान हैं आप, लेकिन सर किसान भी पढ़ साहिब साहिब किसान भी पढ़े लिखे हैं, आप किस फील्ड से फील्ड से है?
मैं किसान हूँ, मैं किसान हूँ, किसान। मैं ये जानना चाहूँ,
एग्रीकल्चर फील्ड से हैं तो हम एग्रीकल्चर के साथ जोड़ देंगे।
मैं एग्रीकल्चर ना जोड़िएगा, मैं फार्मर हूँ, अपनी खेती करता हूँ, उससे अपना जीवन यापन करता हूँ।
ओके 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 तो सर मैं आपसे जे, जे आपसे आ, आपने पूछा है कि संविधान किस तरह से खतरे में है।
ठीक है।
देखिए, जो भारत के अंदर एक लैंड रिफॉर्म का बहुत बड़ा जो है आ, एक प्रोग्राम जो था वो चला था भारत के संविधान के इंपावरमेंट के बाद, और जिसके बाद जो गरीब वर्ग था, जो डाउन ट्रोडन था, या किसी भी वर्ग के साथ था, उसको जो है वो लैंड जो है वो जो है वो जितनी भी एडिक्वेट रेट के साथ जो मिल सकती थी वो मिली थी। लेकिन जो खतरे की बात है ये उसी संविधान से उन लोगों को मिली थी। अगर ये संविधान ना होता, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी के ऊपर भी क्वेश्चन आया था कि ये फ्लेक्सिबल है और इसलिए इसको खतरा है, और दूसरी तरफ जो मैं इसको कहूंगा जे जे फ्लेक्सिबल है तो ये कठोर भी है। अगर एक साइड एक साइड किसी अमेंडमेंट को किसी आर्टिकल में और हमें दूसरा कोई डॉक्यूमेंट, दूसरी कोई चीज उसमें ऐड करनी है तो ये राइट देता है, लेकिन दूसरी तरफ यही संविधान जो है उसको कंट्रोलिंग भी देता है।
सर वो ये पूछ रहे हैं कि इसको खतरा कैसे है सर?
जी
वकील साहब ये ये पूछ रहे खतरा कैसे है, ये तो आप संविधान की जो वो बता रहे हैं, ये इनके इसना इनका प्रश्न, हाँ
मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि संविधान खतरे में आज आया क्यों, इसका कारण क्या है?
हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
प्रश्न का जवाब दीजिए सर, अगर आप जवाब दे रहे हैं तो, नहीं तो इसको पास कर दीजिएगा, सुधीर राज जी इसका जवाब दे सकते हैं।
देखिए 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 हाँ, मैं सुधीर राज जी को, क्योंकि मेरा समय भी मेरा समय भी खत्म हो गया, नौ बज के तीन मिनट हो गए।
नहीं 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 प्लीज प्लीज सिंह साहब एडवोकेट है ये अपना, इनको बोलने दो। आप पांच मिनट सारथी जी बोल लें इसी पे ही, बाद में नेक्स्ट ले लेंगे।
नहीं साहिब साहिब मेरे नौ बज के प्लीज नौ बज के तीन मिनट हो चुके हैं, तो मेरा समय जो है खत्म हो चुका है, तो मैं कहूंगा कि अब इसको क्वेश्चन को पास पास कर दिया जाए सुधीर राज जी को, please, thank you.
कोई नहीं, पांच मिनट लें आप, ले लें। नहीं नहीं, आप पांच मिनट के लिए बोलें,
अरे सर, सर जो भाई पूछ रहे हैं उनसे जान तो लीजिए, वो पहली बार जुड़े हैं और और ये जो क्वेश्चन कर रहे हैं संविधान कैसे खतरे में है, पहली बार जुड़े हैं क्या वो? वो किसने जोड़ा है?
मुझे तीन महीने मुझे तीन महीने हो गए इससे जुड़े हुए।
पहले भी जुड़े हैं ये।
लिंक कभी कभी मिल पाता है, मैं जब भी मिलता है तब भी जुड़ता हूँ।
अच्छा अच्छा,
ठीक है सर।
ठीक है ठीक है, आपका क्वेश्चन सही।
नहीं नहीं जुड़े हैं पुराने साथी।
एक बार मेरे को ये पूछना था कि संविधान कैसे में क्यों खतरे में है, इसका कारण क्या है?
Right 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 राइट. अगर आप इस बात को सर जानना चाहते हैं तो संविधान खतरे में क्यों है? देखिए, जब से संविधान निर्माण के कार्य कार्य चला था उस वक्त से अप टू डेट आज दिन तक किस तरह की व्यवस्था राजनीतिक तंत्र ने अपनी अपनी सत्ता को मेंटेन करने के लिए इसमें किस किस तरह के डाइल्यूट करा है, किस किस तरह से डाइल्यूट करने की कोशिश करी है, और वो आपके संदर्भ में है, आपके यूपी से है, आपको ना यूपी में अभी जो लखीमपुर खीरी में हुआ है, ये आपके लिए एक सीधा ही जवाब है कि क्या संविधान, अगर जे संविधान को मानने वाले लोग हैं तो ऐसी स्थिति ऐसी नहीं होता कि वो चलती गाड़ी इतनी स्पीड के साथ रैश एंड नेग्लिजेंट मैनर के साथ जब उसको ड्राइव किया जा रहा है और किसान आगे चल रहे हैं तो उनको पीछे से टक्कर मारते हुए किसानों को मार दिया जाता है। तो इससे सीधी तौर पे ये मैं कह सकता हूं कि संविधान को मानना इन लोगों के लिए नहीं, लेकिन हम तो इस संविधान को प्रोटेक्ट करेंगे और करते ही रहेंगे। तो मैं धन्यवाद करूंगा। मैं नौ बज के पांच मिनट हो गए हैं, आपका धन्यवाद, आपने मुझे सुना, टाइम दिया, आप सबका बहुत बहुत आभारी। और मैं नेक्स्ट जो है वो परिहार जी से कहूंगा।
मेरा सवाल वहीं का वहीं रह गया सर, मेरा सवाल वहीं का वहीं रह गया।
कोई नहीं, ऋषि ऋषि Ambedkar जी, कोई बात नहीं
सर आंसर नहीं मिला अभी।
आपका आपका आंसर दे देते हैं,
है, ठीक है। Thank you सारथी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बढ़िया।
हाँ सुधीर राय सर, आप दे दीजिए जरा इसका
नेक्स्ट आप
मैं जवाब दे देता हूँ, दिक्कत
जवाब।
और नेक्स्ट एक मिनट सुधीरा जी, नेक्स्ट अपना वो देखें मंच संचालन ना, एडवोकेट रामचंद्र जी और आशा गौतम जी हैं इसके बाद।
ठीक है।
यस सर, जय भीम सर, जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
जय।